आप हाँ यह बात सही है जेली गूप नेंग पीपल बैच जाहिए है दोस्तों जल्दी जल्दी छैती छेती है ऐवा सीट पीपल जल्दी बैच जाहिए गूट मोरिंग बत्च सहल यूट्यूब पे जो लाइव है उनको भी गूट मॉरं यार लिंक भेज़ो यार लिंक ओफीशल नौन ओफीशल गुरुप्स में भेच दो जल्दी से ओफीशल नौन ओफीशल गुरुप्स में लिंक छेती छेती ओए रामकुपाल जगड़ा ना कोई यहां बैटना बैटना इदर चलिए ओखेई पीपल आज थोड़ी सी जगा की तंगी है मैं को लग रहा है सीट बुक पहले से करवाना था है आए और मेरे सुनियां में चेड शरी गलियां नाल तेरे हुन चलियां चल सजना को यूं तू दूर चली भाई आजाए नमस्ते सच्रीकाल नमस्ते सच्रीकाल सारे ओफीशल नौन ओफीशल गुप्स में लिंक भेज़ दो भाईया एक बार मेरे लिए है कि सारे गुप्स में लिंक भेज़ दो जल्दी से लिंक भेज़ तो बढ़ी फिर शुरू करते हैं बोद जल्दी मौनिंग आफेवरी वन गुर्द को waren एक एक पर आ जाएए भाई सुबह सुबह शुप्रभाइट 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 गुड्मारिंग cset वाला हूँ वीडियो लाइक करने आया हूं को कहता है ऐसा चलिए गुड मॉनिग आ जाएए सबी लोग आ जाईए भाई टी-शिर्ट भेजो भिजवाद है टी-शिर्ट चलिए have a seat guys, super fast जल्दी से बैच जो, अच्छे से प्यार महबत से जगड़ा ना करो जगड़ा ना करो लाला प्यार महबत से बैच जो रवी भाई क्या हो गया बैच जो, बैच जो चलिए, yes people, good morning everyone, good morning so it's been a wonderful day आज बहुत बढ़िया दिन है क्यों है बढ़िया दिन भाईया बहुत सारी बहुत सारी चीज़े है पहली बात तो ये कि आज महरत होन है भे मैच सेकेंडरी है सलो मैच सेकेंडरी है पहली बात तो ये आज महरत होन है और दूसरी बात तो ये कि दूसरी बात तो ये कि आज इंडिया वर्सेस क्या है पाकिस्तान है तो आज का दिन काफी special दिन है और हम पूरी कोशिश करेंगे कि अच्छे से complete कर ले सब कुछ राइट है बड़िस हम लोगे make sure करेंगे कि बड़िया तरीके से सब कुछ complete कर ले नाओ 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 प्लीज कीप quiet तानिया जी इतना लेट आते हो चलिए बैठ जाईए बैठ जाईए जल्दी बैठ जाईए आप होटो टो बाद में कीच ले ना अब अराम से calm down चलिए आज अप लानिंग सुन लो कैसे करनी है हाँ जी सुनिएगा दोस्तों अगे तो नाओ वर्ट वर्ट वी गने डू पीपल अरे ये थोड़ा सा ना ध्यान देना स्वीराड्स गैज आपका जो पार्ट सी है सब्सक्राइब का और हीरो अभी किसीने बात किया ना मुह तोड़ दूँगा दुमारा ठीक है चलिए अभी ध्यान देना चलिए सभी लोग आ जाईए जल्दी से ओनलाइन वालो तुम भी ध्यान दो उप्लाइन छेडाड़ जल्दी अधैस भी किसी में आपका पूरा जो है मैं बात करूंभ मेजर लिट कर सब्सक्राइब यहां है चालिस किए पार्ट भी किसीव माग स Aah hint कोèse वाले मार्क्स को पहले ठीक है उसमें भी यो जो दो चैप्टर है starting के dormant or strike off कोई बहुत भारी तोप चैप्टर नहीं है वो ठीक है वो जो चैप्टर है वो काफी असान चैप्टर है उस वो असानी से हो जाते हैं मतलब कोई दिक्कत वाली बात आती नहीं है जो बच्चों को majorly confusion आता है वो आता है तीसरे चैप्टर में विच इस CIRP, Liquidation & Winding Up जो पहले के दो चैप्टर है वो भी मैं करवाने वाला हूं in September 2nd week September 2nd week में dormant or strike off कभी मैं marathon लेने वाला हूं September 2nd week में आज हम लोग पूरा का पूरा बढ़िया तरीके से जो करने वाले हैं वो है CIRP, Liquidation & Winding Up now guys CIRP, Liquidation & Winding Up जो है आपने अगर मेरे नोट से पढ़ा है बतला हो सकते कोई outsiders भी हो अगर आपने मेरे नोट से पढ़ा है बहुत ही बढ़िया नहीं पढ़ा है तो जिस भी नोट से आप रफर करते हैं जितना आपको करवाऊंगा उतना आपने करना है बाकी का आपको इस chapter में मैं make sure करता हूं जो मैं कराऊंगा उसके बार कुछ नहीं आएगा ठीक है तो ये बात की guarantee है आज हमारा पढ़ने का pattern कैसा होगा मैं आपको बताता हूं मैं आपको कोशिश करूंगा class में majority चीज़े समझा दू और कम से कम कोशिश करूं कि आप लोग उसको ना मतलब इतना करवादूंगा य या online बच्चे है जो unique academy से class ले चुक है उनका I know एक बार पढ़के हो चुक है तो उनको बहुत जादा असानी जाएगी जिनका पढ़ा हुआ नहीं है बिल्कुल भी उनको हो सकता है थोड़ी दिक्कत जाए but no matter हम लोग उसको अच्छे से ही करेंगे तो चिंता वाली कोई ब कुरा चैप्टर स्टार्टिंग से एंड तक आपको ना लिंक मिलेगी 100% है यह बात और अगर से बीच में कहीं आपने से पर एक्जांपल चलो फेस्टूइस वाले को जाएंगे नी ऑनलाइन वाले आपने बीच में थोड़ी दिर के लिए टाइम पस कर लिया बंद कर दिय स्टार्टिंग से एंड तक जुड़े रहना अभी 10 बज़े है मेरा टार्गेट है कि साथ घंटे में 6 घंटे में कम्प्रिट हो जाएं ठीक है इंक्लूडिंग ब्रेक 6 घंटे में हो जाएं मेरा टार्गेट है अगर से मैं रश्नी करूंगा साथ भी लगे तो कोई दिक्क स्टार्टिस तमरप्रभा निर्विंग नम कुर्मे देव सर्वका रेश्यू सर्वदा चली भाई ओके सो येस पीपल यह वी गो फीपल एंड स्टार्ट करने जा रहे हैं पीपल कॉंसा सी आयार पी लेकुरेशन एंड वाइंड देंग अपड़ी इसमें बहुत सार एडि लोग आजाये मेरी जाने मन दीज़ाना हैं विद दॉन ए लाज चेप्टर आप यह फ्ट्रक बिक्र शुरू कर रहे हैं वाइंड वाइंड भाई शुरू कर रहे हैं अप्र यह थाज्य कर देश्यू नारा लगा दो जिंदगी जब तक रहेगी पुर्सत नहोगी काम से बात है भाई क्या बात है भाई क्या बात है भाई क्या बात है भाई चली अभी ध्यान जो सुनेंगे सभी लोग दोस्तों important कुछ बातों को देखो अगर आपको बेटा लिंक डाल देना नहीं अपने क्या कितने हैं अभी के recent groups और पुराने ग्रॉप में भी डाल देना हां और सारे सीए सीटी के जो पुराने थे ना में जून वाले वह उसमें डाल देना हां चलिए आईए लाला सब ध्यान देना सारे ठीक है आजो स्वीडाट्स हां जी पेटे अभी ध्यान देना पेटे सभी लोग अगर किसी कंपनी को पहले तो बंद होना है तो कैसे बंद होगी अगर कंपनी को क्लोज होना है तो किस तरीके से कंपनी क्लोज होगी पहले तो यह देखो अगर कंपनी को क्लोज होना है तो किस तरीके से क नहीं करते हो तो आपके पास बढ़िया सा मौका है स्ट्राइक ओफ हो जाओ क्या हो जाओ अगर आप बिजनस नहीं करते हो तो आप हो सकते हो स्ट्राइक ओफ लेकिन यह तब जब आप business नहीं करते पार अगर आप business नहीं करते हो बहुत ही बढ़िया पत पर प्रेका है कि आप strike-off भ采ता लेकिन से तब ही possible है जब आप aras strike-off का कोई option बज़ता नहीं है तिर्फ यही option है कि business नहीं करते हो तो क्या हो सकते हो स्ट्राइक और भी कुछ रूल से हैं जों स्ट्राइक ऑले चैप्टर में पढ़ते हैं ठीक है जनरली मेजर ली वही बिजनस का ही आता है फिर बाकी एक है कि वो स्ट्राइक ने किता है डिकलेरेशन नहीं दिया वह अपन स्ट्राइक ऑफ में पढ़ेंगे आर उसी ने वेरिफिकेशन किया पाता चला बिजनस नहीं हो रहा है पढ़ेंगे वो स्ट्राइक ऑफ वाले चैप्टर में बट कंपनी बंद करने का पहला तरीका जो असान तरीका स्ट्राइक और स्ट्राइक और कौन करती है जानते हैं आरोसी करती है स्ट्राइक और कौन करती है आरोसी आपको कंपनी अगर स्ट्राइक आफ की रूप में बंद कराना है तो आपको एंसल्टी जाने की जुरुत नहीं है आप सिर्फ और सिर्फ आरोसी जाके अपनी कंपनी क्पोष्ट करवा सकते हो सबसे मैं मानता हो यह सबसे सरल तरीका नहीं सकते है दोस्त अच्छा यहां से भी आप खुश नहीं है ठीक है आप आपकी assets कम है liabilities जाद है क्या है विटे अ falei लाइबिटी जादा फिर से बोलिए एसेट्स का मैं लाइबिटी जादा तो एक option आपके पास आता है विचे-सी आयर पी से कहते है corporate insolvency resolution process लेकिन यह तभी possible है जब क्या है assets कम लाइबिटी जादा यह तभी possible है जब क्या है assets कम लाइबिटी जादा जगा नहीं है चलो टिए आजो बैटो आहां तुम बोलोगे तो क्या बात है बेटा लास में ना वापर है ना तो बैग अटा दे बिटे नीचे रख दे बैग है ना स्वीटांट चलिए बेटा बैट को तुरा साना बिया साइड में रख दो तो क्या कोई आये तो उसको जगा हो जाए पीछे मुडू क्या लिखा हो है पीछे लिखा हो है शुबम 39 चलिए भाई ओके आयो अब ध्यान देना सभी लोग सुनिए ध्यान से अगर आपके गर ऩचे अगर के सब्सक्राइब कर देसे दो गशा का do मुनंस यह सइसे को नीच्ट में थीलिक्त को नहीं तब हैcream यह सब identific का क्या उख जो भी किया वात मेरे बीना बोले 539 लाइक कर दिया तुमने अशा किया वाँ बेट चलिए अभी सुना ध्यान से अगर आपके assets का में liabilities जाद है ध्यान देना सारे अगर आपके क्या है assets का मैं liabilities जाद है ध्यान देना सभी लोग अगर assets का में liability जाद है तो बढ़िया एक असान तरी Exact तरीका एक और है which is corporate psorprochen optimists resolution process बुले क्या तरीका भendeu corporate insolvency resolution process मस्त तरीका में मानता excess second liabilities क्या होगा那麼 library जाता है एनसी अल्टी Nл से आलटी के पास मामला जाता है किसके पास बोलिए ncl इसमें देखें कि हैं किस तरीके से या तो कम निबचती है तो मरती या तो कम निबचती है या तो मरती तो दूसरा तरीका हो गया तीसरा तरीका है, एक और कम्पनी बंद करने का एक और तरीका है कम्पनी बंद करने का इट इस वॉलिवीज्टरी लिकुवीडेशन बोलो की तो मतलब द üz्गो यार बिजनर्स नी करते तो स्ट्राइकॉफ पे जाओगे assets आपके कम है liability जाद है तो CIRP में जाओगे अब दोनों मेरा ऐसा हो नहीं रहे मैं business भी करता हूँ मेरे assets भी जाद है liability कम है लेकिन मैं पन करना चाहता हूँ business तो बड़िए तरीका है voluntary liquidation बोली क्या तरीका है voluntary liquidation वाद समझ रहे हैं क्या तरीका है टो लिए ऐस वह अंक भी आजै कि आई तो इतने हैं कहीं भी आजाएगी यार कोई धिक्कत इसको इसको वने फसक रीज आजवेडर after के बंग अगर से आप business करते हो और assets भी जाता है liability का मैं तो एक तरीका है which is voluntary liquidation क्या है पिटे voluntary liquidation ध्यान देना इसका भी confirmation ncl t देती है हाँ इसमें और भी process लगती है but confirmation जो आता है वो कहा से आता है ncl t जो dissolution का confirmation आता है company बंद को इसका वह ncl tc आता है एक और तरीका है company बंद करने का winding up by tribunal वो लिए क्या winding up by tribunal अगर आपकी कमनी कोई गलत काम करती है गंधी company है तो ऐसे किसमें बंद करने के जो मर्जी चुन लो है न यह तो ऐसी बात हो कि शादी के लिए मैं को ममी ने पांच लड़की दिखा दी बोली जो मर्जी जिसमें मर्जी चूज कर ले ठेक है पांचों से कर ले नहीं एक और इसमें से एक चूज करते हैं सो company बंद होने के कितने तरीकें आप देखें ठीक है रहो भाई सो अगर बिजनस नहीं करते हैं तो strike-off assets कम है लिएबिलिटी जाद है तो CIRP Corporate Insolvency Resolution Process अगर से आपकी company business भी करती है लेकिन assets जो है वो जादा है liability कम है मतलग ना इसमें आ रहो ना इसमें आ रहो तो voluntary liquidation खुद से बंद करना चाहते हो तो winding up by tribunal under certain cases winding up by central government under certain cases guys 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 हम आज के chapter में CIRP liquidation and winding up में सिर्फ strike-off नहीं पड़ेंगे बाकी सारी चीज़े कवर करने वाले हैं strike-off आता है strike-off वाले chapter में chapter number 20 में हम लोग कवर क्या करने वाले हैं दोस्तों समझ जाई आप सभी लोग हम लोग कवर करने वाले हैं CIRP voluntary liquidation winding up by tribunal winding up by central government यह सारी चीज़े जो है आज के इस chapter में complete होगी and इसमें कुद नई additions भी आया PPIRP आया हुआ MSME के लिए और fast track corporate insolvency revolution process आया हुआ है सारी चीज़े हम cover करते हुए चलेंगे so no matter what people कितना भी समय हो जाए आप लोग की energy कमनी होनी चाहिए मेरे साथ and buddies so शाम को 6 बजे 7 बजे match शुरू क्यों नहीं हो जाए हम लोग दोस्तों यह complete करके ही रहेंगे राइट बड़ी चलिए सिराथ so here we go everyone start करने चारें सीधा अभी की अभी chapter okay buddy okay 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 आजाए थेंगे okay स्वीराथ जाए लक्षमी जी हो जाएगा attention नालो पड़ाई करो और अच्छे से self-study जादा गरो चलिए भाई आजाए okay people here we go everyone आजाए स्वीटाथ sir winding up and liquidation का difference बताना समझा नहीं अरे मेरी जान शुरू तो करने दो शुरू तो करने दो जाने मन चलिए आजए यह सब शुरू करते हैं सब clear हो जाएगा आपका यह it is my guarantee okay buddies so here we go everyone हम लोग शुरू करने जारें CRP liquidation and winding up here we go buddies चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं अगर से अगर से ध्यान देना हम शुरू कर रहें CRP बोलो क्या शुरू कर रहें CRP CRP मतला corporate insolvency resolution process फिर सोलो क्या शुरू करने बिड़े corporate insolvency resolution process आया ना से बहुत बढ़िया दोस्तों अब ध्यान देना सभी लोग दोस्तों बेटा मेरा मेरा वाला iPad ला दे जिसकी screen तूटी हुई है तो उसको चार्ज करके ला दे उसकी ज़रूरत है हाँ हाँ ओ तेरी चल ठीक है करके देख एक बर चली भाई आये ओके ना ध्यान देना स्वीराग कॉर्प्रेट इंसल्वेंसी रिजोलेशन प्रोसेस हम लोग यह पढ़ना है हमने अब देखे ध्यान देना सब लोग दोस्तों सबी लोग ध्यान देना मेरी बात एक मिनिट मैं नोट्स ना वन नोट में ले लेता हूं तो आसानी जाएगी एक मिट देना बरको बस लिखने सब्सक्राइग मैं असानी जाती है फिर वहां से मैं शिव का हूं शिव मेरे हैं मैं और क्या मांगुं शंकर से क्या बात है ऑनलाइन वालों को बच्चे दो दिखा दे हम जब तक क्लास के क्यों भाए ऑनले नोलों को मिला तो दें आपसे है की नहीं झाल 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 अरे कहां से है डोगा इसकी माकी साकि नाकी कि्दर ऐ यार किदर गया क्या प्ढ़लिए ऑक जब तक उनलां वालों से ऑनलाइन वालों को मिला देते हैं बच्छों से देखी है हमारी क्लस देखिए आप सभी लोग दोस्तों यह देखिए यह हमारी क्लास है दोस्तों पाड़ी एक लास है देखिए पाड़ी खचा खच भरी होई है जिकताम ऐसे खचा खच मतलब चली आज़ाइए ओके ना ध्यान देना स्वीराज आज़ाइए अहां जी तो यह लोड हो रहा है कई कंपनी होती है जिने हम कहते हैं डिफॉल्टिंग कंपनी लोगों का पैसा नहीं भरी गदी नहीं अब जिस कंपनी ने लोगों का पैसा टाइम पर भरी नहीं ऐसी कंपनी को हम कहते हैं डिफॉल्टिंग कंपनी बुली क्या कहते हैं इसी कंपनी को डिफॉल्टिंग क्रेइटर को तो उसका पैसा चाहिए क्रेइटर को तो उसका पैसा किसी भी हाल में चाहिए क्रेइटर को क्या मतलब तेरी कंपनी का बिजनास अच्छा है नहीं है तुम यह मेरे से पैसा लिया था क्रेइटर बोलता है मेरे को पैसा दे बात खतम हो गई बोलो आया ना बात ऐ कैसी है कि भाई क्रेडिटर कहता है मेरे को मेरा पैसा चाहिए फिर नो मैटर वाट कैसे भी चाहिए आया ना अब समझते हैं बात को आजेए दोस्तों देखें होता क्या है जगा नहीं हो रही इधर आजो यह वाली चेयर ले ले तू इधर बैठ जमाएं यह चेयर में लेकर उधर बैठ जा मैं का वाइट हूंगा मैं एक चेयर और मंगा लेता हूं ठीक इधर आजा स्वीटाट इधर इधर है जगह है आजो थोड़े चिपको यार ते ज्यादा भी मत चिपक ना चलिए ओके बैठो बैठो अभी ध्यान बता है स्कूल डेस में ऐसा होता था कि फर्स्ट पहले भरती थी और यहां पर अभी ऐसा होता है फर्स्ट बेंच सबसे लास्ट में भरती है लास्ट सबसे पहले है ना चलिए अचा सुनिए अब ध्यान से सभी लोग दोस्तों ध्य ngayarp liquidation and winding up सबसे पहले मेरी बात ध्यान से सुनना दोस्तों सब लोग धोस्तों ठीक है सबसे पहले पुली कितने परकार के दोस्तों दो Prozent F पमोपधय को मैं से खख़ी होते हैं आयिक कह से प्रोंचल कुलडे की सब्सक्र आपकी इस जैसे मैनलेजे मेरी कंपनीcidos जोड़ाइ है अब मेरी कंपनी को आप लोगों ने दे दिया पैसा मेरी कंपनी को आप लोगों ने दे दिया पैसा बराबर है मेरी कंपनी को आप लोगों ने पैसा दे दिया अब मुझे वो पैसा रिटन करना है मैं रिटन करनी पा रहा हूं आप लोगो फिनांशल क्रेटर बुलिए आप आपने मेरे को दिये गुड्स या फिर दी सर्विस अगर आपने मुझे दी गुड्स या फिर सर्विस तो आप लोग कौन हो ऑपरेशनल क्रेटर बाज समझ में आ रहे हैं अब ध्यान दो सुना मेरी कंपनी ने आपको पैसा डिटन नहीं की ठीक है या तो आपने पैसा दिया कि आप जा सकते हो ncl t का जा सकते हो और ncl t और मेरे अगेंस क्या इनिशियेट करोगे corporate insolvency resolution process आप बोलोगे ncl t को बेटा हमें नहीं पतलब यह company से यह company के ऐसा बेचो liability pay off करो हमें हमारा पैसा दो हमें में नहीं पता बाकी की बातें भाड़ में गई हमें हमारा पैसा ची आप हैं किसको बोलोगे ncl t को आप ncl t को बोलोगे बाई मुझे मेरा पैसा ची मुझे मतलब नहीं इस company से तो financial creator operational creator दोनों किदर जाएंगे ncl t और क्या मांगेंगे demand कि इस company है machinery है जितने patents है intellectual property rights है सब बेच दो हमें हमारा पैसा दो हमें वह सब नहीं पता हमें हमारा पैसा दो तो वह इसके लिए जाते हैं CRP के लिए हम लोग CRP अभी शुरू करें राइट people पहले देखने financial creator कैसे जाएगा फिर देखने operational creator कैसे जाएगा फिर आगे की process continue करेंगे लोग ध्यान दो सुनना मेरी बात दोस्तों सबसे पहले financial creator में कौन कौन आता है तो जिसने लोन दिया वह आएगा आएगा अब एक question दो बार पूछा गया exam में कि जो रियल स्टेट अलोटी है वह कौन से क्रेटर होंगे operational की financial कि देखो बेटे अगर से मानलो एक construction company है ठीक है construction company को आप लोगोंने सबने पैसा दे दिया जितने online offline आप सबने पैसा दे दिया एक करोड़ वो ले हमें घर चाहिए ठीक है एक building बन रही थी ठीक है building बन रही थी है और उसमें आप सबने एक एक flat book करा लिया और एक करोड़ दे दिया आपको ऊप अपने पैसा दिया TH अभी तक लेट मिलानी है आपको उन्होंने वादा किया था 8 साल में मिल जाएगा पाथ साल में मिल जाएगा, पाथ साल और बीत गया है, अभी वो बोल रहा है, बस बन रहा है, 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 और अभी तक मिला नहीं है, दस साल हो गया है बात को, अब ऐसे केस में, आप लोग उस construction company के गेंश शुरू कराना चाहते हो, CIRP, बट में को बताईए, आप operational creator के लाओगे कि financial, तो यह मामला कोट में गया था, काम गया था भाईए, यह मामला कोट, यह मामला कोट में गया था, और कोट ने Supreme Court ने यह decision लिये, किसने बेटे, Supreme Court, NCLT ने नहीं, Supreme Court ने बोलिये, कि real estate allotty are financial creator, याद रखना, exam में दो बार question चेक, अभी सबसे पहले ध्यान देना, अगर आपको CIRP के लिए जाना है, corporate insolvency resolution process के लिए, minimum default होना चाहिए, minimum default होना चाहिए, एक करोड, बोले किता होना चाहिए, एक करोड, बोले किता होना चाहिए, एक करोड, अब इस पर question case low बन सकता है, आपका 80 लग का default था, आप CIRP के लिए जाना चाहिए, जा सकते हो, नए, minimum default कितना चाहिए, एक करोड, या तो individually या तो aggregate, या तो कैसे बैटे, individually, या तो कैसे, aggregate, लेकिन minimum default कितना चाहिए, एक करोड, हाँ, जी मालिक, अच्छा, सही लगे है, ऐसा, चलो, मैं बोलता हूं, थोड़ी देर सा, ठीक है, ठीक, ओक, चली भाई, अभी ध्यान देना, आजाए, अभी ध्यान से सुनना, पीपल, next में ध्यान से सुनना, so CIRP, now ध्यान देना, बेटे, CIRP, जो है, ये इनिशेट करने के लिए, minimum default कितना चाहिए, जल्दी बताएए, 1CR, so you need a, you know, minimum default of 1CR, तो ही आप जा सकते हो, NCLT, अब देखते हैं, कैसे जाएंगे, उस पर आते हैं, so ध्यान दीजिए, कैसे जाएंगे, थोड़ा सा वो देख लेते हैं, आज ही ये जाने मन, सबसे पहले, ध्यान देना, financial creator, अकेला भी जा सकता है, दूसरों के साथ भी ज जा सकता है, ठीक है, share अकेला आता है, है न, लेकिन कई बारी जुन्ड में भी चलती है, न, चीजे, तो ये financial creator, जुए, क्या जुन्ड में भी जा सकता है, क्या answer is, yes, financial creator, जुन्ड में भी जा सकता है, देखो, मान लो, 5 लोग है, पांचों का 20-20 लाग का default है, क्या पांचों क्या पांचों मिलके जा सकते हैं, yes, क्योंकि एक करोड हो गया, 20-5 बच्पन में सीखा था, एक करोड होता, yes or no, मैंने अब यह भी सीखा है वैसे, बट ठीक है, okay, अभी ध्यान देना, financial creator, क्याता है, 100 होता है, उस यार बन रहा है, अभी ध्यान देना, आजाओ, अभी ध्य कंपनी, it can be LLP also, वो कंपनी भी हो सकती है, LLP भी हो सकती है, corporate debtor करेकिंस आप जाते हैं, ठीक है, याद रहेगा, easy एकडम, अच्छा, default हुआ है, सीधा आप जा सकते हो, सुनना, सभी लोग ध्यान से, अगर से आप कोई security holder हो, जैसे आप debenture holder हो, या आप deposit holder हो, या आप bond holder हो हो, इन में से कोई आप holder हो, तो फिर पता है कौन जाएंगे, आप जिस class से हो ना, जैसे आप debenture holder हो, या बॉंड holder हो, या फिर आप deposit holder हो, तो उस आप जिस class से बिलोंग करते हैं, either you belong to debenture class, either you belong to bond class, deposit class, तो जिस class से आप बिलोंग करते हो, उस class से solo, या फिर उस class के 10% whichever is less, बोलो कितने लोग जाएंगे भईया, solo or 10% whichever is less, देखो अगर एक करोड का default है, तो financial creator कहाँ जाएगा भईया, NCLT, लेकिन अगर वो किसी class से बिलोंग करता है, तो उस class से कितने लोग जाएंगे, 100 or 10% whichever is less, whichever is less, बात समझ रही है, कहाँ जाएंगे, NCLT, बात समझ जा रही है 100 or 10% whichever is less, बात समझ लोग कहाँ जाएंगे, NCLT, बात समझ रही है, अब देखना जी, कंपनी में 500 debenture older है, ज्यादा नहीं कह रहा है, चलो 2000 ही लेता है, हमने पिछले case में 2000 लिया न, चलो, 2000 debenture older है, सब का default मिलाके 2000 का, 2000 debenture older का default मिलाके 2 करोड है, अब जा रहे हैं सिर्फ 100 लोग, तो 100 लोगों का amount का default देखेंगे 2000 का, क्या लग रहा है, amount कौन सा देखेंगे, कंपनी ने 2000 debenture older को पैसा ने दिया, which amount is total to 2 करोड, अब जाने वाले हैं, हमने बोला 10% or 100 whichever is less, तो हो रहे हैं 100 लोग, तो 100 लोग चल दिया है, लेकिन अब वो 100 लोग का default मिलाके जो थो था न, वो 10 लग था सिर्फ, तो वो जा सकते हैं कि नहीं जा सकते हैं, क्या लग रहा ह है, क्या लग रहा है, कि total default दिखेंगे, class के case में total default देखा जाता है class के case में total default देखा जाता है, only for the purpose of class, class के cases में total default दिखा जाता है, याद रखना, अचा अगर आप real estate allotty हो, बोलो कौन हो, real estate allotty, इसका मतलब क्या है, रियल स्टेट अलोटी का क्या मतलब है कि कंपनी थी उसने सब को बोली थी मैं घर बना के दूंगी बंगला बना के दूंगी एक प्रोजेक्ट के तो उस प्रोजेक्ट के बोलो उस प्रोजेक्ट के 10% और 100 10% और 100 विचयर जाएंगे एनसी एलटी अगर रियल स्टेट अलोटी हो तो भी आपके प्रोजेक्ट के किते लोग जाएंगे 10% और 100 विचयर इस बहुताब आपको कंपनी आपका घर मंगला गाडी बदो भी देने का वादा की थी फ्लैट बिलिदिंग जो भी नहीं दे रही है तो जो भी प्रोजेक्ट था जिस प्रोजेक्ट के तद आपने अपना फ्लैट या शॉप बुक कर आया था उस प्रोजेक्ट के 10 परसेंट और 100 विचेवर इस लेस लेस लोग जा सकते है एंसी एल्टी पॉर इनिशेटिंग वाड कॉर्परेट इंसॉल्वेंसी रिजोलु कर आया नजैटिंग भी ऐस लेख और सब्सक्राइट झाया जैज। और सब्सक्राइट इस लेल रखेट जिस लेग एंसुल्वेंस लेखर बॉपराद इस लेखरिए प्रोजेट एंस। लोगिज रविज फिर इस लेल श्तियग कर दॉब्सक्ड ऑन विकै्ट जब्सक्र प्रोजेक्ट है नहां डेंड और तेन-पर्सेंट पीपलोईड़ MB GelEE ल॑ जाएंगे लुशन। पहली ची एप्लिकेश्ट ये तो बट अब्वियस है रिक और्टिकल्ट एक हा। इसके सब्हुत्Mo ? गम किसका नाम लेके जाएगा interim resolution professional का नाव ये बंदा कौने interim resolution professional पढ़ेंगे आगे बाट interim resolution professional को इसले लेके जाएगा कि कोई तो ना चीया कंपनी का कारोबार साम्भाण लेगा हम तो बोल रहे हैं सब कप बैचो बाचो खतम करो कोई तो होगा हम चाहरे अप company के視це डेकरणमानेश्मेंट तुम देखो मता हमारा बंद देखेंगा मेंजमेंट और हमारा बन्द कौन है इंटरेन रिजोलुशन प्रफेशनरल विज उदल पना घैर ते जल तो जान फ्रे Жूष प्रेशनरल ने बनास ता क्योंна वह कौन है एंट्रेम है आगे पताऊंगा कैसे वह फाइनल बनता है पर अभी के लिए याद रखना एक बंदे का नाम लेके जाते हैं जो आज के बाद काम कंपनी का कारोबार समालेगा ठीक है डिरेक्टर को बोलेगे डिरेक्टर तू निकल यहां से तू निकल तेरी कंपनी अब हमारी होगे चल तुझा यहां से तरे आने की खुछी ना तेरे जाने का गम जा बेंजा तेरा किस सभी घतम ठीक है भाई सुना ध्यान ना बेटे सु तीन चीज़े लेके जाएगा बंदा जो भी फिनांशल करेटर जाएगा एंसील्टी वह तीन चीज लेके जाएगा तेन चीज का नाम किया बताइए जी पहला तो एक डी केशिन लेके जाएगा दूषब आ धोर्डी나र法 दोसरा लेके जाएगा रिकॉर्ड अफ डिफ अफसल रिकॉर्ड टिफके जाएगा तीसरा यह जी आ नेम ओफ वाट इंट्रम रिजोलुशन प्रोफेशनल थिन चीज से वह application record of default or interim resolution professional का नाम फिर से बुली क्या application record of default interim resolution professional का नाम once more कौन सी तीम चीज application record of default interim resolution professional का नाम is that easy wonderful people ncl t ncl t ठीक है ncl t 14 दिन का समय करो की रिजेक्ट करो है कि फूर्टीन देसरो करो करा छाम कर दिएक्सक्राओं लेखंड करो अगर उसना देखी एपलिकेशन तो complete और क्या अप्लिकेशन थो complete है जो भाया दूसरी चीज़ देखी default हुआ है तो पहले देखी application complete है default हुआ है और देखी जो interim resolution professional है उसके against कोई disciplinary proceeding what do you mean by disciplinary proceeding किसी प्रकार की कारेवाई की उसने गलत काम किया है ऐसी कोई कारेवाई नहीं तो साथ दिन का समय देगी कि जाओ सुधार क्या हो साथ दिन का समय देगी कि जाओ सुधार क्या हो गया की साथ दिन देखी जा सही कर देखी इसको अगर application क्या है income साथ दिन का समय की बुलें कि जा सुधार क्या अगर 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 एप्लिकेशन incomplete हुई उस बाद में भी नहीं सुधार या बंदे ने पाटा चला NCLT को default ही नहीं होगा, चाहला पकली समान आ गया, दुश्मणी थी अउच्णै से फालतों में बंद करा आना गया, यह को सब सब समझा बंद हो,डिको सम्रीत, अन Приक्ता के इन ठोले सिरी ते की को पारे क्या आप, कि ओडन साहर सकर ठीकर हो आपको की एच्छुटिकेटिक अथारेटी है वो इंसेलटी ठीक है बात समझ नहीं ठीक है अच्छा जी अगर जो भी करेगी एक्षट यह रिजक्ट जो भी करेगी 7 दिन में बता देगी साथ दिन में बता देगी की मैंने अग्सेट कर ली कियो कि S Cuba कि बने की साथ सब्स नेは दिने सब्सक्राइब के लिए हैं एतनी あुआ है प्यार मौब्बत से सम्झो बहुत इसी है बहुत असान है कुछ नहीं इंट नंपर के लिए सकती फइनाइसब करेंट कैसे जाता है वाद सम्झो प्यार मुबबत से कोई दिक्कत नी एक दमसान है फिनांचियल क्रेइटर बहिया जा सकता है अगर एक क्रोड का डिफॉल्ट है अगर वो किसी क्लास से बिलॉंग करता तो कितने लोग जाएंगे टैन परसेंट और हंड्रेड विचेवर इस लेस याद लोग जाएंगे यह बहुत बढ़ी है अगर कोई रियल स्टेट लोटी है ठीक है रियल स्टेट अलोटी है किस तो प्रोजेक्ट की कितने लोग जाएंगे टैन परसेंट रहंड्रेड विचेवर इस लेस्ट वानफुल फिनांशिल क्रेटर एंसे जाएगा तो कितनी चीज प्रोफेशनल का नाम फिर से लिए आप्लिकेशन एंची एप्लिकेशन रिकॉर्ड डफिफॉल्ट इंट्रिम रिज्यूशन विए फिर गहीं आप बहुत बढ़िया अतियूत्त्म अच्छा एंश्टी चोदां दिन का साम हो आईएग करो एक्स्ट करो एक्षाप्क करों अगर से application complete default हुआ है interim resolution professional कोई proceeding नहीं चल रही है तो क्या कर लेगी accept कर लेगी otherwise क्या करेगी reject otherwise reject करेगी incomplete application तो साथ दिन के अंदर चाहिए जाके सुधार क्या बोलो हाया ना wonderful जो भी करेगी except reject कितने में बताएगी साथ जो भी करेगी except reject कितने में बताएगी इसमें बच्चे कंफ्यूज का होते हैं बच्चे कंफ्यूज होते हैं चौदा और साथ दिन में बहुत सिंपल है आप nclt के पास गए ना तो चौदा दिन में सोची कि मैं accept करना है है कि reject करना है मैंने अगर वो डिसाइड कर लेती है माली जे 14 टे पर डिसाइड करती कि मुझे एकसेप्ट करना है देख तो कौन है बड़े कॉल आ रहे हैं ठीक है अभी जान दिना अगर वो डिसाइड करती है कि मुझे क्या करना है है एकसेट करने डिसाइड कर लेती है कि वोगивать है उसकी और गर उस 수 sizi तो साथ दिन गंदर अंदर बता है कि मैंने चोप क्यों आँसे हो जाता है वह अच्छा तो भाइव बशी आपको दिक जिक्टवाली बात होनी नहीं इसमें आता है एक्जाम में अपने मन से लिख सकते हो लेकिन एड़िटेटिंग अथॉर्टी वर्ड यूज करना ठीक है है ना जी और क्यों अभी ध्यान देना सारे भाई ठीक है अभी सब लोग ध्यान से सुनना आपको याद रखना है तीन चीज़ लेके जाते हैं तीन चीज़ का नाम बता तो इक वाद एप्लिकेशन रिकॉर्ड ऑफ डिफॉल्ट और इंट्रेम रिजोलुशन प्रफेशनल का नाम 14 दिन में एक्सेप करूँ रिजेक करूँ एप्लिकेशन कंप्लीट है तो क्या कर लेती है तरिक दिफॉल्ट हुआ है कोई प्रोस्रेडिक नहीं चल दिया अर्प एक्सेप कर लेती है दर वाइस रिजेक्ट करती कर दी बच्चोंने क्या बात है भाई आज हमें जल्दी से बता यह पक्का क्लिए यह वाले प्रोसेस क्लिए रहे कोई दिक्कत नहीं है इसमें हंड्रेट परसेंट आई शॉर वंडरफल पीपल तो आई होप सो इसमें को दिक्कत नहीं आप सुनो बात बात अटक गई अब बात अटक गई है इंट्रेम रिजोलुशन प्रोफेशनल बोलो किस प्राट की है समझो समझो बात को समझो ऑपरेशनल क्रेटर में पढ़ाऊंगा लेकिन अभी समझो आपका हुआ क्या समझो है अपना जब भी कोई चीज यह चैप्टर खासकर जब पढ़ रहे हो ना टै पैसा उड़ा दिया पूरा अब पैसा वाप सी किया नहीं आईशे से बैंक चली गए एंसे लटी बोलिया मेरिको तो मेरा पैसा चाहिए तो भाईया वह गई कित्ती चीज लेगे गई तीन चीज एप्लिकेशन रिकॉर्ट इंट्रिम रिजोलुशन प्रोफेशनल का नाम 14 दिन लिए एक्सेप करूँ रिजेक करूँ अब एंसे लिटी ने देखा कि भाईया एप्लिकेशन कंप्लीट है डिफॉल्ट हुआ है एंट्रिम रिजोलुशन प्रोफेशनल के एंस कोई इस्पिलिटी प्रोफेशन नहीं है एंसलेटी ने क्या कर ली एक्सेप साथ दिन अब सुनना ध्यान से गाड़ी कहांपर अठकी है अभी गाड़ी अब इंट्रिम रिजूलूशन प्रोफेशनल पर काट की गाड़ी गाड़ी इंट्रिम रिजूलूशन प्रोफेशनल पर आप सभी लोग ध्यान से सुनना इंट्रिम रिजूलूशन प्रोफेशनल क्या करेगा चाचा अब इंट्रिम रिजूलूशन प्रोफेशनल क्या करेगा य तेरेगे यह बंदा कॉन है यह क्या करेगा आइए समझते है बात को प्यार बॉबबद से इत्मिनांद से इसमें थोड़े से अमेंटमेंट है ध्यान से सुनना सब इंटरिम रिजुशन पर फेस्ट जो आया है जैसे यह आया यह कंपनी का मैंगेंजमेंट कर लेगा अब यहां से निकलो अब वह पूरा मैंगेंजमेंट कर लेगा क्या कर लेगा करेगा इसको को गाइड करेंगे उसको घल्प करेंगे यह तीन प्राइमरी ड्यूटी है उसकी तीन प्राइमरी ड्यूटी है पहला है शंक बजाता है वह शंक बजाता है है इंनि contam किशक बजाता है और शल्न करता है सब्सक्राइद प्रेटर से कलेम मघ खाना कि किसको कितना पैसे लेना बढेर बताओ मेरे को और म의Go or कारप डूरिए न करता है है कितनी value पता तो करें कितने assets हैं इसके तो तीन चीजें करता है यह बंदा पब्लिक announcement करता है कि भाईया कहता है कि भाईया किसको कितना CRP शुरू हो गया कहता है claims मंगाता है किसको कितना पैसा लेना बता दो या रहा वैलिएशन कर लेता है तीन major primary duties की जब सब अपने claim देतने हैं सबके claims को verify करता लिस्ट बनाता है सबके claims को करता है verify करता है list बनाता है 21 के अंदर 30 को 21 कर लेंड़ 21 किस दिन के अंदर बोले कितने के अंदर चाचा 21 के अंदर यह करता है coc माने committee of creditors 21 दिन के अंदर committee of creditors को form करता है 21 दिन के अंदर बोले किते दिन यंदर चाचा एक किस दिन यह सरी CoC में कौन होते हैं सारे creditors की कमीटी वन रही और कुछ नहीं सारे क्राइमरी सी क्रेइटर होते हैं बट सारे creditors की committee बनती है उसे कहते हैं C.O.C. क्या कहते हैं C.O.C. तो एक C.O.C. बनती है सारे क्रेटर की कमिटी C.O.C. बनाता है 21 दिन के अंदर बोले कितने दिन के अंदर प्राइमरी इसमें फिनांशल क्रेटर होते हैं और एक information memorandum भी बनाता है जिसमें corporate debtor की detail होती है क्या बनाता है information memorandum जिसमें corporate debtor की क्या होती है detail ये इतनी बातें IRP की है समझो प्यार महबत से IRP माने कौन interim resolution professional ये बंदा क्या कर रहा है प्यार महबत से समझो भाईया financial creator गया ncl बोला application low बोला record of default low बोला interim resolution professional का नाम लो एंसल्टी देखी application complete है default हुआ है IRP अप्लिकेशन कोई proceeding नहीं है application accept कर लिया otherwise reject कर ली जो भी करी accept कर ली picture में कौन आ गया IRP पिचर में आयार पी ने क्या किया corporate debtor cut management take over कर लिया दूसरी जीस क्या कर लिया day to day affairs हमाला अपने लिए professional consultant को क्लेम इंवाइट किया वैलुएशन किया बोली क्या क्या पबलिक अनौस्मेंट किया प्लेम्स इनवाइट किया फेलुएशन किया फिर से लो गया पबलेक अनौस्मेंट किया वैलूइशन क्या सबके claim आये verify करके list बना दिया एक किसी दिन के अंदर भाई है जब से सी आर पी शुरुआप शुरूँआ है जासे एमाइट की एंचे एप्लिकेशन एक्सेट्ट करती है जैसे एकसे एंट के अंदर कमेटी बना दिया सारे क्रेंटर की बोला किसको पैसा लेना है क्रेइट बता औ पधाया एक क्इस दिन के अंदर की अंदर उनकी बन गई उनकी क्या बन गई committee जिसमें majorly financial creditors होंगे, operational creditors में अभी आया नहीं हो, बताऊँगा मैं, financial creditors की बारे में हमने process देखी अभी, operational creditors की बागी यह पढ़ना, लेकिन हम, COC में majorly financial creditors होंगे, यह information memorandum बना देता है, जिसमें सारी क्या होती है, details, बास समझ आरी है आपको, look after the day-to-day affairs of the company, appoint professional consultants who guide him in performing his duty, he has three primary duty, number one, to make a public announcement, number two, invite claims for creditor, and get valuation of corporate debtor, when all the creditors will give the claim, on the receipt of the claim, he will verify the claims and make a list, वो verify करके क्या बनाएगा, list, बाया 21 दिन के अंदर, COC को बना लेगा, किते दिन के अंदर, बाया, 21 दिन के अंदर, COC को बना लेगा, बोले किते दिन के अंदर, 21 दिस के अंदर, COC को बना लेगा, और याद रखना, जिसमें financial creditors, प्राइमरी ली होंगे, interim resolution professional, एक याद रखना सभी लो, interim resolution professional, जो है, यह बन्दा, यह information memorandum भी बनाएगा, जिसमें क्या होगा, corporate debtor की details, बोलो क्या होगी बेटे, corporate debtors की details, ठीक है, बोलो हाई या ना, सर, claim किते दिन में, accept होगा, बेटा, उसके rules अभी, CRP के बाद मैं पढ़ाऊँगा, इसके rules पहले नहीं थे, अभी आ गए है, पढ़ाऊँगा, टेंशन ना ले, साथ साथी पढ़ाते हो, चलूँगा, टेंशन मतलब बिल्कुल, ठीक है, अभी पहले एक process समझ लो, CRP को, उसके बाद इसके rules भी, कैसे जाता है यह देखा, और दूसरा क्या देखा, interim resolution professional, समझ आया, कोई आप में से ऐसा है, जो पहली बार पढ़ रहा है, कोई ऐसा है, जो पहली बार पढ़ रहा, पहली बार पढ़ रहा है, आपको समझ आया, थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि ऐसी बात है, कि मैं में क्लास में, सिर्फ ये दो पॉइंट बढ़ाने को, एक घंटा से भी ज़्यादा लगा देता हूँ, मतलब बहुत टाइम लगाता हूँ, बहुत बढ़ाता हूँ, यह भी marathon है, आप फर्स टाइम बढ़ रहा है, तो मेरा recommendation यह होगा, part C के लिए, खासकर SBC के, कि main lectures जरूर देखो, ठीक है, खासकर part C के लिए, बाकी का कोई हो, तो मैं बोलता हूँ, marathon से भी कई चीज़ें हो सकती है, लेकिन सिफ खासकर SBC part C के लिए, main lectures जरूर देखो, ठीक है, online में भी जो भी है, तो जादा बेटर यह होता है, कि आप revision के लिए ही marathon देखो, ठीक है, अगर आप सिफ main lectures, मतलब आप पहली बार कर रहे हो, और directly marathon पर जाओगे, थोड़ा सा fast जाना पड़ता है, क्योंकि जो चीज मैं 20 घंटे में कराई है, मैं उसको 6 घंटे में कराने की कोशिश करूँगा, तो obviously बात है, curtail करना पड़ता है, फिर भी मैं मेरी तरफ से पूरा बैस करता हूँ, कि जितना मैं in depth करा सको, उतना in depth करा हूँ, ठीक है फेटे, चलिए, आजएगे, ओके स्वीटाट, ओके स्वीटाट, आजएगे स्वीटाट, वंड़फुल, नेक्स्ट में ध्यान देना, अब इसके बाद आगए, सी ओसी, बोलो, पिच्चर में कौन आए अब, पिच्चर में आगए, सी ओसी, सी ओसी, अपनी याद रखना चाचा, सी ओसी जो है, वो अपनी पहली मीटिंग में, पहली मीटिंग कितने दिन में करते पता है वो लोग, वो अपनी पहली मीटिंग करते 30 देज में, लिख ले ना, यह एड हुआ था, वो अपनी पहली मीटिंग करते 30 देज में, याद रखना यह पॉइंट हुए 30 days में अपनी पहली meeting करते हैं अपनी पहली meeting में पॉइंट करते हैं बंदे को जिसका नाम है resolution professional जिसका नाम क्या बिटा कि नहीं तो को ऊपो बोले के बाई चलो वाह बोतो हो गया तो , देखो भई यह दुनिया देखो स्यों और कहूं ने और कोई रहेंrekति हटा सकते हैं अ हाता आञा ना , दुनिया है धॉनिया है तो कि दुनिया यहां उसने सुसु कर दीया ऐसी बात ओर है भाई आया ना यह दुनिया धुनिया सही धत है बात समझीं दोस्तों C.O.C. अपनी पहली मीटिंग में आर पी को अपट करेंगे या को रखना यहाथ आर पी ही डार पी होगा यह तो कोई और आर पी होगा यह को बाइड है यह रखना इस बात को रपी जो है मतलब रिजुलूशन प्रेशनल सारा काम C.O.C के गाइदेंस ओर सपरीटेंडेंस में करेगा किसके गाइदेंस में करेगा Bo Le Yes Or No ठीच है याद रखना C.O.C के गाइदेंस में सारा काम करेगा C.O.C बोलेगे उठ तो उठ बैट तो बैट खा तो खा पी तो पी ना तो ना ले जा तो जा तो सारा काम जो है COC का guidance में करेगा मतलब जो COC बोलेंगे वो करेगा कहने का मतलब यह है COC जनरली जो decisions लेते हो 51% majority से लेते हैं बट कुछ केसे में 66% लगता है जो मैं बताते हुए चलूगा कहा का लगता है बोलो यस और नो बोलो हाँ या ना यहां तक की बातें के लिए रहा है पहले तो बता corporate debtor कौन है जो company पैसा दे नहीं रही है वो कौन है corporate debtor financial creator कौन है जिसको पैसा मिल नहीं रहा है वो है financial creator वो anxiety गया था अरे क्या कर रहा क्या हो गया क्यों बुखार हो गया दिखा है बहुत बुखार है वे पिटा ज्यादा बुखारा गया है एकदम से कैसे गवरागा कैस यूजी आयर्पी देखे यह यह सर दो दिन से भी मा रहे है क्या था बहुत तंड लग रही है सर जाने दो चली आईए भाई अभी ध्यान देना आजो अभी ध्यान देना स्वीटार्ट सबसे पहले कौन गया था एजुटेटिंग अथॉर्टी बताइए किती चीज लेगे गया था तीन चीज क्या क्या एप्लिकेशन रिकॉर्ड ऑफ डिफॉल्ट इंट्रियूशन प्रवेशन का नाब अच्छा अगर आप किसी क्लास से बिलों करते हैं रियल स्ट अलोटी तो किते लोग जाएंगे 10 परसेंट और हंड्रेड विचेवर इस ले अधर्वाइज रिचेट इन कंप्लीट तो साथ दिन का समय करते हैं जो इसको गाइड करते हैं तीन प्रैमेरी ड्यूटी है पबलिक अनॉंसमेंट करता है क्लेम्स इन्वाइट करता है वेलेशन करता है बोलो हाँ है ना आरि शौ पीपल वंड़फुल पीपल उसके बाद में मैं को बताओ क्या होता है उसके बाद में वो सबके क्लेम्स आते हैं वेरिफाय करके लिस्ट बनाता है बराबर है 21 दिन के अंदर सी ओसी को क verbess तक है और पहली मिटिंग में आर्पी को रचा या तो न चल जाएगा आरपी को और होगा बोलो हां या ना आर्पी किसके गाइडेंस में काम करेंगा सारा करेंगा जन्रलीज जो डिशिजन लेंगे कितने परसेंट से लेंगे 51% मैंजॉरिटी से सारे डिसीजन लेंगे बोलो हां या ना यहां तक की वाद एक दम भेजे में गुज गई हैं आज के मैराथॉन के बाद घर पे दो दिन के अंदर इसको टोप डालना पूरा पूरा दो दिन के अंदर तो वो भेजे में ऐसा फिट होगा ना वो निगलेगा नहीं फिर बार लेकिन अगर इसको ज़्यादा डिले की है ना फिर वो मैमोरी है ना मैमोरी इंसान की वो फ्लश होते जाती है मैमोरी को जितना याद करते चलेंगे ना वो बसती जाती है बच्पन की सारी बाते याद है नहीं वही बाते याद है जो उस पर हम बार बार गौर करते हैं या जो हाइलेट चीज है जैसे हमारे को बच्पन में एक सर न मेरे को दिया था नंबर अभी तक याद है कि मैंने बार-बार रिवाइस किया त्वेल्थ में लड़की का नंबर था हूँ याद नहीं है क्योंकि उसको बार-बार रिवाइस नहीं किया आप लो कि आजी क्या कह रहा है इलेवेंग पड़ी ज्यादा पसंति है अभी बात सही है च्छली हो कि आजाओ नेच्ट मेरे ध्यान देना अब पिचर में कौन आया आर्पी अब आगया पिचर में आर्पी भाईया अब यह आर्पी क्या करेंगा सेट फिनांशल करेटा चला गया NCLT, NCLT ने application accept कर ली, CRP शुरू हो गया, IRP आया, IRP ने management take over किया, public announcement कर दिया, सबसे claims भंग वा लिया, claims accept हो गया, सब हो गया, COC आ गया, COC ने RP को ला लिया, RP क्या करेगा, RP क्या करेगा, सुनना ध्यान से, RP यानि resolution professional, resolution professional जो है, वो सब को proposal invite करता ह कहते है, कौन है, जो corporate debtor को बचाना साता है, वो क्या करता है, वो कहते है, भाईया, देखो, एक company है, वो जा रही है, किदर, वो जा रही है, CRP में चली गई है, जा कर रही है, CRP में चली गई है, अब भाया, कोई इसको बचाना चाहता है, तो बचा लो, नहीं तो यह जाएगी लिक्विडिशन में, इसके एसेट बेच के लियाबिलिटी पे ओफ, सब खतम खलास, गुडबाय, टाटा, टेक केर, स्व कोई है, जो मरियुई को बचाना चाहता है, वो सबसे प्रपोजल मांगता है, क्या मांगता है, प्रपोजल, उस प्रपोजल को हम तेकनिकल लेंगवेज में कहता है, resolution plan, क्या कहते हैं, resolution plan, तो बहुत सरी वजह से, तो एक मौका तो मिलना चीए बचने का बहुत सरे वजह से इंसल्वेंजी आ सकती है मार्केट कंडीशन बिजनस साइकल रॉंग फोल एक बहुत सरी चीजें हो सकती है it now company he crater के लिए दे देंगेитесь एंब इंप्लोई के लिए देंगे इतने इतने में company करीदने अरे सब लोग अपने अपने प्रपोजल दें हैं क्या देत आस्ट ऱपने प्रपोजल ठेंग आसे करलेते हैं वह प्रपोजल आउट ओफ पर्परेट इन्सॉल्वेंसी रिजोलुशन प्रोसेस मतलब दूबते हुए को तिनके का सहारा चाहिए वैसी CIRP वाली कंपनी को रिजोलुशन प्लैन का सहारा चाहिए अगर कोई कंपनी CIRP में है और अगर कोई क्ला की क्य ecc LB करेंगे इतनी सी बात होनिए mail ना तो बहुत असान यह सपता है देखो वह और वहां क्या करता है वह किकला से घयाओ कोई है जो इस company को बचाना चाहता है वो सबसे resolution plans invite करता है ठीक है सब के plans आते हैं अब सब के plans आते हैं तो accept किसने करना है यह बताओ COC ने पहले और उसके बाद में उसके बाद में किसने accept करना है एक्सेप करना है अगर दोनों ने accept कर लिया तो corporate data is out of corporate insolvency relation process लेकिन accept किसको करना पड़ेगा दोनों को किसको बहिए दोनों को accept करना पड़ेगा मैं बार बार example देता हूं रूची सोय का किसका देता हूं रूची सोय पतंजली की ने इसको पता है क्या कर लिया टेकोर कर लिया इसका नाम भी रग दिया पतंजली टॉट यह कंपनी थी कहां पर शीयाश यारपी में इसकी शेयर प्रैश यहां दिखनी रहा है है ह् का टारे नहीं रहे पुराना श्रस्टरा इसेवर दिखनी रहे 21 रुपय चलता सेट कित रुप है एक्टिस रुपए 2019 की बात करूं मैं 21 रुपए ता 2020 में भी इंफेक्ट 21 रुपए कितना था भईया एकिस अभी 15 जुलाई का भी का आ रहा है पुराना दिखा नहीं रहे है इसमें फहले दिखाता था 21 जुलाई बोलो कितना भाया 21 जुलाई यह 21 रुपय का चलता था जब यह CRP में थी पतंजली ने जैसे resolution plan दिया आपको दिखाता हूं पतंजली का resolution plan आप देखो पतंजली resolution plan ठीक है इसने गया दिया पतंजली ने resolution plan दिया 4,350 करोड का रूची स्वया को खरीदने के लिए ठीक है यह जो रूची स्वया resolution completed as Patanjali pays lender क्या लिखा हुआ है देखिए यह CNBC TV की न्यूज है article है देखिए रूची स्वया resolution completed as Patanjali pays lender यह कैसे होता है resolution plan से बूली काईसे होता है बहिए resolution plan देखिए क्या लिखा बाबा राम देख पतंजली आयरवेद has completed the final step of 4,350 करोड resolution plan to acquire debt-ridden edible oil firm रूची स्वया ठीक है बहिए तो यह जो है पतंजली जो है उसने एक resolution plan दिया था 4,350 करोड कर उत्तर रूपय में इसने रूची स्वया को खरीद लिया वहीं एक और बात बताओं आपको मैं तो सेम अभी कि अभी syntax की बात है syntax को reliance जैसे news आतिती खरीदने वाला syntax उपर फिर जैसे news आई reliance नहीं खरीदा है syntax नीचे कई लोग दूबें उसमें ठीक है मायं कित्ते लगे उसमें साथ सो रुपया साथ सो शेयर थे अमांट कितना गया आठ रुपया खरीदा था आठ जीरो हो गया ना वो लिक्विडेशन में चली गई कुछ नहीं मिला तो आठ सो इंटू साथ कर लो मेरा करनेत अच्छा नहीं है शपन सो ठीक है तो नव भाईया ध्यान देंगे इस कौन सी बड़ी बात है तेरे लिए हां गाँ जी तो भाईया ध्यान देना सारे सभी लोग ध्यान देना सारे बात ऐसी है दोस्तों कि अगर आजाए तो CIRP में जो कंपनी वो क्या हो जाएगी बच जाएगी और अगर नहीं आया तो लिक्विदिशन आ गया रिजॉल्यूशन प्लैन और अप्रूव हो गया तो बच जाएगी अधरवे सीधा काहा जाएगी लिक्विडिशन सीधा कूदेगी वो लिक्विडिशन बोलो सीधा किदर जाएगी लेक्विडिशन बोलो यस और नो सर कैसे कोश्चन आ सकते हैं क्या सकते हैं अब तक है तो आप देखो हमने चार पाट चीज पढ़ी है कौन कौन सी सिंपल सिंपल फिनांशल क्रेटर कैसे अपलाई करता है वो देखा इंट्रिशन प्रफेशनल का क्या काम होता है वो देखा सी ओसी क्या करते हैं कैसे बातने और आर पी ठीक है या सब नो अच्छा अब यहां तक क्लियर है पक्का अच्छा अब ध्यान देना ऑप्रेशनल क्रेटर ध्यान देना सारे ऑप्रेशनल क्रेटर कैसे अपलाई करेगा यह देख लो प्यार महबबत से ऑप्रेशनल क्रेटर कैसे अपलाई करेगा पक्का यहां तक क्लियर है एक बार वीजन उसके पाद में फिर यह वाला विवीजन फिर नहीं मैंने टिक है तो ध्यान देना सब लोगत है तो क्या करता है जल्दी बताव है अगर किसी फिनांशल क्रेदर को उसका पैसा निला क्या करता वो एंसेल्टी जाता है कितने का डिपॉल्ट होना चाहिए एक करोड किसी क्लास से भी लॉंग करते है तो उस क्लास के टैन परसेंट और हंड्रेड विचेवर इस लेस कहां जाएंगे एंसी एल्टी बोलो हाया ना वंडर्फुल अगर कोई रियल स्टेट अलॉट है तो उस प्र एंसेल्टी सोचने के टिन लेगा 14 अगर उसना सोच लिया मतब्स एप्लिकेशन कंप्लीट है डिफॉल्ट हुआ है इंट्रेंग रिजोलीशन क्वेशन कोई दिस्प्लिट निए तो क्या करेगा एक्सेट अधर्वाइस क्या करेगा रिजेट अगर सिफ एक्लीकेशन होता है गा सब्सके किते ही साथ एक सप्र कर लिए तो क्या मान लिए जाएगा Top कॉर्परेट इन्सोल्मेंजर रिज्युशन प्रॉसेस हैस बीन जाट एक बार सबकर लिए तो मान लिया जाएगा और इन्सोल्मेंसरेशन ह्षचें पielt tim कि बॉस्ट की अंदर कुंध को फरकर थेगे और सब्सक्राइब राऍा है सब्सक्राइश पर्बखले अपना सिजSoC अपनी पहले मिटिंग करते हैं 30 देस में और लह न कर्खलीं सब्सक्राइब को सब्सक्राइब रिता हैं या तो यह नहीं करता है तो यतने वी डिसीजन लेते हो 51% से लेते हैं आचा रिजूलुशन प्रूफेशनल सबसे प्लांस बंगाता है जिसे हम कहता है रिजूलुशन प्लाइन अगर किसी का प्लान अच्छा लगा भाई कि हां जी जो और प्रप्रेटर है बच सकती है तो सब प्लान बेचते हैं सब कब किसी का प्लान अच्छा लगए तो सी ऐसे एक्सेब करेगा सिसी किराओ एजुए डी अथोरिटीच एकसेप करेगा दोनों एक्सेप recycle कले तो इन्स खोड को अव्ट इन्सल्वेंसिया इंदि सेख्ष रिंड़ सकते लिक्वत उसे कि रास्ते इत कैसे वो बहुँ प्रमोटर माने विजय मालया नीर्व मोधी जैसे लोग यह लोग खुद की उनितो पचाने पाई आपने नहीं किया है कि अब्स के टुने अपने ले के जाना है ना जी ना भई डिपोटिंग प्राइब लाइन चुका है वह बीद है सोबधिन आजएगा उसमें से लिए कि अगर अन फोर्थ डेही सोच लिया कि देख लिया कोई डिपोलट नहीं है फोट डेसे 7 डिस लेंगे फिर ऐसे केसमें येस बिटा ऐसे के से फोट डेसे 7 डिस लेंगे चलिए जी वेंड़ फुल बेटा ओनलाइन ऑफ लान सभी को समझ रहा है ना पका ना यह घो रहा है ना चलो भाई अब आते हैं पिचर को आके बढ़ते हैं बटाएं पिंसर को अभ क्रेशनल क्रेइटर कैसे हैं इस्टिश क्रेशाम गर्ते यह वारी आपने मेरे कंपनी को में अब अब सुन भाई अब है कृशी है वह स्क्रीशन घीम आई त़ीयार हो के बेदेंडिया एंग है 40 km के दूरी है आप ही ध्यान देना सो बहुत है हमारा क्यों smarty अब ध्यान देना भाई जो देए चड्डियों का बिजनस करता है का बिजनस करता है चड्डियों का हवादार थेख है दानेदार अलग अलग प्रकार की जो है चड्टियाां भीशता है अ अब आफिए देन सारे अब होगा भाई जोए चड़ी करता है और ऑनलाइन में हमारे स्ट्वेंट है क्या ना में कोई लॉंदा दूड़ लड़की भी ब्जिनस करते पशची लगी अची लगी तो क्या है रोहन हमारी ओनलाइन क्लास में रोहन कोण है रोहन रोहन जो है एक लाग-ieso रुपे की चट्डी तो एक करोड़ है, एक करोड़ है न परावर न अब एक लाग चट्डी सब्लाई गया भाई को सवर financial critter औरो ओ सप्लाइ करते हो कंपने और क्म्रीड पैसे दीमने तो यह अर EL और रोहन वे बताए है रोहन Batt goriz रॉहन वाई को यह यह ऑप राइश्णल में क्या करेगा इसके ए हिलाफ करने के लिए हमने एक नहीं करना है कि टीकर बैंकिंग क्या करती है जली फिनांशल साठीफ करते है वह तो process में देख ली अब operational क्रेटर क्या करेगा है let's have a look people सबसे पहले operational TRAINोट प्रेंट नोटिस देगा क्या दिगा बças द एक नोटिस दे ngay फैसा क्या दे. अगर default हुआ है सबसे पहले demand notice देगा पैसा दे मुझे नहीं पता तो operational crater जो है कहां गया चर्चा operational crater सबसे पहले देगा demand notice corporate debtor को किसको बेटे सबसे पहले वो demand notice देगा corporate debtor को बूलेगा पैसा दे corporate debtor को 10 दिन का समय मिलता है reply करनेगा दस दिन का समय का मिलता है reply करनेक अब reply में आप 2 चीजे कर सकते हो reply में दो शीजे कर सकते हो या तो बोलो के भैया डिच मेया बंक न चल सबन्सक्स तू चलने कळ चलने कर साले यह बोलेगा को उसको इसको रहत पैसे बन्ते निया कहां या तो कोट चलो या तो आर्बीट्रेटर चलो या तो आर्बीट्रेटर चलो या तो सिविल कोट चलो कोई डिस्प्यूटेज बात पर आतो आर्बीट्रेटर चलो इतने पैसे नहीं बनते है भाही तेरे फाल तुम्हें बन बोलतु मेरे को या तो यह बोलेगा कि चल देख म मैंने पहे को पैसा दे दिया पेमेंट डन पेमेंट पेमेंट डन कर देगा दस दिन के अंदर प्रूफ देगा प्रूफ का देगा या तो चेक का या तो इलेक्ट्रनिक था तू हां इलेक्ट्रोंिक था तो screenshot देगा है जो भी whatever हां या न तो proof देगा क्या देगा वेटे Tू भईया reply में दो चीज हो सकती याँ तो पूलेगा इस पात पर dispute है भईया ते는 पैसे नहीं बनते हैं याद तो भईया प्रूप देगा चेक काया बोलो हाया ना चलो तो यह बात सम्जो ऑपरेशनल क्रेटर सबसे फ़्यांद नोटिस देगा को farebrail को to a that doesn't get to reply देगा कि आफ एस बात में डिस्पूट चल रहा है ओचे कहे इसवाद में डिस्पूट चल्राए और संसवाथ पैसे मांगने के दा चल कोट यारभी डिटर या तो बोल देगा पेमेंट डन देखो लो भाई या बात ऐसी है कि बाई चल पूप देगा हो और पूप में क्या देगा या तो चेक या क्राइन टरांसफर दो उसका इंडिंशर डना अग्डम एक दम अराम से चल रहा है अपनस ऐसे जचाहिए नहीं एकुछाक तो जो शलाजिकाए डेनफ, अबिख देयते हुआ, अभी धियान से अब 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 अबशल उसको कोई salary मेड और रिप्लाइ की रिप्लाइमेड, कोईध रिप्लाइमेड, कोई रिप्लाइमेड राईमेड, कोई रिप्ला नहीं आया, ठीक है? no reply made. कोई reply नहीं आई, 10 दिन के अंदर. 10 दिन के अंदर कोई reply नहीं आई, तो सीधा operationalälletर मूठा के कहा जाएगा? exaggerating authority. सीधा मूठा के निकल लेगा, ettedicating authority, सीधा वो लेगा, चलो सीधा, अब चलो तुम्हारी बारी आ गई बेटा, तोमारी बेंड बायने की बारे आगी सीधा जाएगा वह एड्यूटीण देखने वाली बात है पहले लेकर जाएगा एफडवित लेकर जाएगा कि भाइया एफडवित लेकर जाएगा कि मुझे कोई कोई notice नहीं मिली corporate debtor से dispute के regarding मुझे कोई notice नहीं मिली corporate debtor से किसी dispute के regarding पहले तो एफटवेट लेगे जाएगा बोलो हाई या ना आचा wonderful ठीक है आए ना जी क्या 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 हां बता रहा हूं ना मिटा ठीक है दूसरा ध्यान देना डिमांड नोटिस उसने दिया था उसकी कॉपी लेकर जाएगा क्या लेकर जाएगा जो डिमांड नोटिस दिया था उसकी कॉपी थिका मैंने कंपनी को डिमांड नोटिस दिया था उसकी कॉपी एफटवेट की में को कंपनी से कोई reply नहीं आया किस चीज़ का कि default का बहुत बढ़िया तीसरा financial institution मतलब banks के bank का एक certificate लेके जाएगा कि भाईया मेरे को कोई पैसा नहीं हुआ है कोई payment नहीं हुआ है कोई payment नहीं हुआ है और सारे जो भी records है वो लेकर चार चीज लेकर जाएगा वो लो एफएड डेविट की मुझे कोई reply नहीं आया एफटेविट की नो रिपलाई रिसीवड रॉम कॉर्परेट डेटर रिगार्डेंग रिगार्डिंग डिस्प्यूट ठेक है रिगार्डिंग वाट डिस्प्यूट तीसरी चीज क्या लेकर जाएगा तीसरी चीज लेके जाएगा records इसकी किसके financial institution की no payment received no payment received ठीक है और चौती चीज लेके जाएगा अच्छा यह record नहीं certificate स्वरी कि एस सर्टिफिकेट है certificate लेके जाएगा financial financial institution का certificate लेके जाएगा financial institution का कि no payment received और चौथी चीज लेके जाएगा सारे और records बस that's it, चार चीज लेके जाएगा पहले तो demand notice की copy की देखो भईया मैंने company को demand notice दिया था कि भईया पैसा दे, दूसरी चीज एफटेविट company से कोई reply नहीं आए dispute के रिगाडिंग certificate की देखो भई फिनांशल इंस्टूडिशन लेखो मेरे बैंक का certificate देख लो कोई में को पैसा नहीं और चौती चीज सारे records चार चीज लेके जाएगा वालो कौन सी चार चीज copy of demand notice, affidavit की मुझे कोई reply corporate debtor से आया नहीं है किस अगर सब चीज बराबर रही तो क्या हो शुरू हो जाएगा corporate insolvency resolution process अचा उसके बाद भी सारी process सेम होती है IRP आता है सब होता है ठीक है process वहाँ से फिर बाकी क्या है सेम है कोई दिक्कत वाली बात है ना बध की प्रोसेस क्या है से बाद की process पूरी से में दोस्त वात की process पूरी पूरी समा बाद की process में BERMY दिक्कत वाली बाथ है कोई आपती भीपत्ति नहीं है पहले कहीं याद जल्दी इस operations creator क्या सबसे पहले बताव है बोले क्या देगा क्या तो इस सबसे पहले डघा से माथों मैंने डाया गूष मैं बताएगा है कि देखू मैंने कंपादी दिस्प्यूट तो भया वह बोलेगा देखो यह इस बात पर डिस्प्यूट चल रही है शबर रही है तो यह बोल सकते हैं दूसरा क्या कर सकती कम्पनीं का यह आपाओ यादरत्चन यहाивает सकती ह WAT помसकोर्ड water नहीं कोई डिसूड के अंदर के रिगार्डिंग सर्टिफिकेट कि भईया फिनांशल इंसरीटिटिशन याने बेंक का कि मुझे कोई पैसा रिशीव नहीं हुआ है और चौथा चाहता रिकॉर्ड जितने भी यह सारी चीज लेकर जायेगा और रिकॉर्ड इस चीज का कि मुझे कोई पेमेंट नहीं आया यह जो है तो अब कोई पैसा नहीं आया है इस बात के रिकॉड होते हैं और पिर सभी आ तो किया करेंटाबुकिए जैसे वेचिक से अगर ओप्रेशुन चया तो प्रस्वेश्न वैसे तो नाम लेके जाया तो अख्या है नहीं लेके घ्र होगा अगर या फिनांशऑ milk और प्राविश्न चया थो दो तो क्या होगा रिजेक्ट हो जाएगा हाँ एजुटेटिंग अथर्टी अपॉइंट करके देती है दस दिन के अंदर बोर्ड को बोलती है मेरा नाम रिकमेंड कर दो दस दिन के अंदर बताब ऐसे केस में क्या होता कर आप इंटरिम रिजूलुशन प्रफेशनल का नाम लेक लेके नहीं जाते हाँ चलो ठीक है ओके मैं लेक्टर में करता हूं फिर हाँ ध्यान देना सबी लोग ठीक है तो ध्यान देना बेटे अगर से आप इंटरिम रिजूलुशन प्रफेशनल का नाम लेके नहीं जाते तो ऐसे किस में क्या होता है एजुटिटिंग अथर्टी जो है बोलो कौन है एजरे टीटिंग अथर्टी अबर्ट या निनो ऊंपार्श्ची लंग बैश्मष्य वर्ऌ से quality अ Panda को बेन रोंतिगेन Правेकों अदेन दिनके नंदर दस बोट दो को आउनल किसका इंट्रेम रिजूलूशन प्रोफेश्शनल का फिर से बमुली का लाइन वालों क्लीर है यहां तक जल्दी बताईए ओन लाइन वालों जितने घर पे बैटके देख रहे हैं बोथ विल भी देरफ सी ओसी बोथ एस गिवन मनी और गुड्स कोई कह रहा है अगर पैसा और गुड्स दोनों दिये थे तो आप किसमें आओगे फिनांशल में जा सकते हो आप सर पहले ही पेवेंट कर दिया अब करेगी 10 दिन में फिर देगी प्रूफ नहीं दस दिन के अंदर भी करके प्रूफ दे सकते हो अंकित सर पहले ही हाँ बेटा बताया ना मैंने यस ओनलाइन वालों कलीर है सर मैं हिंदी मीडियम से हूं आंसर राइटिंग कैसे करूं थोड़ा सफिर आपको लर्न करना पड़ेगा रट्टा मानना पड़ेगा थोड़ा आपको ठीक है पेटे सर मैंने एस बीसी और जीए जिल में वरिफिकेशन करवाया है उसका रिजल कब तक आता है टाइम लगत बेटा सर अभी तो फ्यूचर ग्रूप भी सी आयारपी में है ना येस चलिए अब ध्यान देंगे आ जाओ बेटे हाहा येस अफिद्ज यहां तक की बात छुम औरसोराना येस है सकती है सब्फ़ेसं का नै चाहाहां के भिड़ृय Reeseर सदीना क्ब्रियेख कंपणी और फ्युम् давно कॉर्थ्व थ्यान देने हैं मु까 ठीक है सुनो सुनो मेरी बात सुनो ठीक है वे हलो सुनो ना जान से कंपनी कह रही है कि मैं खुद जाना चाहती हूं किसके लिए CIRP company कह रही है मेरे assets का मैं liability जादा है क्या creator जाएंगे क्या creator जाएंगे मैं खुद जाती हूं कई बार ऐसा होता है अपनी गलती है खुद बताने चले जाते हैं होता ना कई बार दूसरे बता हैं उससे पहले हम ही बता जाते हैं जाज पड़ेगी तो पड़ेगी देखी जाएगी जो होगा अरे आया ना होता ना कई बार यह से तो भाईया company क्या कर रही है जल्दी बताओ company क्या कर रही है जल्दी बताओ खुद जा रही है क्या बोल रही है company कि खुद जाके बोल रही है भाईया मेरे को कर दो क्या CRP में ले जालो जो आएगा बचाने वाला तब देखी जाएगी अभी तो मेरे को CRP में ले जालो तो corporate debtor क्या खुद जा सकता है answer is yes, आइए देखते हैं किस तरीके से जाएगा let's have a look people corporate debtor खुद कैसे जाएगा आइए देखते हैं so corporate debtor याने company खुद जा सकती है पहली बात तो यह answer is yes, तो पहले तो याद रखना special resolution pass करना पड़ता है बुली क्या pass करना पड़ता है याद रखना corporate debtor को अगर application खुद लेके जाना है corporate debtor itself जाना चाहता है लोग क्या लेके जाना पड़ेगा application किस बात की application application किस बात की application कि मुझे CRP में जाना है जब corporate debtor ने देपल्ड किया खुद जा सकताแपqlication लेके मुझे CRP में जाना है पहली चीज लेके जाएगा बिटा धन रखना books of account okayуют रहें का बुलिए बुक्स अप्व अकाउट बुलोगिया सौर नो चलो ओके आजाओ सरी यह बैंक भी सी एर पी में आती है ना आ सकते सबास कंपनी सारी प्रकर किया सकती बैंक इस अल्सों कंपनी ना चलिए कोई लग्राइबे टेक्स मैसेज भी जो है मेरे को कहता है सिर्व अब यह रिकॉड़ेट लेक्चर चला रहे हो ना आशी अधाय को अधाया नहीं है रहा है हाँ हाँ ठीक ठीक है अख चलेगा पक्का पक्का आप अब ही गर देता हुर तो मैसेज बच्चा मेसेज करता साव्रेक चल रहा है ना आपका लेक्चर आपका रिकार्ड चल रहा है अचली जब कमेंट ना पड़ा तो बच्छों को लगता है सार उल्लू बना रहे हैं सर ने क्या किया है कि लेक्चर लगा दिया है और चले गए अचा सुनों मेरी बात आज जितने भी लोग पीटर्स जिनका नहीं नहीं कल पाई किसी करण बश्च जिनको में लेक्चर से यूदि के कैड में के बहुत ही नॉमिनल प्राइज में ओनलाइन वालों के लिए खासकर कम अच्छी कॉलिटी के लेक्चर कहीं भी पूरे इंडिया में मिल सकते हैं ठीक है जी तो एक ग्रुप है जो 7000 प्लस GST और बोद ग्रुप जो है वो 11000 प्लस GST इसकी वेलेडिटी रहेगी December 22 तक जिनको वेलेडिटी चीए जून 23 तक तो उनके लिए 15000 प्लस GST है ठीक है तो रट गया पूरा है ना जी अभी ध्यान देना वेटे सो बात ऐसी है कि जिनका भी सई से नहीं हो था कंसे क्लारिटी नहीं है तो में सबसे में लेक्चर देखना हमेशा फायदे मंद रहता है ठीक है कई लोग क्या करते हैं कि सिर्फ और सिर्फ मैरातों रिवीजन के भर सब्सक्राइब करने के उन्हीं के लिए खासकरी ओफर लाया गया है कि आप लोग में क्लासेस ले पाएं है ना इंडेप्ट नॉलिज ले पाएं चीजों का इसलिए यह चीज है चलिए सर इन लोगों कैसे पता कि रिकॉर्डेट चल रहे है अब देखो ना सर हमने सब्सक्राइब करने वेरी गुट कॉंगरेक्टुलीशिंस बेटा हो जाएगा क्लियर चलिए आ जाओ सर मैं फर्स्टाइम पढ़ रही हूं सब क्लियर है थैंक यू सो मच बॉत बढ़िया चलिए आ जाएगे और एवरीवन नाओ प्लीस कम बेटा मैंने बताया ना एस Dogs पशाघकर खुड जाना चाहता है तो कैसे जाएगा जल्दी बताउ कॉरपरेत खुड जाना चाहता है तो सबसे पहले क्高ट के जा एक है किस बात की किस बात की आब प्लीकेशन लेके जाएगा वह भया याद रखने एप्लीकेशन ले records जाएगा किस बात की कि मेरे को जाना है CRP में default हुआ है अच्छा तीन चीज लेकर जाएगा एक तो books of account दूसरा एक resolution interim resolution professional का नाम और एक special resolution पास हुआ उसकी copy बोलो yes or no तो क्या corporate debtor खुद जा सकता है पहले तो यह बताओ corporate debtor क्या agitating authority जा सकता है for initiating c.i.rp answer is yes क्या लेकर जाएगा application लेकर जाएगा ठीक है books of accounts लेकर जाएगा क्या लेकर जाएगा books of account लेकर जाएगा interim resolution professional का नाम लेकर जाएगा और special resolution की copy yes or no बहुत easy बहुत असान है आपको यह जब भी CRP आएगा interim resolution का नाम लेकर जाएगा और special resolution की copy professional आएगा यह जाएगा चलिए wonderful people sir class दिखाऊ ना अब बहुत ना इदर class दिखाऊ ना तेरी वाली को देखना होगा तरको आजाओ तो याँ रखना corporate debtor एट्रेटिक अन्वार्टी जाएगा यह जब भी CRP शुरू कराने चार चीज़े लेकर जाएगा बुली क्या-क्या एप्लिकेशन बुक्साफ अपकाउंट interim resolution professional का नाम special resolution की copy is that clear people are you sure people wonderful people here we move on people चलिए next step यहां तक की बात है आपने बहुत प्यार मॉबबत से देख ली तो आपने अभी रख पढ़िया तरीके से सीखा कि financial creator कैसे जाता है operational creator कैसे जाता है corporate debtor खुद भी जा सकता है interim resolution professional का क्या काम होता है COC क्या करते हैं आरपी आ करते हैं अब इसको बात को आगे बढ़ाते हैं ध्यान देना सभी लोग दोस्तों time limit for CIRP super favorite question of ICSI super favorite question of ICSI time limit for CIRP कियार कितने time में CIRP खतम हो जाना चाहिए कितने time में CIRP जो है वो खतम हो जाना चाहिए तो आईए देखने हैं भाईया कितने time में CIRP खतम हो जाना चाहिए क्या लगते हैं आपको 180 days 180 days are you sure are you very sure चलिए तो चलो wonderful चलिए ओके देखने हैं तो भाईया याद रखना सभी लोग दोस्तों यह जो पूरा process है यह खतम हो जाना चाहिए 180 days में 180 days में यह पूरा process है 180 days में complete हो जाना चाहिए याद रखेगा बात को 180 days में पूरा complete हो जाना चाहिए सभी लोग इस बात को याद रखना ठीक है जी कितने दिन में बोलिए 180 days सभी लोग याद रखना कि जो पूरी process है timeline 180 days में complete पूरा CRP 180 days में complete हो जाना चाहिए लेकिन अगर 180 days में नहीं हो पा रहा है तो क्या करें वैसे तो 180 days में हो जाना चाहिए यह तो आपने देखा लेकिन अगर नहीं हो पा रहा है तो COC 66% से Approval देंगे कि हम extension चाहिए extension लेने जाएगा RP कहां जाएगा Agitating Authority ऐसे case में जो extension मिलेगा 90 days ऐसे case में याद रखना extension मिलेगा 90 days सभी लोग समझे बात को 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 पूरी process 180 days में complete हो जानी चाहिए पूरी process कितन में 180 days में complete हो जानी चाहिए COC 66% के Approval से बोल सकते RP को कि जा और time लेकिया जा और time लेकिया NCLT और time कितने दिन का देगी 90 days 180 plus 90 कितना होता है 270 270 लेकिन लेकिन section 12 section 12 insolvency bankruptcy board का code का कहता है insolvency bankruptcy code का section 12 कहता है कि पूरी process 330 days में complete हो ही जानी चाहिए पूरी process 330 days में complete हो ही जानी चाहिए यह section 12 में लिखा है section 12 कहां पर लिखा है section 12 पहले तो क्या लिखा है कि पूरी process कप complete हो जानी चाहिए 180 days फिर बोला extension कितना मिल सकता है 90 days फिर बोला है पूरी process complete हो जानी चाहिए 330 days अब इसमें कुछ तो जोल है जोल देखो क्या है section 12 पढ़ो आप section 12 क्या कहता है 180 days में पूरी process complete हो जानी चाहिए हमने माना फिर कहता है coc 66% से approval देंगे resolution professional nclt जा सकता extension मांगने और 90 days का nclt extension दे सकती हमने माना फिर कहते हैं कि पूरी process complete हो जानी चाहिए 330 days में मतलब क्या हो रहा है पहले बोला 180 days में complete करो फिर बोला 90 days का extension ले सकते हो फिर बोला पूरी process complete हो जानी चाहिए 330 days में इसका यह मतलब है कि एक और बार extension मिल सकता है 60 days का यह लिखा नहीं है लेकिन यह क्या है क्या है यह implied है यह लिखा नहीं आप भी exam में नहीं लिखोगे लेकिन पढ़ो section 12 को तो समझ में आ रहा है section 12 पढ़िए section 12 कहां रहे इसकी मा की जवाँ यह section 12 में आता है क्या लिखा है कि पूरी process complete होनी चाहिए 180 days में फिर कहता है 66% से आपने approval लिया तो resolution professional जा सकता है 90 days का extension मिलेगा 90 days पूरी process complete जानी चाहिए से यह समझ में आता है 60 days implied है आपको time limit आपको लिखने आया exam में timeline बताओ तो आप 180 days लिखना फिर COC अब 66% अप्रूव कर सकते है आरपी जाएगा extension लेने ठीक है तो 90 days का extension मिल सकता है लेकिन पूरी process complete होनी चाहिए 330 days में पूरी process complete होनी चाहिए 330 days में Is that easy? Yes sir! Are you sure? Yes sir! Wonderful people so timeline याद रहेगी 180 days में पूरा CRP complete होनी चाहिए COC 66% से extension मांग सकते है और जाएगा resolution professional extension लेने 90 days का मेलेगा पूरी process complete होनी चाहिए 330 days Is that clear? Yes sir! यार wonderful next आपता है जो पढ़ना है important है suspension of CRP बोले क्या है बेटा ये भी पूछा गया था तीन नंबर के लिए last to last time suspension of CRP किसी टाइम पूछा था ध्यान निया मेरेको आ जाओ चलिए आईए भाई sir मस्त याद हो रहा है thank you आज के मेराथॉन के लिए ऐसा चलिए आईए भाई suspension of CRP suspension of initiation of CRP क्या बेटा? suspension of initiation of CIRP नो ध्यान देना सभी लोग suspension of initiation of CRP क्या कहता है? सभी लोग प्यार महबबत से समझना इस बात को COVID का समय सबसे ख़दरनाक समय था लिए इन कईयों के लिए रंगीन समय भी बन गया जिनकी नई नई साधी हुई थी क्यो भाई? जिनकी नई नई साधी हुई थी तो और क्या? कोरोना में बढ़िया सुबह शाम सुबह शाम एक ही काम क्या? वीवी के साथ? खेलो, खूदो एश करो है की नहीं भाई? मेरी साधी के बाद एक lockdown लग जाए तो अच्छा है गया भाई? अब नहीं लगना चीए गया? चालो ठीक है अच्छा भी ध्यान देना तुमने फीस भरी है जून तक की ऐसा? जून तक की अच्छा अच्छा सेकेंड ग्रूप की अच्छा अच्छा हान जी बुलिए क्या बल रहा है बड़े खर्चे बचाने के लिए छोटे खर्चे कर लेने चीए ऐसा चली आजए अभी ध्यान देना अभी सुनो मेरी बात ध्यान से ठीक है? अभी सुनो ध्यान दे सुनो अभी ध्यान देना इसके परिवार वालों ने कर ले ना चीए था अभी अभी क्या आ रहा है उस टाइम पर लोगडॉम नहीं था अच्छ चली आजए अभी ध्यान देना आज़ाओ सुनिए सुनिए कोरोना का समें आया हैं आपर बच्चे नहीं रहे हैं और अफ़ बंदे की वानने पीजक से ऐस всегда सब बिस्टे सी याद रखना पेटें ठीक हैं जितने बिजनस सब के विजनस की वाड लग गई मैं तो seriously वाट लग गए अब ऐसे case में वो creditors को पैसा दे नहीं पा रहे है creditors को पैसा दे नहीं पा रहे है तो सरकार ने बोली अरे यार तो गड़बड हो जाएगी, इस creator को पैसा मिलेगा नहीं तो लगे हाथ आएंगे NCLT, CRP, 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 CRP सरकार ने बोली 25 मार्च 2020 से 25 मार्च 2020 से जितने भी डिफॉल्ट होता है 25 मार्च 2020 को जितने भी लोग को पैसा लेना था गर उनको पैसा उस थारीक को नहीं मिलता उसके बाद 6 मैने तक तो वो CRP शुरू नहीं कर सकता creditors को पैसा बिल्कुल चुप पैसा पैसा कर रहा है ना अभी भी पैसा पैसा कर रहे हो जान जारी लोग होगी वो एकदम चुप 25 मार्च 2020 से 6 मैने तक जितने भी डिफॉल्ट हुआ है मांगना ही मत पैसा बिल्कुल भी वो दे दे चुप चार तो ठीक है अगर इस NCLT तो आना ही मत यह तो पल्टा देंगे और पल्टा के निकाल देंगे महां से ठीक है स्याफ साफ बोला कि भाईया 25 मार्च 2020 से 6 मैने तक कितने मैने तक 6 मैने जितने ही भी डिफॉल्ट हुआ है आना ही मत आना ही मत NCLT बोला हम इसको पिरेड बढ़ा के एक साल भी गर सकते हैं जो बढ़ा के एक साल किया पहले तीन मैने बढ़ा है फिर और तीन मैने बढ़ा है तो 25 मार्च 2020 से 25 मार्च 2021 तक यह पूरा काम का चला 25 मार्च 2020 से लिए 25 मार्च 2021 तक जितने फोलने डिपॉल्ट हुआ है सब को बोला गया कि सब किया चियाएरे पी शुरू नहीं हो सकता क्या नहीं हो सकता évidemment सब क्या पाचीस मार्च 2020 से फिर से बूली गया 25 मार्च 2020 से 25 मार्च 2021 तक क्या हुए जितने भी क्या हुए जितने भी डिफॉल्ट हुए भाईया जितने भी डिफॉल्ट हुए उसके गें CRP शुरू नहीं हो सकता है क्यों आया था कोवेड नाइंटीन पेंडामिक के कारण ही आया था धन्दों की वाट लग गई थी बिजनसेस की वाट लग गई थी बिजनस इंपक्ट हुए थे डिफॉल्ट हुए आय सिर्फार रस शी हैं साम्राश नहीं नहीं से उस समय इससे पैसे होते ना ब्रगश्याहन चाहिए तो यंस ले लेना चाहिए चिलगता फैक्वोग Всемट बाइस निकल लाति है तक आउंगी मैं मार्केट मैं इन्वेस्ट करो अजय सुनिया ध्यान से तो ध्यान देना suspension of initiation of CRP भया याद रखना सभी लोग 25 मार्थ 2020 से लेके 25 मार्थ 2021 तक जितने डिफॉल्ट हुए उनके अगें CRP शुरू नहीं हो सकता याद रखना उनके अगें CRP शुरू हो नहीं हो सकता किसने बोला ये किसने बोला ये तो ऑविस सी बात है ये amendment ordinance आया था 2020 में एक amendment ordinance आया था उसमें ये बाट डाली गई ठीक है एक amendment ordinance आया था 2020 उसमें ये बात जो है वो डाली कई बोलो yes or no हां या ना ठीक है जी इसी है जी चलिए वह wonderful जी नेक्स्ट मोरा टोरियम मुलिए नेक्स का है मोरा टोरियम आया भाईया मोरा टोरियम पूछना भी मत पूछना भी मत आजा और आ यह सी अएर पी का पूरा अध्याइक हखांगा उसके बाद C.I.P. पूरी अध्याइय के बाद में फिर ब्रेक दूंगा एक छोटा सा फिर उसके बाद शुरू से न्जॉऑ करना यहां तो यार मैं तो नहीं हूँ अफिश्ट है कि विभान ये ऐचा मोराटोरियम भूली क्या मोरा टोरियम क्या है है Moratorium क्या है Moratorium का मतलब होता है temporary prohibition वो लिंह क्या होता विटा Temporary prohibition लेकर समझो एक बार आपकी girlfriend बन गई तो girlfriend क्या वो लेगी अब किसी लड़की को देखना मर किसी लड़की को touch करना मर किसी ने अच्छी डाली तो उसकी पिक पे क्योट लाइक करना कमेंट करते हैं ना कभी देख ली उसने तुम्हारा कमेंट वाट आईडी पासफ़र्ट मांगी कभी कभी आईडी पासफ़र्ट मांगा है सामने वाले ने मांगा है कि नहीं मांगा है मांगा है क्या दिया नहीं पर ऐसा देदेने का देदेने का है चेक कोई नी करता सिद देखते सब उस्के लोग करते भी होंगे जैक क्या बता अजैनी वे अभी ध्यान देना तरklär taking कि इसको पास बहते हैं भर दूसरे कंप रफॉन चक्क करने बता हो अजैने ना Heidi लंद पेचलाने की ना法 चुंट ऐसेren यो करने की 지खाँ भूरे को असे हैं जिर्स पॉट ने उसके पास, अब है सग्गी मतलब कजिन बोला मैंने, सग्गी कजिन, चली आये, वो रहा, सग्गी कजिन बोला मैंने, सई में आयो यह जैन मजक लगता है तुमारे, अब बाद में तिखाऊंगा मिस पर आये, टेम्पररी प्रोहिबिशन, बुली क्या, टेम्पररी कंपनी कोई केस नहीं कर सकती, कंपनी पर जित्ते pending case थे, या corporate debtor पर जित्ते case हुए थे, वो continue नहीं हो सकते, किसी court ने या किसी tribunal ने, या किसी arbitrator ने कोई judgment decree order दिया था, उसका execution नहीं हो सकता, क्याने का मतलब यह है, एक बार CRP शुरू हो गया, नहीं, corporate data किस भी case कर सकता है, corporate data पर pay case नहीं हो सकता, pending suit continue नहीं हो सकते हैं, किसी court या arbitrator ने कोई decree order judgment दिया था, उसका execution नहीं हो सकता, सब पर रोक लग जाएगी, एक बार CRP शुरू हो गया, सब पर रोक लग जाएगी, जो जैसा था, वहीं रुख जाओ, जो जैसा था, वहीं रुख जाओ, बस अब जैसा था, वहीं रुख जाओ, अब हम देखेंगे किसका क्या करना है, जैसा था, वहीं के वहीं, substop, statue, कैसा लग जाएगा, बच्मने खेलो ना, statue, statue लग जाएगा, एक बार CRP शुरू हो गया, तो ना corporate data किसी भी case कर सकता है, ना pending case continue हो सकते हैं, ना corporate data के case हो सकता है, नहीं किसी court का order decree judgment execute हो सकता है, बच्बाग कोई order decree judgment आगया था, बस उसको अभी implement करना था, वह भी नहीं हो सकता, अच्छा, corporate data को right title या interest, को right title या interest, किसी भी प्रकार का right title रेखकाद करें ना की मतलब किनी रख सकती है elle Nate मतलब एंगर मनी मतलब गईरवी रख सकते elleidet मतलब कहीं उसको मतलब किसी भी तरीके से खतम नहीं कर सकते dispose मतलब भी again खतम करना होता है घं़ो जैसा था वैसा रहने दो तीसरा foreclosure नहीं हो सकता company के पास कोई चीज गरवी ह闔डी थी कमपनी उसको अपने नाम नहीं कर सकती, कमपनी के पास कोई चीज घिरवी की पड़ी थी, कमपनी उसको अपने नाम नहीं कर सकती, जो जैसा था वैसे रेंदो, आशा कमपनी के पास कोई प्रॉपेटी थी, उसका ओनर कोई और है, वो कमपनी से रिकवर नहीं कर सकता, पर टेंपर रिली पर्मानेंटली नहीं टेंपर रएली रोक लग जाएगी इन्सीडिष्यों ओलसुट गरतल। कर टेमपर देटर केस नहीं कर सकता। फोर्क्लोजर करना से ती गिर्वी का समान अपने नाम रखना करना चाहती है उसके पास गिर्वी था अपने नाम पर उसको रखना करना चाहती है कर सकती है नहीं कोई और ओनार है कोई और लेसर है वो रीकवर करना चाहता है कॉर्पेट डेटर से प्रॉपटी कर सकता है नो स कि क्या लग जाएगी रोक इसे कहते है more atoryum मूली कहते हैं से more atoryum this is known as more atoryum सिर्फ एक ही चीज और सकती है essential supply of goods and service पानी बिजली यह सब supply हो सकता है as essential goods and service का supply हो सकता है भस यह more atoryum period आख के दोरान सिर्फ essential goods and service का supply हो सकता है सिर्फ और शिर्फ याद रखना एंसेंचेल गुड्जें उसकता है इसबात को भेजे में डाल алो कि सििर्फ औरशेंचेल गुड्जेंक शर्विस का सप्लई वसकता है इसवात को याद रखना यह कब तक चलता है sir moratorium जब तक कॉर्वडेटर है out of CRP नहीं होता यह जब ता are our liquidation quarter नहीं आता जब तक liquidation quarter नहीं आता यह जब तक CRP पी कंप्लीट दोगा दोई किसे स्में ना तो लिए सिन गौर्ड आजाएगा यहां तो सी ओ रिजोलीशन नप्रूव जायागा एक बढ़ी रिजो लीशन प्रूव गया तो ऑफ दीर इस आउट आर अफ परेट इंसॉल मेंची रिजोलीशन प्रसेस वोया ना मोर्रा टूरियम उम्ज़ाग गया क्या है मोरा टूरियम मतल अपना बोलिये, temporary prohibition, बेटा, online बात मत करूँ न, people, please, न, people, है न, people, पुरुची का कहती है, sir, because of your revision classes, I was able to get exemption, देखो, आजा बेटा, अभी आजा, ध्यान से, प्यार से, इत्मिनान से, moratorium क्या कहता है, एक बार क्या शुरू होगया, बेटे, से, CIRP, एक बार CIRP शुरू हो गया, तो उसके बाद में moratorium लग जाएगा, moratorium में क्या होगा, temporary prohibition होगा, company किसी पे case, नहीं कर सकती, corporator पे case, नहीं हो सकता, ठीक है, कोई भी, भईया, याज रखना, क्या, किसी प्रकार का, order, decree, judgment, execute, नहीं हो सकता, company को, right, trade, interest, transfer करना चाहती है, एंकमबर, alienate, dispose करना चाहती है, नहीं कर सकती, foreclosure, what do you mean by foreclosure, कोई गिर्वी का समान company के नाम था, company उसको अपने नाम करना चाहती है, नहीं कर सकती, कमणी के बास कोई property थी, उसका owner या lesser कोई और है, उसका owner या lesser कोई और है, क्या कर सकती है, याज रखना, company उसे recover नहीं कर सकती, बादब कोई और उसे recover नहीं कर सकता, ठीक है, कोई और उसे recover नहीं कर सकता, से वे की चीज हो सकती, वो क्या है, supply of essential goods and service, वो क्या, supply of what, essential goods and service, is that easy, वीबो, इस पर questions कैसे आते है, short note, मोरा टरियम पर short note, timeline पर short note, suspension of CRP short note, interim resolution professional पर short note, financial creditor कैसे apply करेगा, direct question, operational creditor कैसे apply करेगा, direct question, corporate debtor कैसे apply करेगा, direct question, इतनी चीज़े हमने पढ़िया है, पार्ट पार्ट में ही पूछा जाता है, जैसे मैंने पार्ट पार्ट में करवाया है, बलो yes or no, हाँ या ना, यहां तक अच्छे समझाया, पक्की बात है, खाओ मेरी कसम, मैं मेरी मने हैं, मेरी मत खाओ भाई, प्रियान ची चीए आप मुझे और ignore करते जाओ, हाँ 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 मैं किसी के डाउट नहीं देख रहा हूँ अभी अभी आप पड़ते जाओ पहले बस ठीक है, पक्का के लिए रहे यहां तक कसम से क्या हो गया चलिए, ओके अब सुनो यह बात ध्यान से, यह जो CIRP है ना, इसकी कुछ टाइम लाइन से जो एड हुई है, पीटा त अपने वह वाट्सम भीजाता, अरे वो आपके इंड राइटिंग बहुत अच्छी है ना, अच्छा उसी के भेजे हैं फिर ठीक है, फिर ठीक है, फिर ठीक है, तक गुस्ता नहीं करते हैं बालक एक मेटो को आपकुछ रूल से जो एड हुए थे, ध्यान देना, सब में कुछ एडिशन से मैं साथ साथ में करवाते हुए चलूँगा, ध्यान देना सच्छे अरे नहीं आ रहे तो किसी और के नोट से, आपका नंबर क्या बेटा? एक मिनिट क्या? फाइन त्री? फाइव सिक्स? आ गया तेरी मिट्टी मैं मिल जावा गुल बढ़के मैं खिल जावा इतनी सी अरे नहीं ये वाले नहीं बोल रहा बिटा मैं, जो मैंने लिखवा के दियें हम चलो दिख गया, ओके आईए बेटे, बैट जो, बैट जो, प्यार महबबत से बैट जो, चली आईए बेटा, ये ओनलाइन वालों आपको मैं भिजवा दूँगा, ठीक है, नोट्स मैं आपको दिलवा दूँगा, लेक्चर के एंड में न, मैं इसके आपको गूगल ड् मैं भी दे दूँगा, ठीक है, और जो, रिकोर्डेट देकर हैं, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आज हो चाचा, चाचा, शुरू ना चाचा, एक मिनिट, बाबू, एक मिनिट, चली है बेटा, ये नेड हुआ है, ध्यान दो, नेड हुआ था, मतलब इन लोगों ने तो नया ही पड़ा है, जो अभी new batch है, जो पुराने है, जो पहले attempt दे चुके हैं, तो आप ध्यान देना, मैंने करवा चुके हैं वैसे ही है, बट फिर भी ध्यान देना, बेटा, ये जो resolution professional है, ये independent person होना चाहिए, कौन होना चाहिए, पैटा, ये जो resolution professional है, पहली चीज ही ह है, कि है independent person होना चाहिए, रिलेटेड पार्टी नहीं होना चाहिए, इस पर दो बार question पूछा हुआ है, एक corporate debtor है, उसके अगें CRP शुरू हुआ, financial creator, liquidator बनाना चाहते हैं, लिक्वेटर, लिक्वेटर कहते हैं, resolution professional बनाना चाहते हैं, ऐसे बंदे को, जो company का statutory auditor है, बन सकता है, याद रखना, resolution professional कौन होना चाहिए, independent, related नहीं होना चाहिए, याद रखना, resolution professional है, ये बंदा independent होना चाहिए, कहीं से कहीं तक ये related होना नहीं चाहिए, पहले तो ये याद रख लेना, ये point, ठीक है, बेटे, दूसरा point, सुनना ध्यान से, सभी लोग, interim resolution professional, interim resolution professional, सभी ध्य प्राइमरी डूटी बताओं बताएगा करता है कि पहला क्या करता है अँद करता है और सबको बोलेगा शबक़ी लुट्रटा जब से अदर बगा ुच्यप और कि के अंदर लुप प्रेजी के अंदर जो त panira के अंदर उसके एए फोर्टीन देज ते अंदर भूझेत रहागा जबसे को अपसे फोटीन के इस जब civilization सर्फ बश्री 식 MX में कॉं अगर लेखा हमने बोलाय किYouC सी में बीटā प्ली जहान दो कमिटी में राम्री ली करीन है लेकिन अगर फंदर्शल प्रेसमृटर है नहीं तो कौन नहीं है तो याद रखना बेटे और या फिर financial creator related party है तो committee में होंगे 18 largest operational creator largest माने जिसको सबसे यादा पैसा लेना है 18 largest financial creator by value एक workman का representative और एक employer employee का representative एक किसका employee का representative ध्यान देना बेटा सभी लोग अगर से आपके कोई financial creator नहीं है या है तो related party है तो आपकी committee में होंगे याने आपके coc में होंगे कौन 18 largest operational creator by value by value 18 largest operational creator by value एक workman representative का एक employee का एक किसका employee का बोलो हाया ना अरे yes or no फिर से बताओ अगर आपके committee में कोई financial creator नहीं है या फिर related है तो कौन होंगे committee में जल्दी बताओ एकेड़मी में कॉल नहीं लग रहा बेटा आज संदे है ना कल करियो कॉल ठीक है हां जी बताओ अगर आपके financial creator नहीं है related है तो कौन होंगे बेटे committee में 18 largest operational creditor by value एक workman का representative और एक employee का represent जाएड इस एक क्ली है यह वेरी गुड़ एक कि मीटिंग श्राइन सुनना resolution professional कंवी करेगा कंवे मतलब बुलाएगा resolution professional कंवीन करेगा ठीक है याद रखना कंवीन करेगा किस की मीटिंग मिटा committee की मीटिंग ञए है आज जब उसको ठीक लगे या फिर 33% of coc बोलेंगे मीटिंग बुलाकर दो चुझा जब 33% कौन बोलेंगे सेec कि हमए मीटिंग बुलाकर दो तो मीटिंग बुलाकर देगा तो याद रखना resolution professional resolution young profile को का ममेटिंगиком को क का म संहीं विनारे बिक लगे आगğin। तो भी मैटिंग बिलाएगा। कपला के दू दुटू बुलो हाई या ना, is that clear, are you sure, यार रखना, सभी लोग ध्यान दो प्लीज, जब C.O.C की पहली मीटिंग होगी, उसकी नोटिस कितने दिन में जाएगी, तो उसका नोटिस जाएगी पांस दिन पहले, नोटिस जाएगी पांस दिन पहले, पहली मीटिंग के लिए और दूसरी मीटिंग के लिए 24 घंटे पहले, पहले मीटिंग के लिए नोटिस जाएगी और सब्सिक्यों के लिए 24 आइज जाएगी, उसने कंपनी ये कंपनी तो राज-दोलारी है को हम C.O.C अगर चाहें तो circ को विड्रॉ कर सकते हैं, बोलो किते परसेंट, 90%, याद रखना, 90% COC अगर चाहें, तो application क्या कर सकते हैं, विड्रॉ, लेकिन किते लगेंगे, 90%, याद रखेगा, 90% COC अगर चाहें, तो application क्या कर सकते हैं, विड्रॉ, कितने, 90% COC अगर चाहें, तो application क्या कर सकते हैं, सबसे पहले क्या है अगर आपको आजाता है सिर्फ इतना कि टाइम लाइन फॉर्म सन प्रोसीजर बताइए फॉर इंसल्वेंशी ऑफ कॉर्पेट डेटर तो क्या क्या है सबसे बताइए वाट सबसे पहले क्या है अंदिपेंड रिजो जो बंता है रिसे ठाइए ये को वना उना च national ऑफिश गरते चुन सर् desses कौन बहुत है एंदिपेंडनेंत ऑफ से याद रखना भी जब सेफ्वेंट यग सब्से उनरा 9 यह रिदिएट पाटि होना नहींचाहिए ये नसीच इन क्यों सब्सक्त्राएं ह पुब्लिक अनाउस्मेंट कर देगा जब से मों दो 14 दिन का समय देगा कि आके सब मेरे को क्या देनों मेरे क्लेम्स आच्छा ये कमिटी बनाएगा कमिटी में अगर अगरे अट्रा लार्जेस्ट ऑपरेशनल क्रेइटर बाइव एक वर्मेंट का रिप्रेजेंटेटिव और एक एंप्लोई का रिप्रेजेंटेटिव बोत बढ़िया सी ओसी अपनी पहली जो सी ओसी जो है वो मीटिंग कौन बुलाएगा उनकी रिजोलुशन प्रफेशनल लेकिन 33 परसेंट मेंबर्स अगर बोलें तो उनको मीटिंग बुला के देना पड़ेगा ठीक है मेरे ओके वांडरफुल बेटे नेक्स्ट है मेरे जो पहली मीटिंग चाहिए चाहिए खंच बतान हो कि इसके लिए के लिए 24 hours नाइंटी परसेंट सी चाहिए तो क्या आप्लिकेशन कर सकना है एक लाज बार देखलो तैक है लाज बार प्यार महबद से इंट्रेंट इंट जो रिजूलीशन प्रफेशनल क्यों ओना चीए है इंडिपैंड 18 largest operation creator by value, एक workman का represented, और एक employee का represented. Is that easy? COC की meeting, जो है, वो resolution professional convene करता है, बुलाता है. अगर लेकिन, अगर 33% of members application देखे, हमें meeting बुलाना है, तो meeting बुला के देना पड़ता है. Is that easy? Notice का period, जो है, पहली meeting का, फाल देन, सबस्ट्रिक्वेंट का 24 hours. 90% सी अप्लिकेशन विड्रोग करना चाहे तो कड सकते हैं इसी के साथ आपका CIRP कंप्लीट CIRP इतना ही था क्या इतना ही था बैटे अज़िस सुनो मेरी बात ध्यान से इसमें एक बाकी है फास्ट्रेक कॉर्परेट इंसल्मेंस इलिशन प्रोसेशन जो मैं लास्ट में कराऊंगा क्या बाकी है फास्ट्रेक वाला बाकी उसके रूल्स बाकी हैं CIRP आपका इतना था क्या पड़ा हमने अभी CIRP सुनना प्यार मुपत से अभी हम शुरू करेंगे लिक्विडीशन अब क्या शुरू करेंगे लिक्विडीशन लिक्विडीशन किसका CIRP वाला ही CIRP आग़ेगो एक मिट बास समझो श्चिर्प्यार मुपत से एक मिनित अगर से रिजुलीशन प्लें आगया और रिजुलीशन प्लें अप्रूव हो गया तो कॉर्परेट लेकिन अगर रिजुटा सा ब्रेक लेलो ठीक है बागल हो गया बारा बच के पंदरा मिट पर शुरू करेंगे सहींकि कग ए आनीश कहता है बरस्तों कर दो बारा फंदरा को शुरू कर दूगाना मैं कर्वा ON कर दो करमा किस्ध में शक्राइब कर थैंस ख़र बारा पंदरा सुरो करते है अब दोगा फिर लंज ब्रेक दोगा 1245 को आप स्वारी 145 को नहीं भाई एक बनाना लेकर आना दोला लेना तन मैंसर गोल हां क्या बैटा तु घर में रेस्ट कर फिर वो खा रहें गया जा घर जा हां कि नहीं नहीं टैंक यू धन्यवाद ये लेकर आ रहा है हां जी क्या अहां सबके सेक्शन भी याद रखने हैं रखो तो अच्छा है नहीं रखे तो भी चलेगा सर नोट्स की लिंक पेज दो मैं विजवा देता हूं के coy है ब्विजवा देता हूं डवीजवाद य Cathy हावन में सिरो कमनीमिंडेण नहीं है यह अप् ich का यह नोट शियर करवाओ कर्वाद है करवाद बिना हम यह दो किती भीड लग जाती है यह उनसे निकलने में ओनलाइन वालों को गskैut यह देखो, कितनी भीड लग गई से निकलने की जगह नहीं मिल रही इनको झाल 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 क्या समय क्या प्या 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 झाल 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 को नुमें तेरी महानता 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 जय हो जय हो शंकरा भोले नाति शंकरा हाँ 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 तो सुरोन आप गंगा धाम में गाड़ी लगा दो और चाबी इसको दे दो वाच्मेन को कोई दिक्कत नहीं आप अपने पास भी रखें तो मैं शाम को भी लिएंगा कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आप वाच्मेन को भी दे दिये तो भी कोई दिक्कत नहीं ठीक है ओके भाई चलिए आजो भाई चलो बेटे आगे बढ़ते हैं बेटे आओ बेटे गाना सुनाओं के बेटे एक चलो प्यारा सा गाना सुनाते हैं आपको आजो कौन सा गाना सुनोगे हाँ भगवान का गाना सुनाओं क्या है चलो भगवान का गाना सुनाते हैं आपको सुनो कौन सा गाना सुनोगे हो नहीं आता मेरे को तरह मुंडा आ रहा है तर टकला रहा है तरह टकला चलो गाना सुनाओं के पियारा साप लोगो चलो अच्छा से गाना सुनाता हूं सुनो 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 चलो स्टाइट करते हैं ओके आजाओ चली भाई स्टाइट करते हैं प्यारा साप लोगों सुनी भाई मससा गाना उसके बाद सुनो करते हैं कैसी तरी खुद गर्जी, ना धूप चुने ना चाओं, कैसी तरी खुद गर्जी, किसी तो रटके ना पाओं मस्त वोला, मस्त कल अंदर, तू हवा का एक बवंडर, बुझ के ही अंदर ही अंदर क्यों रगा, रे कभी ही रा मान जा, रे पकी रा यू ना जा, कैसा तु है निर्मोई, कैसा हर जाईया, तूटी चार पाही वोही, थंडी पूरवाही रस्ता देखे, दूदों की मलाई, वोही, मिट्टी की सुराही रस्ता देखे, कैसी तरी खुद गर्जी, लब नमक रहे ना मिसरी, कैसी तरी खुद गर्जी, तुझे प्रीत पुरानी बिसरी, मस्त माला मस्त कल अंदर, तुवा का एक बवंडर, बुझ के ही अंदर ही अंदर क्यों रह गया, रे कबीरा मान जा, रे पकीरा यून जा, आजा, तुझ को पकारे तेरी परचाईया, चली भाई बहुत शुरू करें, आजाईये सभी लो, here we move, here we go, आजाईये, चली भाई, let's begin, और बेटे जल्दी बैटो प्लीज, आजेए, अब शुरू करने हैं दोस्त, हम लोग लिक्विडेशन से, अब हम लोग कहां से शुरू करने हैं बच्चा है, लिक्विडेशन से, इसमें चार्ट सबस्यादा इंपोरेंट है, ध्यान देना बेटा, में को एक बात बताओ बेटा, अगर आपकी कंपनी CIRP में थी, अगर से रिजूलिशन प्लैन आ गया, और अप्रूफ हो गया, और अप्रूफ कर दिया हैं दो लोग उने, वो दो लोग कौन हैं, एक तो हैं, COC और एक एजुरूटेटिंग अथौरिटी, अगर आपकी कंपनी CIRP में थी, रिजूलिशन प्लैन आ गया, ठीक हैं, और अप्रूफ हो गया, अप्रूफ कर दिया, COC ने और एजुरूटेटिंग अथौरिटी ने, तो कौर्परेट डेटर इस, आउट ओफ कॉर्परेट इंसॉलवेंशी रिजुरूशन प्रोसेस, याद रखना, इस और एक अप्रूफ कॉर्परेट इंसॉलवेंशी रिजूशन प्रूसेस, ओई हीरो ओई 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 चाज कर दिया ना बैटा मैंने समझ रहे न आपको ध्यान दो थोड़ा सा अभी ध्यान दो थोड़ा सा अब ध्यान दो थोड़ा सा अगर से रिजुलुशन प्लैन आ गया अप्रूव हो गया और मैंडम आप भी मैंडम ध्यान दो थोड़ा सा है ना और मैंडम आप भी ध्यान दो थोड़ा सा प्लीज रिक्वेस्ट आप यही करते रहो बस लेक्चर में घंटे में पांच बार तो आप एसी बन एसी चालू फैन बन फैन चालू लाइट बन लाइट चालू चले भाई आजाओ, ओके, तो अगर से आपकी कंपनी CIRP में थी, और रिजुलूशन प्लैन अगर आपका अप्रूव हो जाता है, COC और एजुटेटिंग अथरिटी अप्रूव कर लेते हैं, तो corporate debtor is out of CIRP, लेकिन, कब-कब कंपनी आपकी liquidation में जाएगी, अब यह शुरू करना है, क liquidation में जाएगी यह जड़ा सीख रहा है हमने, आजएगे, आजओ बच्चा, दिखा देते हैं बच्चा, कब-कब जाएगी आपकी company liquidation में, एक chart है, बड़ा important है, उसमें सिपो chart कर लिया, अपने आपका काम हो जाना है पूरा, ठीके यह वाला chart कर लेना बस, आजओ, अगर स अगर प्लैन आया है नहीं, तो सीधा जाएंगे liquidation के पास, अगर प्लैन आया है नहीं, तो कहां जाएंगे सीधा, liquidation, time खतम हो गया, maximum time कितना है बोलो, 180 days, extension 90 days का पूरी process 330 days में complete होनी चाहिए, इतने time के अंदर plan ही नहीं आया, तो कहां जाएंगे, liquidation, इतने time के अंदर plan न जाएंगे liquidation, अगर fast track corporate insolvency resolution process थी, तो इसके लिए कुछ rules अलग है, पढ़ाऊंगा मैं आगे, आज last में, fast track था, और उसमें भी अगर time पे plan नहीं आया, तो भी कहां जाएगा, liquidation, याद रखना अगर time पे resolution plan नहीं आया, तो कितर जाएंगे, liquidation, दूसरा, अगर adjudicating authority ने reject कर दी, क्या कर दी बेटा, अगर adjudicating authority ने reject कर दी, what do you mean by reject, what do you mean by reject, बोले भईया कि ये plan सही नहीं है, अगर adjudicating authority ने reject कर दी, तो भी कहां जाएंगे सीधा, liquidation, ठीक है, तीसरा, दियान देना, तीसरा, अगर resolution professional, resolution professional ने CIRP की process के दुरान बताया, resolution plan को confirm करने के पहले, कि COC का decision liquidation का है, COC का decision किसका है, liquidation का, तो भी कहां जाएंगे सीधा, liquidation, तो भी जाएंगे सीधा, liquidation, ठीक है, तीसरा case है, अगर say, COC का decision सीधा किसका है, liquidation का, resolution plan, resolution professional जो है, वो, NCLT को बताएगा कि, COC ने decision ले लिया, उनने सीधा कहां जाना है, liquidation, last है द्यान दिना अगर से resolution plan आया अप्रूव भी हो गया लेकिन contravention कर दिया contravention कर दिया किसी या तो corporate debtor ने contravention कर दिया उसको follow नहीं किया या किसी भी व्यक्ति ने contravention कर दिया, sick writer ने contravention कर दिया जिसका में interest affect हुआ वो NCLT के पास जाएगा और बोलेगा मुझे liquidation करना है मुझे क्या करना है liquidation देखो मैंना आपको समझाया ठीक है अगर से CRP होता है और resolution plan आया अप्रूव हो गया COC, adjudicating authority दोनोंने अप्रूव कर दिया तो क्या हो जाएगा out of corporate insolvency resolution process आया ना लेकिन बात ऐसी है कि अगर से resolution plan आया है नहीं जो maximum time prescribed था उसके अंदर जो maximum time prescribed था इतना बहुत जल्दी आया तू तन में के पास नहीं था तन में नहीं है क्या अज वा तू तो केले की दुकान ले गया है पूरी जिसने अच्छा अंसर दिया उसको बनाना फिक के मारूंगा मैं चली आजाओ अभी द्यान नहीं मदब बनाना दूंगा प्यार से मखालू के एक भूक लग रही है तूटी चार पाही इसनेप मत लेना भे तुम लोग है कर दा प्या है तेल है। ज़ाँ ज़ना देखी ज़े। ज़फिताप हाँ लग्यों ज़ीधार चुपरेशने टाएं चिक्परेशने डिखिए। तो कहा ईंद एक एक ला दरमा नाइदा ज़ुँआ नाइदा ज़ीधार तरह दिखिया ही हाँ प्रच्च अच्च पाइए अच्च पाइए नहीं जो सुप्रश्च अच्च यह आज बार चलिए भाई अभी ध्यान देना आजीए ठीक है और इस्क्यूस मी प्लीज दोस्तों ध्यान देना अगर से एजुटेटिंग अथॉर्टी ध्यान से सुनना उसके पास वन रसुल्विशन प्लैन आयाई नहीं हम फूरा एक और अथन चुम्स मालें यहल्ता टो अगर से याद रखना प्लेंद भाईज tracks अगर गयât सबसेंगा रिजिटी केटिंग तो भी मामला आ जाएगा लिकविडेशन में जाएगा ठीक है अगर रिजिटी केटिंग प्लैन आने के पहले COC ने बोल दिया कि हमें लिक्विडेशन में जाना है तो भी एड टिकेटिंग अथोरिटी के पास चला जाएगा आर्पी बोलेगा लिक्विडेशन में जाना है और लास्ट है अगर इसे रिजुलुशन प्लैन आया अप्रूव हुआ बट किसी ने कॉंट्रेवेंशन कर दिया तो कॉंट्रेवेंशन की वज़े से क्या होगा जो भी परसन अगरीव दे मतलब जिसको भी नुक्सान हुआ है वो क्या बोलेगा मुझे काई में जाना है लिक्विडेशन प्लीज याद रखे इस बात को कब कब कंपनी कॉर्प्रेट डेटर लिक्विडेशन में जा रहा है पलीज याद रखे इस बात को बेटा पहला पॉंट क्या है अगर इसुशं प्लैन आया है इस ताइम के अधर दूसरा पॉंट क्या है रिजो्शं प्लैन आया था रिजो्यत लेकिन एट्सी टीकर्टिंग अथर्टी ने रिजेक कर दिया थेक है तीसरा क्या है सिए उसी ने बोला लिक्वेडिशन में जाना है और रिजुलेशन प्रफेश्चन ने डिसीजन कमिनिकेट कर दिया और लास क्या है कि लास्च जल्दी से बता ओग अगर से कॉंट्रवेंशन हो गया क्या होगा कॉंट्रवेंशन कि किसी ने किसी प्रकार से रूल्स फालो नहीं किया ला तो कॉर्पेट डेटर नहीं किसी व्यक्ति नहीं और किसी जो भी परसन अग्रीव अग्रीव मतलब जिसको अफेक्ट हुआ उस चीज से वो जा सकता और बोल सकता मुझे क्या करना है लिक्विडेशन यह चार केसे में आफ लिक्विडेशन इनिशेट करवा सकते हैं चार केसे में लिक्विड़ेशन करा सकते हैं रिजूशन प्लान आया नहीं टाइम के अंदर ऐलन शूर्फ कर दिय। और ऑन इसे लिक्विडाईशन में जाना है तो आपके कौनिक्विडिशन नहीं है यह सब जो है वो से 이거 ह इससे related rules बनाएगी, कि कौन से assets जो हैं वो liquidation में जा सकते हैं, कौन से assets जो exclude किये जाएंगे, यह सब की rules कौन बनाएगी, central government, not but important, एक बार आपकी company, ध्यान देना बेटा सभी लोग, please everyone, एक बार आपकी company liquidation में चली जाती है, एक बार आपकी company liquidation में चली जाती है, liquidator, 30 days के अं जा लेगा, याद रखना बिटा, एक बार आपकी company liquidation में चली जाती, liquidation में क्यों जा रही है, पता हूं कौन से case में liquidation में जा रही है, अगर से resolution plan, आया या नहीं, आया, एजी रिदिग अथरी ने reject कर दिया, या फिर आया, COC ने बोला हमें तो liquidation में जाना है, और last, आया, contraventions हो गए, तो जो भी अगरेवड है, वो क्या बोल रहा है, मुझे काई में जाना है, liquidation, is that clear people, wonderful, liquidation state, सभी लोग ध्यान देना, liquidation state का क्या मतलब है, कि center government बदा सकती, कौन से assets है, जो liquidation में count होंगे, बेचे जा सकते है, कौन से नहीं, liquidation में count होंगे, मतलब नहीं बेचे ज order आ गया, 30 days के अंदर liquidator क्या करेगा, 30 days के अंदर सारे claims को collect करेगा, 30 days के अंदर सारे claims को collect करेगा, verify करेगा, verification के लिए वो किसी भी party से कोई document या evidence मांग सकता है, तो answer is yes, वो किसी भी party से कोई document या evidence मांग सकता है, ठीक है, या तो वो पुरी तरीके से उसको verify, मतलब पुरी या तो पूरा एकसेप्ट करेगा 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 और पार्ट रिजेक्ट करेगा जो भी करेगा एकसेप्ट रिजेक्ट साथ दिन में बता देगा जो भी करेगा एकसेप्ट रिजेक्ट करेंगा साथ दिन में बता देगा ठीक है बोलो हाई या ना अगर किसी का रिजेक्ट कर दिया तो वह वेक्ति 14 दिन के अंदर NCLT जा सकता यानि एजुटिटिटिंग अथोर्टी अगर आपका क्लेम रिजेक्ट कर दिया लिक्विडेटर ने तो आप 14 दिन के अंदर याद रखना अगर आपका क्लेम रिजेक्ट हो गया तो आप अपील कर सकतो एजुटिगेटिंग अथोर्टी के बेचेंगे ठीक है सारी लाइबलिटी को पेओफ करेंगे सारी लिख करेंगे Of करेंगे ऐच चुटिगेटिंग अथोर्ट्टी डिजोल्युशन को ओडर देगी वह डीजोल्युशन को ओडर रह सी को साथ दिन के अंदर रहते रहते इसी के साथ liquidation इतना ही है समझेए प्लीस प्यार महबत से समझेए इसके rules एड हुए है वो कर्वाने बाकी है प्लीस प्यार महबत से समझेए कब कब कमती liquidation में जाएगी resolution plan आया आई नए, time कतम हो गया, आया ए ने reject कर दिया तीसरा coc नहीं बोला मुझे लिक्वीडेशन में जाना है याद रखना लिक्वीडेशन शुरुआ टीस दिन रकले घॉ다가 को एक्म करेगा कने के लिए्या करने लग रहा है मेरा decision accept किया जाना था, reject हो गया मेरा claim, तो वो NCLT जा सकता है 14 days के अंदर, बोला है या ना assets को बेचेंगे, liability को pay off करेंगे, dissolution को order रहेगा, वो dissolution का order ROC को साथ दिन में बता देंगे, कितने दिन में? साथ है, is that easy, is that easy, yes sir, फिर से contravention हो गए, तो जो भी व्यक्ति अग्रेट हो, क्या बोलेगा liquidation में जाना है, एक बार liquidation चुरूँ हो गया, liquidator 30 दिन के अंदर सब के claims collect करेगा, उसको verify करेगा, verify करने के लिए document evidence check कर सकता है, yes, या तो पूरा accept करेगा, या तो पूरा reject करेगा, या तो partly accept करेगा, partly reject करेगा, बोलो हाया ना, जो भी accept या reject करेगा, किते दिन में बताएगा, 7 दिन, किते दिन, 7 दिन, अगर कोई व्यक्ति अग्रीवट है, उससों लग रहा है, मेरा accept किया जाना था, claim reject हो गया, तो वो creator कहाँ अपील कर सकता है, adjudicating authority, किते दिन में, 14 दिन, यहाद, रखना 14 दिन में केस कर सकता है, बोलो किते दिन में, 14 दिन में, 14 दिन में, केस कर सकता है, इस बात को आपको रखना अच्छे से, या, सारे assets को क्या करेंगे, बेचेंगे, li molten 2, कोった करेंगे, सारे assets को बेचेंगे, लब लीटी को प्योंफ करेंगे फिर गोल सारी assets को बेचेंगे liabilities को प्याउफ करेंगे और याद रखिए गा सारे assets को बेचेंगे liability को प्योफ करेंगे बहुत बडिय एक बाता हूं आपको कि उसके बाद में पिसको बढ़ा देंगे आर उसी को किते दिन में है साथ दिन में किते जो चुन चाहिए धाना लेकिन जो एडीशन उसके अकॉडिंगली कुछ रूले कि चुछ मैंत बेचा जाएगा कैसे बेचा जाएगा गुछ रूल से बड़े इंपोर्टेंट आये शुरू करते हैं लिक्वीडिशन के कुछ rules है सब्सक्राइब क्या rules नहीं on किस तरीके से बेचेंगे क्या बेचेंगे वह देखना है अभी क्सिर्द अपर लिक्वीडेटर कॉन होना चीए क्या आंसर इस independent कॉन होना चाहिए बोलिए है लिक्विडिटर होना चाहिए बोलो क adequately चाहिए ह्यों है एक परसंग् любов i乾 और ओंग्त फॉर्टर कारई पने परसंग्す Sana पाट्नरर से रिल्रेट नहीं होना चाहिए बfish याप सबसे मेंपरेंट बहा आती है कि सबसी बैचेंगे तो किस तरीके से fierce तो या तो अना stand-alone basis, अकेले asset को बेचेंगे, ठीक है, like furniture को बेच दिया, है ना, asset को बेचेंगे किस तरीके से, asset realize कैसे करेंगे, additions का पार्ट है, या तो stand-alone तरीके से बेचेंगे, अकेले बेच देंगे asset को, like कोई single furniture, या फिर slum sell करेंगे, slum sell माने कोई branch उटा के बेच या assets in parcel, one by one, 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 send करेंगे, sale करेंगे, या तो पूरे corporate debtor ने न going concern, मतलब पूरी corporate debtor कोई बेच देंगे, कि कोई और use करेंगे उसे, या फिर कोई एक business बेच देंगे, जिसे आपके 5 business है, तो आपने किसी एक business को बेच दिया, इतने तरीकों से आप assets को realize करते हैं, बोलो कितने तरीके से assets को realize करते हैं, पहला है on stand alone basis, दूसरा, पहला है on a stand alone basis, दूसरा, slump sale, तीसरा, sale of assets collectively, चौता, assets in parcel, पाचवा, corporate debtor in a going concern, और any business, इतने तरीकों से assets को बेचे जा सकता है, जब आप assets बेचे ने, कितने तरीकों से assets को बेचा जा सकता है, तो पाचवा, slump sale, तीसरा, set of assets collectively, चौता, assets in parcel, पाचवा, corporate debtor in a going concern, और last कोई भी एक business, बुलो हाया ना, कैसे बेचा जा सकता है, जब फिर से बोलिये, on a stand alone basis, और slump sale, और set of assets collectively, और assets in parcel, और corporate debtor as a going concern, और एक आदी business, बुलो हाया ना, फिर से बोलो कैसे, stand alone basis, और slump sale, और set of assets collectively, और assets in parcel, और corporate debtor as a going concern, और any business, फिर से बोलिये, stand alone basis, और slump sale, और set of assets collectively, और assets in parcel, और corporate debtor as a going concern, और any business, बुलो हाया ना, या all the business, आया ना, फिर से एक बार last बार, बोलो कैसे, on stand alone basis, और slump sale, और set of assets collectively, और assets in parcel, और corporate debtor as a going concern, और any business, आया ना, एक बार भी ना देखे बोलो, stand alone basis, slump sale, assets in parcel, corporate debtor as a going concern, और any और all the business, तो याद रखियेगा, on stand alone basis, slump sale, set of assets collectively, assets in parcel, corporate debtor as a going concern, और any business, ये तरीकों से आप assets को बेचते हैं, क्या करते हैं ये तरीकों से, assets को बेचते हैं, बुलो हाया ना, तो इसमें होता कै, on stand alone basis, मतलब एक asset को बेचा, slump sale मतलब एक अधी branch को उठा के बेच दिया, collectively मतलब बहुत सरे asset को इखटे में बेचा, parcels का मतलब होता है, बेचे की, one by one, one by one आप किसी चीज को बेच रहे हैं, installment wise, तो इस टाइप से आप कुछ बेच रहे हैं, ठीक है, या फिर न, आप corporate debtor को बेच रहे हैं, पूरा या फिर business बेच रहे हैं, कैसे, बुझा 5 business थे, ए assets को बेच सकते हैं, बोलो कैसे बेच सकते हैं, फिर से बताइए, या तो stand alone, या तो slum sale, या set of assets collectively, या asset in parcel, corporate debtor as a going concern, और any business, हाँ या न, हाँ बोल बेचा, क्या बोल रहे हैं, actually, क्या होता है, कि stand alone में एक ही asset आपने बेचा है, बस, उसे stand alone कहते हैं, समझे सिर्फ एक बेचा, और कोई बेचा ही नहीं आपने, बस, आप one by one करते हैं उस चीज़ को, हाँ, येस, आप क्या कर बेचते हैं, ठीक हैं, one by one, उसको sell करते हैं, ठीक हैं, येस, installment wise आप बोल सकते हैं, एक में टुकना, एक ड्राइवर का message आए, एक में टुकना, हाँ जी, चली, आईए भाई, ओके शुरू करें, ओके, आजाओ चाचा, चली चाचा आईए, ओके, क्या होता है, क्या होता है, पहले, एक मिनिट, एक मिनिट, प्लीज, वो बढ़िया question पूछ रहा है, कि हम दो बार क्यों claims मांग रहे हैं, एक बार interim resolution professional मांगता था, फिर उसके बाद में एक बार liquidator मांग रहे हैं, तो actually IRP इस लिए मांगता था, ता कि सब के claims पता चले, तो कोई resolution plan दे, तो उसमें उसको असानी हो, पता चल जा है कि कितने claim है, और जब resolution plan अप्रूव ना हो, तो मामला का जाता है, liquidation, तब हो सकता है, तब तक सब के claims बदल चुके हो, तब तक हो सकता है, कि भाईया, ऐसी भी बात हो सकती है, कि और भी claims arise हो गए हो, तो इसलिए फिर से एक बार claims को मंगवाते हैं, ठीक है, अचा, अब ध्यान देना, तो assets को इतने तरीकों से बेचा जा सकता है, next मेरा ध्यान देना, किस method में sale होगी, तो याज रखना हमेशा, हमेशा auction ही किया जाता है, 99% cases में क्या किया जाता है, auction, auction से ही बेचा जाता है, लेकिन कुछ cases में private sale हो सकती है, जब भी assets को बेचेंगे, तो auction से ही बेचते हैं, लेकिन कुछ cases में private sale हो सकती है, private sale जो होती है, वो होती है, सिर्फ और सिर्फ चार cases में, जब assets perishable थे, like एक केला बेच रहे हो आप, क्या बेच रहे हो ये, company केले का business करते थे, company के assets है केले के, अब ये जो क assets को क्या auction करते बैटे हैं, इसको तुरन बेच देंगे, next है, determinable in nature है, ऐसा है जो अगर immediately नहीं बेचा, तो उसकी value गट रहे है, ऐसा है कि अगर immediately नहीं बेचा, तो उसकी value कर जाएगी, कम, determinable in nature है, या फिर auction ही fail हो गया, हमने auction किया था बट वो fail हो गया, auction किया था बट वो fail हो गया, या फिर, या फिर हमने adjudicating authority की permission ले लिए कि हमें private sale करना है, या रखना, जब भी asset बेचेंगे, हमेशा auction sales ही बेचना है, सिर्फ कुछ केसे इसमें private sale हो सकती है, कौनसे case में private sale हो सकती है, या रखना, जब assets कौनसे nature के हैं, perishable, या फिर detorial है, detorial मतला, value down हो रही है, अ या रखना, हमेशा asset जब बेचेंगे, auction से ही बेचना है, लेकिन कुछ केसे इसमें private sale कर सकते है, कौनसे case में private sale कर सकते हैं, जब assets perishable है, या फिर assets detorial in value है, if not sold immediately, या फिर auction fail हो गया, या किस की permission ले ले ली, adjudicating authority, बोला या न, कब-कब जल्दी से बताओ, assets perishable है, या फिर detorial in nature है, या फिर auction fail हो गया, या फिर adjudicating authority की permission ले ली, फिर से बोलिए, assets perishable है, या फिर detorial in nature है, या फिर auction fail हो गया, या फिर permission किस की ले ली, adjudicating authority, once more, assets is perishable, और are likely to be detorial in value, if not sold immediately, if auction fail, और last if permission of A is taken, yes or no, wonderful, जैसे ही, या हम देना बेटा सभी लोग, जैसे ही सारे assets भिक जाएंगे 90 दिन के अंदर पुरी liability pay कर देते हैं, बोलो कितने दिन के अंदर बेटा, 90 दिन, जैसे ही सारे assets realize होते हैं, 90 देस के अंदर पुरी liability pay कर देते हैं, 90 देस के अंदर पुरी liability pay कर देते हैं, और यह पूरा liquidation एक साल में complete हो जाना चाहिए, पूरा liquidation एक साल में complete हो जाना चाहि ये पूरा लिकाइशन कितने साल में अबिशाना चाहिए? एक साल इतना ही रूल्स थे, that's it. इतना इतना ही रूल्स इंपोर्न थे, यही आपको करना है, that's it. That's it, that's it, that's it, that's it, that's it. लिक्विडेशन हमने ब्रेक के बाद जो शुरू किया आदे घंटे का टॉपिक था फिर से एक बार पूरा लिक्विडेशन आपको मैं रिवाइस कराता हूँ प्यार मौबबत से आओ लिक्विडेशन परियाओ अल में कर दिया अने के पहले सी औसी ने बोल दिया क्या हमें तो लिक्विडेशन में जाना है और चौठा आया दो लेकिन किसी ने कॉंट्रामेंशन कर दिया तो अग्रेवट है वो क्या बोल रहे मुझे लिक्वीडियशन में जा चार किस में लिक्वीडिशन नियांगे आइन अचै का वेरी गुडिशान में चलेगा लिक्वीडिशन सबसे क्लेमस मंगाता थार्टी डेस के अंदर बोलोग wonderful people, सबको verify करेगा, याद रखने इस बात को, सबको verify करेगा, liquidator, क्या verify करने के लिए, document evidence चेक कर सकता है, yes, या to accept करेगा, या to reject, या partly accept, partly reject, yes or no, जो भी करेगा, साथ दिन में बता देगा, अगर किसी व्यक्ति का claim, reject हो गया, कर सकता है कि अगर इसी स्क्राइंट कर वो अगर किसी स्टित का प्रिजतर तो गया तो तो वो कि अब कर सकता है यगे कि फियन दैनिंट пом Stanford कि को करेंगे डिम प्रोडिए नीडश्पूर करेंगे डिसलिसट रहेगा वो दिसल्विशन बौडर मैं आर आके को देखेंगे seven days के अंदर how many days seven days के अंदर में को बताइए लिक्वेटर कौन होना चाहिए independent लिक्वेटर इंडिपेंड़ना चाहिए assets जब बेचेंगे तो किस तरीके से बेचेंगे या तो stand alone stand alone या तो अकेला या तो क्या बेचेंगे slum sell what do you mean by slum sell पुरी branch बेच दिया या तो set of assets collectively या तो assets in parcel या तो फिर ऐसा going concern या तो एक business या all the business या तो एक business या आया ना stand alone slum sell asset collectively parcel या तो पुरा corporate debtor बेच दिया या कोई business आया ना आचा किस method में बेचा जाएगा बोली लगवाएंगे क्या लगवाएंगे बोली बोली लगवा के बिचेंगे अगर बोली लगवा के बेच तो है मतलब 99% में यह होगा सिफ कुछ केस में प्राइवेट से लो सकती है अगर से assets कौन से है पैरिशेबर पैरिशेबर इन वैल्यू है तो फिर फ्राइवेटली बेच देंगे हमारे साब से या फिर ऐसा है जो जिसकी वैल्यू डाउन हो रही अगर तुरम नहीं बेचा तो या फिर auction फेल हो गया किसने खरीदा ही नहीं या फिर एक ही पर्मीशन ले लिया आपने है ना या रखना जैसी एसे बेचे नाइंटी डिस के अंदर पूरी लाबेटी पे आफ करना है और यह पूरी प्रोसेस एक साल में कंप्लीट करना है कितने साल में यह सर रो टेक्निकली अभी CIRP खतम हुआ है पूरा यह लिक्विडिशन का जो पाट था है यह कपका था अगर रिजोलिशन प्लाइन आया ही नहीं आया एने रिजेक्ट कर दिया या फिर चर्शन में जा नहीं आया एक्सेप्ट हुआ है और अटरर्वेंशन हो गाए हाँ न है टेक्निकली अभी CIRP अपका क्या हुआ है खतमए अब बात आएगी फॉलिंटर लिक्विडिशन की बोलो किस की बेटे फॉलिंटर लिक्विडिशन और वालैंटर करेंगे अभी वा बहुत IMPORTANT है बहुत IMPORTANT एक्जाम परस्पाक्टव के लिए believe me voluntary liquidation बहुत IMPORTANT है इसके बाद आएगा थीए voluntary liquidation बहुत IMPORTANT है ach आजाओ चाचा हाँ पता यह मेरे को जाने मन मैं देख रहाता कुछ steep तो नहीं हुआ है आजाओ, voluntary liquidation पर आजाए यह स्वीडा सभी लोग, अचा नहीं एक चीज बाकी है, सौरी, एक चीज बाकी है, छोटी सी, छोटी सी, एक बार liquidation स्टार्ट हो गया, ध्याम देना बेटा, एक बार क्या स्टार्ट हो गया, liquidation स्टार्ट हो गया, तो corporate debtor पर कोई case नहीं हो सकता, corporate moratorium खतम हो जाता है अगर liquidation का order आजाता है, तो अब यह liquidation की बात करने है, ठीक है, moratorium तो खतम हो गया, जैसी liquidation आ गया, वैसी moratorium खतम, जैसी liquidation आया, उसके बाद भी corporate debtor किसी पर case नहीं कर सकती, corporate debtor पर case नहीं हो सकता, अचा, अगर, ध्यान देना बेटा, अगर case करना है, त यह liquidation कर सकता है, ऐच जो टीकेटिंग अथोरटी से permission लेके, अखर case करना है, तो liquidation कर सकते है, किस से permission लेके बोहना है? ऐचेटिघटिंग अथोरटी से permission लेके, बोहना है आ या ना, बाचा, वह सारे मामलों पर case हो सकता है, जो central government अलाओ करे, कौन अलाओ करे बैमें, sental government, वह सारे मामलों पर केस हो सकता है जो कौन अलाउ कर रही है central government अलाउ कर रही है अगर तो कुछ मामलों में case हो सकता है अगर अलाउ करे तो ही याद रखना अलाउ करे तो उन transaction के लिए case हो सकता है बोलो yes or no अच्छा लास्ट है एक बार liquidation को order आ गया तो मानेंगे जितने भी company के अंदर काम लोग कर रहे हैं लोग वो सब discharge हो गया मतलब सब सब जो है छुटी हो गई उनकी सबकी एक बार याद रखना liquidation को order आ गया मान लेंगे कि भाईया जितने भी लोग काम कर रहे है वर्कर एंप्लोई सबकी क्या हो गई छुटी बोलो हाँ या ना चलो एक केस में सिर्फ और सिर्फ एक केस में वो लोग लोग डिस्चार्ज नहीं हो गया अगर बिजनस कंटीनिव हो सकता है कई बार liquidation को order आया है लेकिन बिजनस अभी भी जारी है फूरी तरीके से wind up नहीं हुआ है बिजनस तो वो लोग डिस्चार्ज नहीं माने जाएंगे अधरवाइस लिक्विडिशन को order आया तो मान लिया जाएगा सारे वर्कर और इंप्लोई क्या हो गई डिस्चार्ज तीन पॉइंट है छोटे-छोटे से एक बार liquidation को order आया तो कमड़ी किसी भी केस नहीं कर सकती को युष केस नहीं हो सकता 케स उधि तो ऑलो की लोग की किसी और मावले में तो एड जिनिटिटि-टिट्इटि से में परमीशन लेके लिक्वियाड टर कर सकता है डिasi परमीशन लेके लगे कर सकता है और वृड इंजुट्यक्विडिशन उवेज निया लगं में सबी तो क्या तुछ कर लिए प्टें बिस्ना प्यार मुपत से एक नम कि लिक्विड़ीशन को अब्टहरा गया तो की स्टас यह सक्ता कॉहाब पिशीं नहीं कर सकता इजी है एक बर लेक्विडिटर। का उड़ादर और आके साशेट से सट करने के जैक वह गए ठिंहले है भीडास को तुर्नुय से अगर के बहुत बार पूछा गया है और बहुत इम्पॉर्णेट है इसकी प्रोसेस भी बड़ी इंपॉर्णेट है अच्छा सुनिए सुनिए अगर आपके एसेट्स का में लाइबलीटी जाद है तो किसमें जाते थे अगर आपके शाद ऑप बिजनस भी जारी है अगर बिजनस नी ओता तो चलो स्ट्राइक आफ में चले जाते बिजनस भी जारी है एसेट भी जाद है लेकिन हमें वाइं बैद अप करना है हमारी मर्जी, हमारा बिजनस, हमें जो मर्जी करें भाई, हमें बिजनस बंद करना है, तो भी एक तरीका बढ़िया सा है, अगर आपका कोई डिफॉल्ट नहीं है, तो भी आप वोलिंटर लिक्विडिशन के लिए जा सकते हैं, ऐसे केस में जो प्रोसेस रहेगी हों बढ़ी अगर से आपने कोई डिफॉल्ट नहीं किया, अगर से आपने कोई डिफॉल्ट नहीं किया, ज्यान दिनस यहां दिना सभी लोग, अगर से आपने कोई डिफॉल्ट नहीं किया, दोस्तों, कोई भी डिफॉल्ट नहीं है आपका, तो भी आप voluntary liquidation के लिए बढ़िया तरीके से जा सकते हैं, किस तरीके से, और obviously बात है कि डिफॉल्ट किया तो कहां जाओगे, CIRP, डिफॉल्ट किया तो कहां जाओगे, CIRP, औ डिफॉल्ट नहीं है, तो ही कहां जा सकते हो, डिफॉल्ट का मतलब क्या है, डिफॉल्ट का मतलब assets काम, liability जादा, तो default होगा, अरे हां यहां न, आजा कई वार ऐसा भी हो सकता है, assets आपके हैं, तब भी आप पैसा नहीं दे रहे हो, तब भी वह CIRP के लिए जा सकते हैं, अगर से, अगर से, बात ऐसी है कि, मेरे पास बहुत assets है, बुझनस बंद करना है, अब बंद करना है, बहुत हो गया, रिटायर होना है, अब लाइफ में सोचे लिए, खतम करना है, अब यह सब फॉरइन में रहेंगे, जाके अलाम से, इंडिया आते रहेंगे, बीच- अब ख़तम करते हैं तो कैसे ख़तम करेंगे आइए देखते हैं सबसे पहले जाता है declaration साथ में एफ़ड़ेविट ROC को और IBBI को ROC और Insolvency Bankruptcy Board of India को और यह बोलते हैं कि company हमारे सारे dues pay करेगी हम किसी को defraud नी करेंगे यह लो हमारे financial statements यह लो हमारे business records दो साल के ठीक है और दो साल के अगर company उससे पहले गिए तो वो और यह लो हमारी valuation report क्या लो हमारी valuation report अगर registered value ने बनाया तो तो क्या करती है corporate corporate debtor नहीं यह आपर corporate person है क्यों corporate person है क्योंकि उसको liability नहीं है liability जिसकी होती ही वह कौन होता है corporate debtor CIRP में हमेशा जब word यूज करोगे तो क्या यूज करोगे corporate debtor voluntary liquidation में जब भी word यूज करोगे क्या यूज करोगे corporate person समझाया है क्यों आचा क्योंकि इस यहाँ liability नहीं है corporate person सबसे पहले क्या देगा है declaration बोलो क्या देगा declaration साथ में एफार डेविट किसको देगा किसको देगा ROC और IBBI को ठीक है हाँ या ना अचा इसमें क्या लिखा रहेगा इसमें क्या देंगे कि हमारा intention हमारा intention किसी को defraud करने का नहीं है हम हमारी सारी liability पे करेंगे हाँ या ना हमारी सारी liability पे करेंगे हमारा intention किसी को defraud करने का नहीं है और हमारा intention किसका है liquidation हमारा जो intention है वो काई का है liquidation का है ये तीन चीज़ बता देंगे साथ में इनको देंगे दो साल के financial statements साथ में business records और क्या देंगे और क्या देंगे valuation report देंगे बोलो हा या ना yes or no तो भाई याद रखना corporate person यह पहला point है बस आपका यह पहला point है exam में पूछा हुआ यह पहला point exam में पूछा हुआ याद रखना कि अगर voluntary liquidation में जाना है corporate person declaration देगा ROC, IBBI को बुलेगा कि भाईया हमारा intention किसी को defraught करने का नहीं है हम हमारी liabilities pay करेंगे हमारा intention liquidation का है corporate person declaration देगा ROC, IBBI को बुलेगा मेरा intention किसी को defraught करने का नहीं है मैं मुझी पूरी liability पे करूँगा मेरा intention liquidation का है यह लो मेरे 2 साल के financial statement यह लो मेरे business record यह लो मेरी valuation report बुला है या ना ठीक है तो corporate person declaration देगा किसको ROC को IBBI को क्या intention बताएगा कि मेरा intention किसी को defraught करने का नहीं है मैं मेरे सारी liability पे करूँगा मेरा intention liquidation का है यह लो मेरे 2 साल के financial statement यह लो मेरे business record यह लो मेरी valuation report हाँ या ना YES or NO Wonderful people फिर उसके बाद में यह हो गया clear है doubt किसी को online में किसी को पहला point clear है ना चलिए wonderful चलिए ओके next ने बेटा ध्यान देना next point आता है ध्यान देना सभी लोग बेटा next point जो step 2 है वो क्या है step 2 कहती है कि जैसे ही आपने इसको declaration दिया उसके चार हफतों के अंदर आपको पास करना है special resolution क्या पास करना है special resolution अगर craters है तो 2 3rd of craters का approval देना है Crater है तो 2 3rd of craters का approval देना है बोलो हाँ या ना तो step 2 कहती है कि within 4 weeks within what within 4 weeks of what within 4 weeks of declaration within 4 weeks of declaration पास करना है क्या special resolution बोलो हाँ या ना और approval लेना है किसका क्रेडिटर का जो कितने हो 2 3rd in value अगर है तो बोलो हाँ या ना कितने हफतों के अंदर 4 हफते याने एक बहने के अंदर बोलो yes or no कर लिया यह और साथ में इसमें एक और चीज़ होती है है फॉइंट करते हैं a पॉइंट करते किसको ऑ लिक्वीड़ेटर को किसको अपॉइंट करते हैं बोलिए यह जब स्र पास के थब यूस समय क्या इसको पॉइंट कर देते हैं लिक्वीड़ेटर हाया ना गुड थाइट. जैसे आपने अप्रूवल ले करना है पाँच दिन के अंदर क्या करना है प ogóle अनॉस्मेंट नियूस्पेपर में और वेब साइट में 3 जैसे अप्रूवल Cities अप्रूवल उसके पंच देश के अंदर क्या करना है पब conducting Foreign है पब्लिक एन्हाउंस्मेंट करना है कहा पे न्यूस्पेबर और वятьसटे सब यूस्पेपर औरते डिन के यूस्पेपर और फेसले वी किया 2 पौर ये सज्थ से बता देना है कि है अप्रूवल मिल गया क्या करना है अप्रूवल तो जैसे ही अप्रूवल लिया जैसे ही अप्रूवल लिया उसके कितने दिन के अदर साथ दिन के अंदर कि इन्टी मेट करना है इन्टी मेट करना है किसको बेटा ROC और IBBI क्या बोलना है Approval मिल गया Approval Good night फिर उसके बाद में Approval के 45 डेस के अंदर Approval के 45 डेस के अंदर एक रिपोर्ट बनाना है क्या बनाना है रिपोर्ट जिसे हम कहते है Preliminary Report हम एक 45 डिन के अंदर Approval के रिपोर्ट बनाना है जिसे हम क्या कहते है Preliminary Report यह बनाता है लिक्विडेटर इसमें तीन चीज लिखी होती है एक तो Capital Structure, Asset Liability की डीटेल और Proposed Plan of Action, तीन चीज़े होती है बोलो कितनी चीज़? तीन तीन चीज़े होती है क्या क्या Capital Structure उसके बाद में Asset और Liability की डीटेल और Proposed Plan of Action फिर सब लिखा क्या होता है Capital Structure Asset Liability की डीटेल और Proposed Plan of Action बोलो हाँ या ना फिर से बोली क्या क्या होता है फिर से बोली जल्दी बताईए Capital Structure Asset Liability की डीटेल और Proposed Plan of Action बोलो हाँ या ना कितने दिन के अंदर यार रखना 45 डेस के अंदर जब से अप्रोव लिए एक Preliminary Report बनाते हैं जिसमें तीन चीज़ होती है Capital Structure Asset Liability की डीटेल और Proposed Plan of Action बोलो हाँ या ना Wonderful उसके बाद में क्या करते हैं जब सब के क्लेम साइंगे ठीक है सब के क्लेम साइंगे बोलो हाँ या ना Yes or No चलो ठीक है CS Experience वाले ग्रूप में पकर मत करो गया पढ़ लो पढ़ लो कब से तंटन बज रहे हैं बननी पढ़ ले और दूसरे लोगों भी आजाओ चलिए ध्यान देना एड़ेड हूँ है तुमारे गुरूप में है दूसरे वाले नंबर से सारे अन ओफिशल गुरूप में एड़ेड हूँ है तुमारे को पता नहीं चलता बट दूसरे वाले नंबर से जो नंबर ँवारे पास है ही नी चलिये द्यान दिना आ जईए हाँ मेरा भाई दिखा था कहां चलिये द्यान देना स्शेव मेझ जब से साबके last claim आए जब से सबके क्या है बिटा आई मैं यह सब यह बन द्रप्र पटी के अंदर क्या करने लिस्ट करने लिष्ट कर simplest इसल सब ससल इसल अ बंड बनाना है लो दिखन ददर जब से लास्ट क्लेम आया जब से क्या आया लास्ट क्लेम आया तो क्या करना है 30 रीरीच के अंदर दो गए वेरिफाइ और 45 डेस के अंदर लिस्ट ताया ना इसको भी नश्य हो रहे है आई पैट को चलिए यह इसी था ओके फिर एक बैंक अकाउंट खोलने क्या करना है बैंक अकाउंट कोलना है और बैंक अकाउंट के लास्ट में वाल इंवल इंटर लिक्विडेशन लाक मेरी आपकी आप हमारी कंपनी का नाम है शुभं मोधी प्राइवेटक लेमिटित तो क्या हो जाएगा शुभं मोधी लिक्विडेश्ट बास समय रहां चाने रापकी हमारी कंपनी का नाम है यूनीघ कर मी Erm双ंट क्या हो जाएगा रिलाइंस industry's involuntary liquidation तो याद रखना है एक bank account खोलना है क्याँ खोलना है नै bank account रहे गा वो रिलाइंस प्रयाइट लिमिटेट इनवालनलिक विडेशन ठीक है bank account और last में उस में suffix क्या लग जाएगा suffix क्या लगेगा नाम के आगे involuntary liquidation हाई या ना easy, cool cool people cool okay, cool, buddy cool next है, सारे assets बेचने, सुनना जब से last claim आया, उसके 6 मैंने के अंदर मतंब कि सारे no, सारी liability pay off करना है जब से last asset बिखा उसके 6 मैंने के अंदर जब से last asset बिखा 6 मैंने के अंदर पुरी liability pay off करना है कितने मैनों में बेटा? 6 मैना याद रखना चाचा कि जब से last asset विका जब से last receipt आई मतलब जब से last asset विका six months के अंदर sold करना है assets को क्या करना है sold करना किसको assets को उसके बाद एक final report बनेगी क्या बनेगी फाइनल रिपोर्ट बनेगी जो लिक्वेटर बनाएगा चार लोग को देगा किते लोगो चार एक तो आरोसी को एक आई बी बी आई को एक एजुरिटिंग अधर्वर्टी को और एक corporate person को चार लोग को देगा final report हाया ना मॉन के अंदर लायबलेटी को पे अब करने है ज़ब से last i7o six लंस के अंदर लाब्रेटी को पे आउफ करने oni का मैं स्क्षिव मां के अंधर जब फाइनल रिपोर्ट मेंगा लिक्वेटर को आ यपी बी बी को एक और उसके बाद क्या होगा कि एडिटिनिंग और देगी किसका कि डिसॉलुशन का एडिटिटिंग और देगी डिसॉलुशन का और वह और हम आरो सी को देंगे लेकिन पढ़ो तो याध हो जाती है इजी लगती है जब आपका पढ़के हो गया है जब नहीं हो तो खुंखार लगती है अभी ध्यान देना बेटे सभी लोग आजे ही याद कराते हैं आजो चलिए कैसे है वॉलेंटर लिक्विडिशन कैसे होता है सबसे पहले कॉर्फिट परसन क्या देता है डेक्लेडेशन और एफडेविट किसको आरोसी आईवी भी आई क्या बोलता है हमारा इंटेंशन किसी को डिफ्रॉट करने का नहीं है हमारी सारी लियाबिलिटी पे करेंगे हमारा इंटेंशन लिक्विडिशन का है अचा तो साल के फिनांशल स्टेटमेंट दो साल के बिजन ऑσι'll 60 खेकरेटर का प्रूल एता है टू थअई अरफ परती हो जब से हमने शेयर ओल्ड़र सपर्मीशन आपके शवीश्यिचा किसल लिए paar जिना डर का तरा करते हैं अफ्लिक हनाउस्पेंट इक इसका फूं लगा हुआ यहां पर इसका फॉन लगाए यहां फोन किसका लगाए चार्जिंग में अब अब चलिए ओके अभी ध्यान देना सभी लोग ठीक है जैसे ही आपने special resolution पास किया क्या पास किया बेटा special resolution ठीक है जैसे ही आपने पास क्या special resolution याद रखना बेटा पाच दिन के अंदर बोढुनीए कि इनके अदर अचे अपको क्या करना आप पॉलिक अनॉनस्मेंट दिल इक्वेटर करता आप दव Yarna हत्या मतलइ जब से पुप्ट क्या अप्योइंट हुआ हुआ अच्छा नेकस्ट है जब से अपने रटे साफ दिन स्ट्रक्शर एसलिब्लिट की डीटेल प्रपोस्ट प्लैन ऑफ एक्शन यह कौन बनाता है लिक्वीडेटर जब सब के क्लेम्स आते हैं 30 दिन के अंदर वेरिफाय करता है 45 देस के अंदर क्या बनाता है लिस्ट बैंक अगाउंट खोलता है जिसका सफिक्स क्या होता है इन वालेंटर लिक्वीडेशन हा आप एसे कितने लोग है जिनको याद हो गई है आप ऐसे कितने लोग है जिनको याद हो गई मैं क्या बात है good चलिया यह फिर से पहें सबसे पहले क्या हो रहा है कि कोई है जो बोल सकता है यहां प्याविप पूरी प्रोसरी ही पूरा बोल सकता है एट उसेड को बटाई को पूराे कि सक्सम मेरी तूर्स सहा झाल तरहा है कि चुब देख रहाता है कि चलिए यह सबसे पहले क्या होता है यह बताइए ऑनलाइन वाले करें हम बोल सकते हैं सर सी लोग डिरेक्टर चैप्टर का लेक्टर नाइन टम अब लोड नहीं है ठीक है बेटा ओफिस में बोलता हूं मैं आजए यह चलिए ओके बताइए परसन क्या देगा डिक्लेडिशन और एफड़ेविट किसको और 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 इप्टर करने का नहीं है हम अमारी सारी लिएटी पे करेंगे हमारा इंटेंशन लिक्विडिशन का है यह सब नू उसके क्या देगे देंगे दू साल के फिनांशल स्टेटमेंट बिजनस रिपोर्ट हां या ना येस और नू आज जैसे ही हमने याद रखना डिक्लेडिशन फाइल क्या रोसी आई भी बेगो चार अफ्त के अंदर क्या पास करेंगे स्पेशल रिजॉलिशन अपोइंट करेंगे लिक्विडेटर अप्रूवल लेंगे क्रेटर का कित्ते क्रेटर कट्रो थाई इन centre फर् INVELU फिर जब से हमने सपैश्चल उसी पास के अप्रूवल लिया पास दिन के क्या करेंगे पपलिक अनौंस्मेंट कहां पे नियूस पेटर और वेब साइट में जैसे इस स्पेशल रिजोलुशन पास के साथ दिन में इंटिमेट करेंगे किसको आरो ची और आई बी भी आई को क्या बताएंगे कि और उसी और आई भी वे को क्या बताएंगे कि भाई आप रूवल मिल गया फिर जैसी अप्रूवल लिक्वेटर बनाएगा जैसे कहते हैं प्रेलिमिनरी रिपोर्ट इसमें तीन चीज होगी क्या होगा सामें डुल बनाएंगे लित याग खनास्ट साथ में वेरी विविर्विभल यंब के बनाएंगे लित banana सबके क्या हैंगे क्लेम्स सब के सब एसेट को बेचेंगे जब से लास्ट एसेट विका छे मैंने के अंदर पुरी लाइबरीटी पेओफ फाइनल रिपोर्ट बनेगी चार लोग को जाएगी कौन-कौन आरोसी आई बीबी आई एज जेटिंग अथोरिटी कॉर्परेट पर संद ए आरोसी को कितन में देंगे 14 डेस हाया ना यसार नो इसे 28 में देता है आरोसी को यह जो देंगे कौन सकाइब देंगे सॉरी ठीक है ठीक है थैंक्यू अभी ध्यान देना वोलेंटर लिक्विडेशन बड़ी याद रहेगा सभी को आरियो सुर सभी को क्लियर है क्या आगे पीछे ऊपर नीचे ऑन्लाइन वालों पिस्जिकल वालों क्लियर है क्या ऑन्लाइन में किसी का डाउत आये बेटा तो पेटा आप लोगी स्वाल करा दिया करो मैं इनको बोलो धीरे बोले सही बात है नोड़ा धीरे बोला करो माइक में आज आती है मेरी आज भी सुनाई नहीं दिती होगी कई बरी सबसे ज़ादा एक ही चिल्लाती अभी पहले यह चिल्लाती भी बंद कर दी इसने बोल बोल के मैंने सुदा रहा हूं इसको और एक अभी भी बाकी है बस सुदार जाएंगे हां जी वो नियोने वाला चल यह वेंडरफॉल अच्छा है जोश अच्छा है चलिए ओके गुड पीपल वोलेंटे कुटी港 क्लियर है पक्का क्लियर है आरे व्री शॉओ कोही है जो लेगा चूल मेझन एकज़त लास बर प्यार मंबथ से लासवी एक लासरेईज़न फिर पक्का दन प्रॉमिसलास त्रार्स रिवीजन गोड जाएगा फिर ठीक है को गोड जाएगा अंदर अंदर त्का जयी सुनिये स्ट अफ टीक है फोस्ट व चॉरपरेट बैटर विल विल टिर इंटन एफ़िजान था तर्विटाविट इस श्ट्रेट निंट राविट्र। they will pay all their liability their intention is to liquidate the company they will give two years financial statements business records and valuation report if prepared by registered valuer after giving the declaration within four weeks they will pass a special resolution and appoint a liquidator and take approval of creditor if any of two-third in value after taking approval from the shareholders they will make a pub as a equator will make a public announcement in newspaper and website of the corporate person take a corporate personal okay next time after taking approval from the members liquidator will intimate to ROC and IBBI after taking approval from members liquidator will make a report that is known as preliminary report within 45 days it will contain capital structure asset liability details and proposed plan of action when last claim is received within 30 days liquidator shall may shall verify the claims and within 45 days shall prepare a list the bank account will be open in any scheduled bank and suffix will be involuntary liquidation after selling all the assets from the from the date of last receipt all liabilities will be paid off within six months final report will be prepared by liquidator and will be given to ROC, IBBI, adjudicating authority and corporate person adjudicating authority then give a order of dissolution and such order will be given to ROC within 14 days in INC 28 is it clear people that will be the same as the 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 12 महिनों में खतम होनी हैं और जटने वी रिकॉर्ट हैं कम्पनी के डिससल्उइशंक के 8 साल तक मेंटेन करने हैं kanaar metodo Ketan Ketane 수ॉर्ट DOrist čion के बाद कितने साल तक 8 साल चाय सय को कॉरेशिकरइटर के के साल कि waterfall arrangement बढ़ा ही important है waterfall arrangement करेंगे उसके बाद winding up and dissolution का difference देखेंगे उसके बाद break ले लेंगे फिर winding up by tribunal winding up by central moment जितने additions हुआए ब्रेक के बाद करेंगे और फिर उसको wind up करेंगे राइट बीबल चलिए दियान देना सबी लोग अभी आपको हो गए सवा तीन गंटे 15 का ब्रेक ब्रेक दिया तो तीन गंटे सा पड़ने थीन घंटे में हमने अच्छा कुछ कवर कर लिया है आजा बहुत कुछ कवर कर लिया है अज जागे अब ध्यान देंगे भीपल वाट कभी किसी चीजको लड़े हो ऐसे कि पहले मुझे चे contradiction बाध में जिसको देना है देके बैटना ऐसा हुआ है किस चीज के लिए बहुत सरी चीजह ना तेरी शायरी तो लग ईसलों ने था इसलिए तुम्हारे को सुनाता हम में शायरी वहा क्या साइरी है लॉंडे की मज़ा आगया सुभे में ब्रेक पास कर रहा था भाई ने साहिरी सुनाया मेरे को हां तुभी सुना दे जाज अच्छा इदर आजा जाने मना आजा क्या लड़कें बुरा नहीं माने की को सुना दे शाहिरी सुना गौर फरमाईएगा पहली बाद तो कोई लड़की लोग बुरा मत मनना मतलब आपको भावनाओं को ठेश मचाना मेरा वो नहीं है ठीक है अच्छे आने लगे हैं और बड़ों की मैंफिलों में बच्चे आने लगे हैं लड़कियों को लगता है उनकी खूप्सूरती बढ़ गई है पर ना बेटा फोन के कैमरे अच्छे आने लगे हैं गजब गजब बड़ों की मैं फिलों में बच्चे आने लगे हैं इसने तरको देखके बोला दे कैसा है क्या में ताली बैडम को सुना दूंगा कौनसी बड़ी बात है चलिए ओके आईए वाईए ओके भी बड़ अब देखें एसेट्स दिख गये पैसा आ गया अब वह पैसा पहले किसको जाएगा फिर किसको जाएगा फिर किसको जाएगा तो आईए देखने हैं सबसे पहले जाएगा insolvency resolution process cost and liquidation cost बोली क्या जाएगा सबसे पहले insolvency resolution process cost and liquidation cost एक बार ICSI ने तीन नंबर के लिए पूछी थी कि what do you mean by insolvency resolution process cost and liquidation cost आई यह देख लेते हैं insolvency resolution process cost and liquidation cost का मतलब क्या है ध्यान देना बाटा क्या मतलब है important है exam के लिए insolvency resolution process cost में कितनी चीज़े आती है सबसे पहला अगर से आपने पैसा raise करने के लिए जो पैसा लिया था कई बार पैसा raise करने के लिए भी पैसा लेना पड़ता है ना अब मालनों बैंक से लोन लेना है तो CA का खर्चा है CA पैसे लेगा या CS थू काम करा तो CS पैसे लेगा या तो फिर मान लीजी आपको documents लगाने पड़ेंगे tax भरना पड़ेगा कुछ जादा तो पैसा raise करने के लिए भी कई पैसा लगता है वो पैसा insolvency resolution process cost में आएगा ध्यान देना people ठीक है amount of any interim finance or cost incurred in raising such finance जो भी आपने interim finance लिया कोई पैसा लिया liquidation करने के लिए छोटा मोटा जोब को पैसा लगा वो आएगा और उस पैसे को raise करने के लिए जो पैसा लगा वो इसमें आएगा दूसरा जो resolution professional की fees है वो इसमें आएगी resolution professional ने business को run करने के लिए जो पैसा खर्च किया वो इसमें आएगा ठीक है ठीक है ठीक है बेटा government ने resolution resolution process को करने के लिए जो पैसा खर्च किया वो इसमें आजाएगा तो याद रखना 4 points इसमें आएगे ठीक है बेटा याद रखना 4 points इसमें आएगे सबसे पहले जब assets बिगेंगे तो liability pay करते हैं तो सबसे पहले आता है insolvency resolution process cost and liquidation cost क्या आता है बोलिए insolvency resolution process cost and liquidation cost फिर सब बोली क्या insolvency resolution process cost and liquidation cost बोलो हाया ना अरे yes or हो नो अरे हाया ना चलिए ओके खुरियान चीज़ों सी लिख रही है लेकिन boys with camera या without camera देखना तो टक्ती है होने चलिए आईए ओके अभी त्यान देना आजो insolvency resolution process cost and liquidation cost दुख हुआ है रे इसको अभी त्यान इंसolvency resolution process cost and liquidation cost सुनी इस क्या क्या आएगा इसमें सबसे पहला amount of interim finance and cost incurred in raising such finance फिर से बोलो गया amount of any interim finance और cost incurred in raising such finance जो भी आपने पैसा लिया था interim finance मतलब क्या होता है जो आपने liquidation process को complete करने के लिए पैसा लिया न उसमें interim finance का नाम दे रहे हैं कि भाया आपने यह finance को long term purpose के लिया नहीं है आपने यह finance का पैसा इसलिए लिया है ताकि आपकी process complete अच्छे से हो जाए तो वह पैसे या उसको एक तो यए रेस करने के लिए जो पैसे लगा वह इसमें और आपने resolution professional को जो fees दी वह इसमें आएगा यह यहioniा नंबर के लिए पूछी यही एक बरी कि वाट बी मीन और इन्सलवेंसी डीशन प्रसस को याद रखना जो 1 रखना बाव धा या उसको cost जो लगी पैसा raise करने के लिए या फिर resolution professional की fees या उसको जो पैसा लगा business run करने के लिए या फिर government जो है उसने जो पैसा खर्च की insolvency decision process के लिए ये चार प्रकार के पैसे इसमें आ जाते हैं चार प्रकार की amount इसमें आ जाते हैं बोलो हाया ना इसी बेभी अच्छा अब ध्यान देना सभी लोग वापिस आईए waterfall arrangement पर waterfall arrangement क्या कहता है waterfall arrangement क्या पैसे आपका बटवारा क्या होगा तो सबसे पहले insolvency decision process cost and liquidation cost in full हाया ना second number पर दो लोग आते हैं एक आतने worker के 24 मैंने के dues जब से liquidation शुरूँ है उसके पहले worker के 24 मैंने के dues और ऐसे secured credit जिन्होंने security linguish कर दी ऐसे secured credit जिन्होंने security linguish कर दी माले जी मेरी company है मेरी company जो है वो इसमें जारी है liquidation में काई में जारी है liquidation में अब मेरी company company ने बहुत हो से loan लिया था और उनके पास मेरी company के assets गिरवी थे तो जिनके पास मेरे assets गिरवी थे उनने मुझे assets वापिस कर दिया इसका मतलब उनने security linguish कर दी security linguish करने का मतलब क्या है जो creditor है वो अगर अगर अपने पास जो security रखी हुई है वो company को बोले रख ले वापिस तो इसे कहते है security linguish कर देना त्याग देना relinquish मतलब त्यागना relinquish का मतलब बता है त्याग तो creditor जिसके पास कोई चीज घरवी की पड़ी थी उसने क्या किया वह वापिस दे दिया अपनी को वह ला नहीं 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 भाई क्यों करेगा कोई दे दिया कई वह यसा हो जाता है कि आप दे दे पने alone कम security में भी स्वाथ समझे नहीं तो उस cases में क्या होगा बेटे कि वो relinquish कर देगा और second number पर आ जाएगा अगर से कम की value थी है ना ध्यान देना third है कि अगर से employees है उनके 12 मेने के dues है वो third number पर आएंगे unsecured creator fourth number पर आएंगे central government state government के dues दो साल तक के fifth number पर आएंगे और ऐसे secured creator general security language नहीं किती वो कह पर आएंगे fifth number पर general security language नहीं किती अरे भाया अगर से मेरे पास मैंने company को दिया था loan पांच करोड का वो जारी liquidation में और मेरे पास उन गिर्वी की चीज़ भी पांच करोड की है मैं क्यों उसको रिलिंग्विश करूँ मैं नहीं करूँ रिलिंग्विश उसको बेच के पांच करोड मेरे वसुल लूँगा अगर मालो 10-20 लाक बज भी जाते हैं उसके लिए एक common sense है अगर से आपके पास आपने किसी corporate director को loan दिया था और आपके पास उसके कोई समान गिर्वी है अगर वो इतनी value का है जिससे आपका loan satisfy हो जाएगा तो फिर आप उससे relinquish नहीं करेंगे लेकिन अगर वो नहीं हो पा रहा है तो आप उसको relinquish करके कौन से number पे आना च इन फुल कूरा पैसा पी करना है दूसरे नंबर पे कौन आएंगे वर्कमेन के 24 मैने के डियूस वर्कमेन के 24 मैने के डियूस और ऐसे security लिंग्विश कर दी थर्ड नंबर पे employee के 12 मैने के डियूस चौत्य नंबर पे unsecured creator पांच में नंबर पे सेंटर गोर्मेंट स्टेट गोर्मेंट के दो साल के डियूस आएंगे और साथ में ऐसे secured क्रेडिटर जिनोंने security लिंग्विश नहीं की थी बराबर है अचा फिर आएंगे एनी रिमेनिंग डियूस अंडेट्स कोई रिमेनिंग डियूस अंडेट्स है जो दिना बाकी है य अचा कहता है यह वाटर पॉर इंडिमें नौंट विट सेंडिंग एनिथिंग कॉंटरी कंटेंडिन एनी लो भार में जाए फरक नहीं पड़ता किसी लॉव में कुछ भी लिखाओ इसी तरीके से बटवारा होगा बात का तम भार में जाए जिसी भी लॉव में क्या भी ल अन्य लेंगलेश पर लिंग्वेश कर दी थर्ड नंबर पे एंपलोई के बारा मैंके ड्यूज फोर्थ नंबर पे अंसी प्रक पाश्य नंबर पे सेंटरल गोर्मेंट स्टेट गवरमेंट के दो साल के डिवर ऐसे से सी कर गेड़तर जिन रेमेनिंग देट्स रहे शरी वाटरफॉल नहीं आया समझ में फिर से बताओ अरे बहुत सिंपल है जाने मन पैसे का बटवारा कैसे होगा बिटे आपकी कंपनी है ना ऐसा इट बेच से दिए पैसा आगया पैसे का बटवारा भी तो करने है किसको पहले देंगे वो कर देख रहे हैं तो पहले द पहले पैसा निप्टाएंगे फिर वरकर के 24 मैने के डियूस साथ में ऐसे सिक्यूर्ट क्राइटर जिन्होंने अपनी सिक्यूर्टी त्याग दी थी उनको पैसे देके निप्टा देंगे इन दो नंबर पे तीसरे नंबर पे एंप्लोई के 12 मैने के डियूस चौथ्य पांच करोड आ गए किते बचे एक करोड तो एक करोड लेने के लिए उसका आएगा पांच में नंबर पे अगड़ पूरी से कर देता तो दोसरे नंबर पे आ जाता है विर आएंगे एंगे एंडी दिमेंग द्वेश अंधेश पिर प्रेफेरेंश यरोल्ड और और फिर इक विटी शेरोल्ड इस एडीजी आएंट तिंग कि देर शुट बी अनी प्रोब्लम हाया ना में को नहीं लगता कोई तपली को नीजिए इसमें भाईया बहुत सिंपल है ना जानी कि भाईया भाईया पैसे का बटवारा किस मैनर में होगा सबसे पहले इंसल्वेंसी रि करिटर जिनों ने सिक्राइटि लेंगेश कर दी फिर एंपलॉई के बारा मैंने के डियोज फिर अंसिक्युर्ट क्राइटर सेंटर गृप्रीश गवर्मेंट के दो साल एसे सिक्राइटर जोना की ती आए ना नहीं की थी तो जितना बच गया अन्पेड अमांट मेंगे न इसका नाम वाटरपॉल क्यों रखा गया है पानी कैसा बहता है पैसा कैसा बहरा है पहले की ले गया फिर कोई ले गया फिर कोई ले गया अच्छा कई वर ऐसा भी हो सकता है लास तक आहीं अ कि इसे लिए यह थेंगे नहीं कोई कर लिया अगर आपने कहर लिया कोई कॉट्रे क्या वाइब कर लिया अपने कॉट्रेक्ट by नेKay बेस्ट को दोस्ते लिए मेर को पैसा देन मेरी कमनी जो वाइंट को पेले नंबर में पैसा दूआ है से कॉंट्रेक्ट है एग्रिमेंटああis not इसी मेरा धार का बात खळीज़ इसी मेहले में अब्गार ना वाट ख़तर से चृते बहिंद देखलिते आजो अज्य सुनिए लिखी डिशन गॉयडिशन बोर अटा है जो तो लिक्नीशन में नकिया जाता है एसे को बता पेऊलिटी युदिति को प्रेओं किया जाता तो ये दिशु को एकिन दूसलना इस सुनों तो सुनों सुनां सुना छो सुनों लिक्विडेशन दो चीजों से बनता है कि एक है कि वाइंडिंग पॉर एक है dissolution दें देने दोनों के भी ना पिए टेकर टेकरे लिक्विडियेशन दो चीजों से बनता है किस किस से winding up और dissolution winding upibility winding up में क्या करेंगे assets को कि पेचेंगлом और liability को payoff करेंगे और dissolution में order देंगे किस बात का कि company नहीं रही कमपनी नहीं रही लिक्विडिशन में कंपनी गई मतलब दो चीज होगी आगे दो चीज क्या होगी वो लिए assets को बेचेंगे, liability को pay off करेंगे, company को बंद करेंगे सुनना, तो अभी वही पढ़ने वाले हैं कि winding up और dissolution में क्या फरक है आजएगे, winding up and dissolution का फरक देखते हैं, सबसे फेले winding up एक ऐसी process है जिससे आप company का legal existence या LLP का legal existence close करते हैं इसमें assets को बेचते है, liability को pay off करते है, कोई पैसा बच गया, तो contributors के बीच में बाट देते हैं, share holders के बीच में बाट देते हैं ठीक है, एक बार यह सब हो गया, तो agility authority, company को dissolve कर देते हैं, बताब पहले winding up होगा है और dissolution, winding up, winding up में क्या होगा, assets will be realized, liabilities will be paid off, surplus will be distributed, among the contributors, yes or no, winding up is the process for closing down the legal existence of any company on LLP, yes or no, winding up की दोरान सारा management liquidator देखते है, directors नहीं देखते, winding up के दोरान सारा management काम देखता है, liquidator, ठीक है, यार रखना, ठीक है, जब तक dissolution नहीं होता, asset liability company की ही मानी जाती है, company की ही मानी जाती है, ठीकिन एक बार dissolution हो गया, तो मौत हो गई, क्या हो गई, मौत, उसके बाद में फिर company का नाम और निशान कुछ नहीं दिखेगा आपक winding up में assets बेचेंगे, liability pay off करेंगे, surplus part देंगे, बात समझने है, एक बार winding up हो गया, NCIT order किसका देगा, dissolution का, yes or no, dissolution का order एक बार आ गया, सबी लोग याद रखना, dissolution का एक बार आ गया, order मत का मतव, company अब नहीं रहे, winding up, सब भी लोग बात को समझे, प्यार मौबत से, winding up जो ह difference देखना, मैंने लिख वाया था क्या, लिख वाया था, शायद मैंने, एक मिनट, हाँ, देखें, देखें, winding up में dissolution का difference, सबसे पहले, winding up कौंसी stage है, first stage, winding up is the first stage of ending the legal existence of entity, winding up is the first stage of ending the legal existence of entity, and dissolution is the final stage, dissolution कौंसी stage है, final stage, yes or no, winding up, first stage, dissolution, final stage, winding up में क्या होता है, assets are realized, liabilities are paid off, surplus is distributed, और dissolution में क्या होता है, it's a order passed by agitating authority, confirming end of legal existence, yes or no, हो कहारा भी है, winding up पहली stage है, entity को बंद करने के लिए, dissolution अखरी stage है, winding up में assets को बेचते है, liability को पे आफ करते है, surplus को distribute करते है, dissolution को order है, जिससे यह बोला जाते है कि अब कंपनी यह नहीं रही, winding up liquidator करता है, वहीं dissolution को order, NCLT देती है, अरे हाँ या न, यान कि कौन देती है, adjudicating authority, creditor को अपने claim proof करने तो वह कप करते है, winding up के दौरान, बोलो कहा के दौरान बेटा, creditor को अपने claim proof करने तो कहा के दौरान करते है, winding up के दौरान, है न, dissolution के दौरान वो नहीं कर सकते है, winding up से हर बार dissolution हो, यह जरूरी नहीं है, क्योंकि murder amalgamation में भी कई बार winding up किया जाता है, winding up से हर बार dissolution हो, यह जरूरी नहीं है, क्योंकि winding up बहुत समय किया जाता है, जैसे merger amalgamation, लेकिन dissolution winding up के बीना possible, नहीं है, dissolution winding up के बीना possible, नहीं है, बुलाया या, पांच difference है बड़ा important है यह भी तीन नंबर के लिए पूछा जा सकता है winding up कौन सी stage है first, dissolution कौन सी stage है final to end the legal existence, winding up में asset बिचेंगे, lab 80 pay off करेंगे और surplus को बाट देंगे, dissolution, order है जो NCLT देगी कि अभी यह company नहीं रही, confirm करेगी that this entity is not in existence now, confirming the end of legal existence, winding up कौन देखेगा, liquidator, dissolution, adjudicating authority, creditor को claim proof करना है, कब करेंगे, winding up के दौरान, कब करेंगे बिटा, winding up के दौरान, और creditor dissolution के दौरान नहीं कर सकते, winding up से हर बाद dissolution हो यह जरूरी, नहीं है, winding up need not result in dissolution in all cases, and dissolution is not possible without winding up, is that clear people, are you sure people, very sure people, हमने अभी तक क्या देखा, हमने देखा, financial creditor कैसे apply करते है, operational creditor कैसे apply करते है, corporate debtor कैसे apply करते है, IRP, COC, IRP, उसके बाद हमने देखा, time limit क्या है, time limit के बाद में, suspension क्या है, क्या है, moratorium क्या है, आया ना, उसके बाद हमने देखा, liquidation, उसके rules, CIRP के rules, जो लिखवाय के दिये मैंने, voluntary liquidation, waterfall arrangement, winding up and resolution का difference, आया ना, अब आपका बचा क्या क्या है, सुनना, बचा है आपका winding up by tribunal, winding up by central government, PPIRP, और fast track corporate insolvency resolution process, ठीक है, तो यह चार topic बचें, कितने topic बेटें, चार, जिसमें यह topic बहुत चोटा है, यह topic है, winding up by central community बहुत चोटा है, यह बड़ा है, यह बड़ा है, यह बड़ा है, ठीक है, fast track भी थोड़ा चोटा ही है, इसको खतम करने के लिए मुझे लगेंगे तकरीवन तकरीवन दो घंटे, दो घंटे या धाई घंटे में हो जाएगा, ठीक है, तो अभी break ले लो, break के बाद में आओ, फिर धाई तीन घंटे, में हो जाएगा, अभी आपन लोग break ले लेते हैं, अभी 1.37 न, दो बच के पंदरा मिट तक, ठीक है, दो बच के पंदरा मिट तक का ब्रेक ले लो, दो पंदरा से पांच वे तक पूरा करा दूंगा, अराम से, अच्छे से, ठीक है, मेटे, शोड़ो, हाँ, मेटा, मेट, सर, प्लीज, वो लड़की बोलो ना, वो अकेली है, सर, प्लीज, वो लड़की को बोलो, वो अकेली नहीं पढ़ रही है, उससे बोलो, थोड़ा स्लो पढ़े, हां जी यह इसी परपस के लिए बात हो रही है जब अनली फॉर्ट इस रेफरेंस नॉट इस टोटली डिफरेंट थिंग तब होता है जब बिजनस नहीं कंटिनियो हो रहा है ले दन्यवाद चेंस जब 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 एक भी वार बिगडिना वाट लग जाएगे नहीं दन्यवाद बहुत बहुत शुकरिया बहुत बहुत शुकरिया मेरे लाल थैंक यू सो मच खाता हूं है जल्दी जाओ और चल्दी आओ कि जू चिल लाटी बेटा इतना क्या बेटा लुगा ना बेटा बोला था ना कहां रहता है तू किदर रहता है बोला जाना मैंने लिता हूं है क्लास ओनलाइन तो क्यूं आए दर क्यूं आए दर क्यूं आए दर क्यूं आए दर चेलो बेटे ओके बाई चलिए बाई में दोस्तों चलो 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 सर प्लीज वाट्सप देखो के देखता हूं नोट्स में भिजवाता हूं यस समय दो सार फांडिशन क्लिनी क्या एडिव कर सकते और जुन माहिनत करना पड़ेगा सब्सक्राइटर वाटरफॉल में अगर कोई एसेट ले तो किस नंबर पर आएगा एसेट ले मतलब वोड़ी मिन बैए एसेट ले फिफ्ट नंबर ना रिंग्वेश नहीं किया मतलब तो फिफ्ट नंबर देखा तो ठीक है प्रोनोट्स में दिलवाता हूं बच्चा मैं क लेक्चर खतम होगा आपको दिख जाएंगे ड्राइव आ जाएगी आपके इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में आ जाएगी वह गूगल ड्राइव ठीक है चली बाबाए धिलवा टाएगी दिल टाएगी वह बच्चा मैं की लेक्चर आएग टेग्फचा जाएगी जाएगी आएगी आपके बच्सक्र श्राइब प्राइब गलग। झाल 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 बहुत कमेंट आते देखा हूं मैंने बहुत कमेंट देखा हूं तुरे अरे बहुत उपर था वो चले जाता है फिर दिखता नहीं है कसम से मा कसम बुलो हाँ बताए ना से लो हमें अम तो बनी केताब है अम पागल नहीं है भाईया अमारा दिमाग कराब है अज़ बैटा आज वेटा क्या बबू येस पीओ खाओ पीओ एश करो मित्रों खाओ पीओ वैश करो मित्रों खाओ खुजाओ बत्ति पुजाओ अता है येस पुतिन जी आदेना अट् कि अच्छ दी वहकाम पहले पहले जागे तो प्रक्राव क्या तैंट थाउसं हां हां तुन तब तेंट तौजन एटीव में मिले थे तो फिर क्या किया तो नहीं उस पैसे का कुछ यूज कर लिया कुछ दान कर दिया कितने दान किया पात सो सौ दो सो दान किया दस अजार में से फोल तक कुछ दान कर दिया और कुछ यूज कर लिया और फिर दान कितना किया सौ दो सो और बाकी ये पीजा खा लिया इतने कह कहां से मिले पैसे पर एटियम में हाँ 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 कटर नाक कुछ क्वेरी है आपने बोला था कॉल करना है बेटा टेक्स मेसेज करना में रिप्लाई कर दू हाँ जू जू नू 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 आई वांट तो सम्थिंग श्रेया कहती है से हाँ ओफिस ओफिस मला हाँ जू अखुक क constitution में और भी जू नू थे खुब लोगई में इसके दुख कुछ भी दू पार भी मालूम में रोगो ओफिस ओफ सम्सेश्म में मालों वह उफिस के रूल चलते बाई विसम वाली ऐसम में मेरे को भी यह जाते हों सिर्फ आज हाज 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 है सराव जीजल कभी रिवीजन लोगे येस बिटा लेंगे है टेक्स मेसेज कि अपने रिपलाइन एक मैं देखता हूं करिश्ना मेराथन के बाद सर मेरे को प्री एक्जिगेटिव के फीस कितनी है श्रिया इसमें ओफिस में कॉल करना कल बिटा तेक्व आ जाएगा सब डीटेल्स नहीं नहीं उनकी नहीं जो नेवेंबर में जिनका इटी है सर जैईजल कभ लोगे जैईजल का टाइम है अभी आएगा नंबर्स क्रीज होते हैं के वेरिफिकेशन में ना के बराबर चांस होता बेटा नहीं ओन रखा है बन दे गया डेली कब आओगे सर आई गोट फेल्ड ऑन दिस अटेंप सर पुरानी वाली मेरातॉन देख रखी है यह देख तो चलेगा बिटा यह चेंजिस हुए ना अमेंडमेंट आया हूँ है देख लो पिर वीजन ही हो जाएगा ना सोलंकी जी क्रिशन आप टेक्स मेसेज करके रहों को मैं देखता हूँ बाबा नहीं होते है चलेजी शुरू करते हैं आज आईए भाई सबी लोग नमस्ते सचरी काल आजाएए भाई्या सबी लोग नमस्ते नमस्ते सचरी काल दोस्तों नमस्ते आजाएए बड़ी-बड़ी बड़ी-बड़ी-बड़्या चेंजी शुरू करते हैं लेट्स बिगन एविवन हेवी गोपीपल आजाओ पीपल करनेश में देखता हूं बिटा बाद में मैं मैंना तौन के बाद देखता हूं तुम्हारे जो आया हूं है न कॉंस्टूरिशन के कुई मेरा तौन है क्या सब मेरा मिस हुआ है थोड़ा हां वो प्री बैच में चली आजेगे अभी एक बड़ी चलीगे चीड आम शुरु करते हैं आगे का काम आजेगे मेरी चन चली जी अब हमें शिरु करना है विर्थ तर्माट वाइं टिक् żyंपर मैं शुरु खरना हूं सीघव वाइंडिजाटोबावीड तौन हेयोग होगल बडी लालालाhrालाल किसको है बोलू कि छेले भाई ध्यान देंगे इंवरी बना जाएए ना विया स्टाइडिंग विया स्टाइडिंग वाइंडिंग बाई ट्रिबिनल में को पता नहीं क्यों लग रहा है यह इस पारी तुमारे अटेंब में नहीं आएगा देखो ठीक है यह देखो इस बाई अक्षट उसमें रूल्स है बट यही वाले रूलस आप जो मैंने करा है वो लिखोगे चलेगा बेटा ठीक है अक्षट उसके रूलस आएं बट वह मैंने जो आपको करा है आप वही सेम करोगे ना आपको बूरमार्क्स मिलेंगे डोंट वरी चलिए जी आजए जल्दी से आजए दोस्त वाइस बढ़ाओ बिटा वाइस अल्रेडी बोत है बोत अवाज है इससे जादा क्या बढ़ाओ अभी चलिए लेट्स बिगिन हां हां जी वाइंडिग अबन्य चुरू कर रहा है बहतनी नोट दे दूंगा वेकाई आपको चलिए आजरीए लेट्स बिगिन चलिए लेट्स बिकिन छेली भाइ आजरीए अब ध्यान देंगे वाइंडिग ग्रिंग जुब्नाल कुण जो नुख मुण करता है ध्यान देना, खेक हैं में ट्रिबिनल कंपनी को wind up करदेगा सबसे हैं, सबसे पहला है अगर कंपनी ने special resolution pass कि या और बोला कि मुझे winding up गर Tribunal करवाना है पहला case है अगर से कंपनी ने special resolution pass किया और बोला मुझे winding up करवाना है आप से तो ये case है दूसरा case है अगर company sovereignty integrity of India के खिलाफ काम कर रही है या फिर security of state के खिलाफ काम कर रही है या फिर friendly relation with foreign state या फिर public order decency morality ये सब के खिलाफ अगर company काम कर रही है तो भी ऐसे cases में criminal company को wind up कर देगा कि अगर से company ने special resolution पास किया और बोला कि मुझे आपके दोरा wind up होना है पहला ये case है दूसरा case है कि अगर company काम कर रही है sovereignty integrity of India के अगेंस वतलब company देश द्रोई company है ठीक है सुरक्षा के अगेंस काम कर रही है friendly relation with foreign state के अगेंस काम कर रही है public order, decency, morality ये सब के अगेंस company काम कर रही है ऐसे cases में भी ट्रिबिनल company को wind up कर सकता है third case है ध्यान देना सभी लोग बेटे सभी लोग पास समझी है अगर से special resolution पास किया पहला case है दोसरा case है company काम जो कर रही है वो sovereignty integrity of India के अगेंस काम कर रही है security of state के अगेंस काम कर रही है friendly relation with foreign state के अगेंस काम कर रही है public order, decency, morality के खिलाब कर रही है अगर ये सारे काम है तो भी ट्रिबिनल company को wind up कर सकता है ठीक है मतलब कोई company है जो you know अब ऐसे काम कर रही है जो ऐसे बात समझ हो गई कि भाया मतलब जिससे सुरक्षा भंग हो सकती है ठीक है देश दुरोई company है बंब्लास के planning करती है ऐसे काम कर रही है जिसमें जैसे वो क्याना में इसका शिलपा शिट्टी का पती राज कुंदरा जैसे वीडियो वीडियो बनाने वाले गंदी मतलब समझ दो ना गंदी वीडियोस में अब काम करते हो ठीक है अब ऐसे केसे में दिसेंड नहीं है ग्रुवर्मेंट इन्होंने जाके गश्राइब क रेत की तो में दॉस में आ दौस दा वे झांट maior जाक बताया है अधरी तो बहुत Bisť भी ट्रीह उस कंपनी को वंद आप कर सकता है आरט ऐसल की परसं और से ने जाकर ट्रिबियोस में दौन ने जाका यह चीज़। कम classics है इनके तो misconduct है ठीक है यह तो fraudulent unlawful काम कर रहे है तो भी ट्रिबिनल उन company को wind up कर सकता है next है बेटे अगर से company ने लगातार पांच साल लगातार ठीक है consecutive लगातार पांच साल financial statement या annual written file नहीं किया लगातार पांच साल financial statement या invalidant file नहीं किया और last है last है अगर just या equitable है मतलब कोई reason है क्या है बेटे कोई कोई reason है मतलब नियाय और समानता के लिए भी ऐसे cases में ट्रिबिनल company को wind up कर सकता है section 271 ट्रिबिनल कब-कब किसी company को wind up कर सकता है section 271 important है ध्यान दीजिए बेटा सभी लो कब-कब ट्रिबिनल किसी company को wind up कर सकता है समझे बात को प्यार महबत से पहला case अगर company ने क्या पास किया special resolution और बोलिए मुझे wind up होना है पहला case है दूसरा case है companies working against the sovereignty of India security of state friendly relation with foreign state public order decency morality दूसरा case है तीसरा case है कि रजिस्ट्रार ने complain किया या फिर complain किस ने किया रजिस्ट्रार नहीं या फिर complain जो किया वो किया रजिस्ट्रार नहीं या फिर any person authorized by center government ने और क्या बोला कि भाई ये company fraud करती है misconduct कर रही है unlawful काम कर रही है तो ऐसे cases में भी क्या उसको wind up किया जा सकते आंसर इस या फिर लगा थार पांच साल से company ने financial statement एंवर रिटन फाइल ने किये और लास्ट है जस्ट अन इक्विटेबल है लास्ट के भीटा कर क्या है जस्ट अन इक्विटेबल यह पांच cases में ट्रिबिनल किसी company को wind up कर साता है section कौन सा है section कौन सा है 271 the section is 271 section कौन सा बोलिए 271 इजी है वोलो है ना कवी तक है रिए सर्व तूसी यह उता ना वेटा टू यह उसमें था dormant company के case में ठीक है और वो इसमें था क्या बोलते है स्ट्राइक अब इसमें पांच साली यह तिए अभी याद रखो सभी लोग बर्ले जल्दी बैच जाओ ना बैच जाओ ना इतना लेट के वांते हो सवा दो कदू बिश पचिश कर देते हो तुम लोग अब तो बहुत बहुत लेट आते है बेटा तुम कल से दिख जा तुम एरेको लेट तेरी वाट नहीं लगाया तो देखना मैंने हाँ भी बैच चुप चाओ यहीं बैच कोई नहीं बैच चुप चाओ वाँ पर टेप इस पर बैच बैच जा हाँ बस ऐसी रहना अब ओई हीरो तुम आ क्या बाहर मेला लगा हुआ हाँ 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 गोट में उठाके वाले चली आजाओ अभी ध्यान देना जीए अभी ध्यान दे सुनना क्या बोलता है स्टैग एंट्री तीने जाव यहां कपली जोड़ी हैं बहुते वैसे हैं यहां सब कपली हैं और क्लास में वैसे हमारे क्लास में दोसों में से 170 तो लड़किया होगी 160 लड़के विचारे कितने से हैं चली आईए चली आईए जल्दी बैटी है यार चली शुरू करते हैं आजओ सुना ध्यान देना ओ बड़ीस आईए बड़ीस चली बड़ीस जै कहता है गोद में बैटने देते हो क्लास में हाँ बैटन देते हैं आजा लेकिन इतरा इतरा एक मिनिट इतरा एक मिनिट इतरा गोद इसकी योगी चलेगा तरको अब ध्यान देना आजए अभी ध्यान से सुनना वेटे तो ट्रिबिनल कपकब किसी कमणी को वाइंड अप कर सकती है देगी भाई बहुत प्यार मभबत से अगर से कमने ने क्या पास किया है स्पैशल रिजालेशन और बोला कि मुझे तुम से क्या होना है वाइंड अप मुझे तुम से वाइंड अप होना पहला ही किसे दूसरा कंपनी जो काम कर दिए वो काम कर दिए अगेंस दा सोवनेटी इंडिया सेक्योरिटी और स्टेट प्रेंटलिशन देट पॉरें स्टेट पब्लिक ओडर डिसेंसी मॉरालिटी तीसरा है रजिस्ट्रार या फिर इनी परसां अनग्रान बेधा सेंटरल गwestनया और सि्ट्र्र इस ऑनमेंट काम करती है्या या वैंडर या फिर ने पात साल से लागा ढ़िए तर प्हां इंडिय में अचैनल स्टेट्मेंट्स या एय। डिर टीन तो हाया ना यह सब्सक्राइब कर सकता है यह एप्लिकेशन देने कौन जाएगा ध्यान देना एप्लिकेशन देने जाती है या तो कंपनी खुद या तो जाते हैं कॉंट्रिबिटरी मतलब जिसको पैसा लेना है कम्री से या तो इन दोने से कोई भी ठीक है या तो फिर ध्यान देना बेटा आप लेट है क्यों आए क्यों आए लेट इतना हां क्या करते हो यार सवा दो बोला है दो चब्विस होगी एक घंट लोगों के साथ है कि चलिए आईए भाई कि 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 कितने इसको उठा उसको बैठो इसके उपर बैठो उसके बाजू में बैठना तू अपने वाली के साथ बैठ बैठ बस आ जाई नहीं है तेरी वाली आई एगे हैं आचा कहीं और बैठी है अचा कहीं और बैठी है मन लग रहा है कि नीद लग रहा है ना चली जी आपकी आग्या होता हूं शुरू करें पक्का जी सब्सेटल डाउन हो गए हैं क्यों राजपाली आदा हो चली आजाओ अब ध्यान देना तो भाईया ध्यान दोस्तों तो कौन-कौन जाए अप्लिकेशन लेकि ट्रेपिनल के पास की कंपनी को बन करोगा तो कंपनी खुद जाएगी या तो कौन्टरिवर्टरी जाएंगे अचा रजिस्टर भी जा सकता है क्या अंसर इस एस एनी पर्सन ऑटरेश भी जा सकता है अंसर इस ध्यान देना यह पॉइंट बड़ा जा सकते हैं ऐसे केस में सेंटर गॉर्मेंट स्टेट गॉर्मेंट खुद ठीक है 272 कि कौन जाएगा एप्लिकेशन लेकि ट्रिविनल के पास की वाइंड अप करो तो कंपनी खुद जा सकती है कॉन्टरिटरी या रजिस्ट्रान या फिर एनी परसन ऑटरेश भी सेंटर ग वाइंड गब ट्रिमिनल कब कर सकता अगर कमनी ने स्पेशल लुशन पास किया पुझा मुझे वाइंड अप कर रो दोसरा इफ कम्नी वाकिंग अगेंस दा सवनेट इंटी के टीटिव एंडिया शिक्योरिटी ऑस्टेट फिरेंड इलिशन इप्रें इस्टेट पब्लिक काऊऀंड चाल रहे है है चल भई कंडी ग्रशन को क्या करो wind up करो चौता केस है अगर 5 साल से कमनी ने financial statement या annual return file ने किया और last अगर just and equal समानता के लिए ज़रूरी है समानता मतलब वह ली नहीं वह ली समानता नहीं equality justice के लिए ज़रूरी है wind up करना तो फिर wind up करेंगे answer is yes कौन कौन जाएगा application लेके company या तो contributory या तो जो हो में से कोई भी या तो registrar या तो any person authorized by central government central government state government खुद भी जा सकते है न अगर से कौन सा case है ये वाला case है ठीक है में ने शड़ो ध्यान देना आप सभी लोग अगर से company जाती है तो statement of affairs लेके जाएगी company जाती है तो क्या लेके जाएगी statement of affairs registrar जाता है तो permission लेके जाएगा central government की registrar जाता है तो क्या लेके जाएगा permission किस की central government की registrar जाता है तो permission लेके जाएगा central government की ठीक है ना मन लग रहा है तो हाज वक्सकर न हाट न्हां थीक है ओके नेंस्ट ध्यान देना सबी लोग श्बिट्रिश्ट भीज ए ध्यान देना सबी लोग ठिविनल जो है ट्र उपिनल 90डस के अंदर 90डस के इंदर या तो डिस्मिस कर देगा अप्लिकेशन डिस्मिश बंदो को बन कराने निकलो या तो बंद कर देगा तो नहीं है अभी कंपनी काम चलने दो यह अभी बंद कर दो या वट या तो लिक्विडेटर पॉइंट कर सकता है winding up order देने के पहले ही या तो winding up को order दे सकता है या तो जो order देना चाहिए दे सकता है tribunal 90 days के अंदर जब से application दिविली उसको पांच प्रकार के order दे सकता है या तो क्या करतेगा dismiss या तो हाँ चलिए आजएए सर प्यार व्यार सब मोम आया है लड़किया टेंथ डिजिट का मोबाइल नंबर नहीं दे रही और फिर जिंदगी भर साथ क्या देगी पढ़ाई कर लें वेटा चलिए पढ़ाई कर लें अब आयो आज़ो कि ट्विंट टावर्स गिर रहा है हां दिखा क्यासे ट्विंट टावर्स गिर रहा है कैसे क्या एज ज़्यादा हुए थी चलिए जी ठीए गिरना दो आओ बढ़िया क्या गिर रहा है बेटा वही जो नहीं गिरना चीए था चलिए अभी ध्यान देना ट्रिपिनल नाइंटीडिस के अंदर क्या ओडर देगा या तो दिस्मस कर देगा या तो इंट्रिम ओडर देगा ठीक है ध्यान दीजी सभी लोग दोस्तों जो फाइनल नहीं है ठीक है अभी ध्यान देना सभी लोग प्लीज तो ट्रिविनल अभी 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 अच्छे जो है बेटा मेक्शुर ऐसा करो की क्लास में लर्न हो जाया ठीक है अभी अभी अग्जाम पास में इसलिए आप लोग की फट्र नी रही है जब यही मैं मैं वह थो ना कर एक्जाम के 15 दिन पहले ले ले लिए अथे बैट एह ते है वहां बता सोच लोगा अभी अभी कोई भी दिख्ड़ को में से में को बात इसमे किसने अर् तू खास कर होुए तू भी हां तेर कोई जी बोल रहा है इधर में लिए इधर मात dart states करके थे तक विवो घ्रीility यहां अभी बत दिखे मेरे को यह कोई बी दिखा मेरे को बात करते हुए कि ठीक है का टून नेट वर्क अभी ध्यान देना जाए यह सुनिए ध्यान से त्रिमिनल जो है ध्यान सुनना सबी लोग 90 डेस्के अंदर बेटे याद रखना 90 डेस्के अंदर ट्रिबिनल ओडर देगा या तो डिस्मिस कर देगा तो को इंटी मोडर देगा प्रोविजनल ल का देगा अगर वाइंडिक अंका को डर आता है तो मानेंके था कुरेतर है थी याद हुआ रहला इस बात को अभी तक वह पर प्यार महा बचसे तो प्र लो लास्ट वार इतनी बार जो मैंने थीक है अगर जो है किसी कमनी को अगर कमनी ने स्पेशल रिजुन टास्क कि गई कब दूसरा है एफ कमनी वोखिंग अगेस्ट इंटेग्रेट अफ इंडिया सिक्योरिटी ऑफ स्टेट फॉरें स्टेट पॉब्लिक अदर डिसेंसी मोरालिटी एफ का रोसी या फिर कौन जिकर जाला गया एनी परसों ऑथराइस वा सेंटर गॉवर्मेंट ठीक है क्या बोलने जाके कि कंपनी कम कर रही है मिसकंड़ कर रही है चौता है कंपनी ने पांच सल से क्या पाल नहीं गया फिनांशल स्टेटमेंट या एन्वल रिटर्न और लास कौन सा है यह लास कौन सा फ जस्तन इक्वीटेबल है कौन-कौन जा सकते एप्लिकेशन लेगे कंपनी कॉंट्रिप्रिटरी दोनों में से कोई भी रजिस्टर एनी परसों और ऑफराइस यह सेंट्रल गोवर्मेंट सेंटर गोर्मेंट सेंट्ड गोवर्मेंट खुद भी जा सकते हैं येस अगर से बी वाला केस है 271 के बी वाला है इसके इसके इंदर क्या ओडर देगा या तो का ट्रीव छे खांक कर देगा या तो कोई इंट्रीम ओडर देगा या तो सब्सक्राइब कर county को या तो वाइंडि रखना बात को आपड चूपुट्पूल रो Westminster 60 days के अंदर जब से liquidation का order आया 60 days के अंदर एक report देगा tribunal को उस report में होती है बड़ी सारी चीजें आपको 6 चीजे याद रखनी है ठीक है liquidator 60 दिन के अंदर बेटे criminal को एक report देता है जब से winding up का order आया तो उसमें बड़ी सारी चीजने लिखी हुई है, आपको कोई 6 चीजने रखने हैं, जो भी आपको अच्छी लगे है, जैसे वो देगा, asset की details, cash in hand कितना है, cash and bank कितना है, ठीक है, valuation report देगा, by registered valuer, capital structure बताएगा, कैसा है, as, कितनी liability है company की, कौन है creditors, कहां रहते हैं, क्या करते हैं, secured है, unsecured है, सब बताएगा, properly अच्छे से separate करके, कितने company को debts लेने के, और कितने chances हैं, वो मिलने के, realize होने के, guarantee company ने कितनी दे रखी है, company के कितने गांट्रेडमांक, intellectual property हैं, company के कितने contact है, joint venture है, collaboration है, company की holding कौन है, subsidiary कौन है, company कितने case file कर रखी है, company पे कितने case file हो रखी है, या, terminal जो देने बोले, वो दे देगा, 60 दिन के अंदर, आपको 6 point याद रखने हैं, ठीक है, बड़े सारे है, 60 दिन के अंदर हो एक report देता है, जब से liquidation का order है, तो उस report में होता क्या है, asset की detail cash in hand कितना cash in bank कितना valuation report, ठीक है, कितना capital है, asset liabilities की details पूरी आती है, liability में किस को पैसा लेना है, कहां रहते हैं, क्या करते हैं, वो लोग secured and unsecured को separate करके, कितना पैसा company देना है, उसके कितने chances है, realization की, ठीक है, guarantee ठीक है, पिर उसके बाद में holding subsidiary की details, फिर उसके बाद कितने cases company पे हैं, company ने कितने case file के हैं, जो भी कौन बोले, tribunal, कोई कितने हाँ रखो, कोई 6, प्यार मभबत से अपने प्यार वाले mark कर लो, जो अच्छे लग रहे हैं, जो भी contract है, contract मतलब है उसका, ठीक है, र्यान देना, तो जितने भी assets है, company के cash in hand कितना है, cash in hand कितना है, valuation report जो registered value ने दिया, capital structure, asset, कितने पैसे देने किया, creator कौन कौन है, कहां कहां रहते है, कितने chances है, पैसे मिलने के, अगर company को पैसे लेना है, guarantee कितने है, trade वाक कितने है, intellectual property कितने है, holding कौन है, subsidiary कौन है, ठीक है, company के, भाईया, क्या कितने है, subsisting contract, joint venture कितने है, contributions कौन कौन है, legal cases कितने चल रहे है, company पे या company ने की है, जो, यह सारी बात में, कौन देगा, liquidator, किस में देगा, report में, कितने दिन के अंदर, side-in, side-in कब से, जब से order आया, रादे, रादे, आओ, next है, ध्यान देना, liquidator तीन हफतों के अंदर, जब से winding up को order आया, liquidation नहीं winding up बोलना चाहिए, मैंने गल्ती से liquidation बोल दिया, जब से winding up को order आया, याद रखना, ठीक है, जब से winding up को order आया, तीन हफतों के अंदर, एक committee बनाएगा, तीन हफतों के अंदर क्या बनाएगा, एक committee जिसके कहते है, winding up committee, क्या कहते है, जिसे बेटे, winding up committee, तीन हफतों के अंदर जब से वाइंडिंग पॉडर एक कमिटी बनाएगा जिसे कहते हैं वाइंडिंग पॉमिटी इसमें कौन कान होंगे इसमें होंगे एक तो ओफीशल लिकुडेटर खुद दूसरे होंगे सिक्याइट क्रेटर के नॉमिनी और तीसरे होंगे प्रोफेशन नॉमिनेटर बAnnतीन लोग होंगे दिन लोग होनँ प्रोफेशन लीकुडेटर और उवसर्ण लीघुडेटर का नॉमिनी और प्रोफेश्चनल नॉमिनेट दॉन में टिरिमन प्र performsnil जोगन ओनडें लिकुडेटर secured creator के nominee और professional nominated by tribunal फिर से बोली कौन होने है official liquidator secured creator के nominee और professional nominated by tribunal फिर से बोलिए official liquidator secured creator के nominee और professional nominated by tribunal फिर से बोलिए official liquidator secured creator के nominee और professional nominated by tribunal once more official liquidator secured creator के nominee और professional nominated by criminal once more official liquidator secured creator के nominee और professional nominated by criminal ये तीन लोगों ने winding up committee में तीन अफ़त के अंदर ये बनती है ये winding up committee का काम क्या होता है तो ये जो committee है वो make sure करती है winding up सही तरीके से चल रहा है पराबर है liquidator को report देना होता है है रिपोर्ट ये दिन होता है कि उसके opinion में कई फ्रॉट तो नहीं हो रहा वह वह उसे make sure करना पड़ता है कि assets की value हम maximize कैसे करेंगे वह हर quarter में report देता है quarter माने anything divided by four is quarter three months is quarter not four months is quarter anything divided by four is quarter खंबाता है ना साइड़े 700 ml का साइड़े 700 का आता ना साइड़े 600 तो साइड़े 600 को divide by four कर ले 180 ml बस 180 ml इस नीप नीप माने नीप नीप वह उसे नीप पे कहते है हिंदी में पवा नीप अचा पवा 1090 मारा knowledge यह नीप एक नीप किते की आती है ना ब्रुबबं पैसे रुबबं में देसी आती है और इसको सारे रेट पता है वह रेट बता देता हूं अर दारू का रेट पुछ लो से पूछ लो बस क्यों सारे रूगर रेट बता देगा बता बलेक डॉप किते का था खमा अजय है वह रेट लेट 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 लेड लेट लेट लेपरट देटा है और आपने दीचर कि रिस्पेक्ट करो आज़ा है अभी बढ़ाई करते हैं अब ध्यांद देना वेडिस अभी लो इनी सुर ना इंसरों शॉनåon this is लिए टर्ब लेकुवेंटर बेर में रिपर्ट देता है और यह बताता है कि कैसा चल रहा है काम मयं और को क्रís यह बाइबर की ब्राबल एक जर्रोंकर सबसे पहले चीज क्या होती है ऑफिशल लिक्विडेटर बात तीन लोग होते हैं वाइंडिंग अप कमिटी में प्रफेशनल लॉमिनेट इड़ लिक्वेटर हमेशा रिपोर्ट देता है कि उसके उपीनियन में कोई फ्रॉंट तो नहीं है कैसे एसेट को मैक्सिमाइज कर सक सकते हैं हर कॉर्टर में रिपोर्ट देता है कि वाइंडिंग अब का काम कैसा चल रहा है बराबर फिर एक बार लिक्वेटर एप्लिकेशन दे देता है कि सब काम होगा तो डिजॉल कर दो तो ट्रिबिनल डिजॉलूशन का ओडर देता है और कंपनी वाह से खताम वाइंड तक क्लास मिस नहीं की है लेकिन सेल स्टेडी नहीं किया पर आज से मैंने सेल स्टेडी किया तो पॉस पास हो जाओंगा हो जाओंगे यह बच्चे एक्जाम के दस दिन भी पूस्ते सार अभी तक कुछ नहीं पढ़ा था आप पास पहड़ाई चालू करनों तो पास हो अब है वो देही थी देवता नहीं था है वो इस्त्री थी इतना बड़ा चैनल था उनका और लिखा क्या था हाउ टू पास सी एस एक्जिकेटिव एंग टेंडेज वाह इस्त्री हो सानाम भाईया दस दिन में पढ़के एक्जिकेटिव निकाल रहे हैं हम गड़ हैं चार म देना वेटे आजाईये सवराप SBC पार्टे और बागी के रिविजन कप करा हो गया अरे टाइम है भाईया समय आपी अब इस पर ध्यान दीजिए आप आजिए तो वाइंडिगा में ट्रिबिनल सेक्शन 271 ध्यान देना सेक्शन 271 कहता है सेक्शन 271 कहता है द्यान देना स बोलिए मुझे ट्रिबिनल के दौरा माइंड अप होना है पहला ही किस हो गया दूसरा है दूसरा है कंपनी इस वरकिंगे सब्सक्राइब इंडिया सेक्वरिटी ऑफ स्टेट फ्रेंड इलेशन इस पॉरें स्टेट डिसन सी मुरालिटी पब्लिक और क्या गेंस काम कर तो भी किविन वाइंड आप कर सकता है तीसरा है अगर रजिस्टार या नी परसान उत्राइब बासेंटर गोर्मेंट चले गए बोले कंपनी फ्रॉड इलें काम कर दी मिस्कंटक काम कर दी बंद करो तो भी बंद उसकर सकते हैं पाथ साल से कमणी ने फिनांशल सेट्में क्या है कि ने अनुऊ इंवल रेटन फाइल नहीं किया और लास या zona just और ऑ्र सकत अन जा सकता है एकलिक पुर्विटिटी वाला गुड नेक्स्ट नेक्स्ट ए तो स्टेट्मेंट ऑफ्यर लेके जाएगी रिजिस्टर जाता है तो इनकी परमीशन लेकर जाएगा तो प्रिपिनल कि अंदर 90 देज के अंदर या तो डिस्मेस कर देगा एंटम अधर प्रोविजिनल लिक्विटर प कितना है केश्ट अंद कितना है वेलुशान रिपोट क्या है ज republican कितना है तेगे उसके बाद में लयाड़ीति इस कितनी है बराभर जी holds औलिए अइयस प्राइड के बार्वर्णा कहंक टेंदा रहते हैं वो लो कोट्रीं T duplicate इंट्री प्राफ्रटी क्राइटर का नौ मीनी और सब्सक्राइटर का नौ मिनी और प्रफेशनाल नौमीनेटर वा वेरी गुड ठीक है फ्रफेशनाल लोमेनेटर वा रूआपन। also क्या हो गय में बशार है और हैं ये क्लें हैं याद कर रहा तैस अ किया होगे है है हूँ ऐसा क्या होगे उसको क्या से याद करता है तो बता है सब्सक्राइब कुछ भी ध्यान दो भई या अभी ध्यान देन अब ध्यान देन अश्ट तीन लोग ओते हैं में इंडिंग अप कमिटी में कौन-कौन अफिचल लिक्विडेटर सेक्याइट करेड़ का नॉमिनी और प्रफेशनल नॉमिनेटेट वाय ट्रिबिनल ट्रिबिनल रिपोर्ट देता अपनी कि उसको पिनल तो नहीं है एसेट की वेल्यू कैसे मैक्सिमाइज कर सकते हैं हर कौटर में रिपोर्ट देता है निह एनींग मेंसेंटोमेंट उसके बाद में सिरफ यदिशन रहने में किसे एडिशन हैं लिकीन इदीशन है पिपि आयड प्य कि और फास्टर debate ब्रूम vaig 1900e वां ही अग्जाम में still we have to learn section अगकर करो तो अचह है स्वाउ-ट केफा है है हाव तो क्वालिफाइस एक्जिक्टिव इंजस्ट फिफ्टीन देज वन मस्ट टटी फॉर फाइव सिक्स आरड दे नोट तो भी प्रिपेड इन ब्रीफ गिव एट लिस्टु मॉक टेस्ट बिफॉर अपेरिंग एग्जाम प्रिपेर बस बेटा तो क्यों देख रहा है म आज़े बिटा नेक्स्ट विटा अमन विटा कौन को नपड़ाइ कर सकता है तो कंपनी कोई भी जिसको पैसा लेना है तो प्रिकार जिस्ट्वर सेंटर गवर्नमेंट सेंटर गवर्मेंट सेंटर गवर्मेंट फिफुद अगर वो शेक्ट्टन 271 के लौस B का लाला क्लॉ में आप पूर्वा कह रहा है यह वो देवी जी के लाइन है अच्छा देवी जी के लाइन है चलो गुड़ा आ रहे है नेक्स्ट वह नहीं हमें ना वाइंडिंग में सेंट्र गुमेंट को कई बना आपके आपके सर पर बाइडन जादा हो जाए तो आप किसी और को दे देते करल लेता है एनयर्जी है दिए र्स्तों रिदे ड्रीविकान का नगिया उसकी इतने वाले इतने वाले इतने वाले इतने वाले समझेज थोड़ा को सब मेरे ब्सक्रमावैं बोली है मैं हो ना सरकार ठाई सब्सक्राइब वोली कुछ वइंडिंग आप मैं भी कर दो सरकार ने कहा कि ऐसी कम्पनी जिनका देपॉसिट 25 लाग तक है आउटस्टेंडिंग या फिर जिनका लोन पचास लाग तक है या फिर तरनोवर पचास करोर तक है या फिर पेड़ अप करोड तक है ऐसी कमपनी को बोलो मेरे पास आ जाएं मैं क्या कर दूँगी उनको? winding up कर दूँगी क्या कर दूँगी उनको? winding up मैं उनको wind up कर दूँगी तुम्हारे पास आने की जुरूरत नहीं मैं ही कर दूँगी उनको खतम ऐसी company जिनका deposit कितना है? 25 लाख loan कितना है? 50 लाख turnover 50 करोड या paid up capital एक करोड फिर से बोलिए deposit 25 लाख loan 50 लाख turnover 50 करोड paid up capital चेक करोड अब कोईशन यह चारो सैटिस्फाय करने की कोई एक कोई एक इसके लिए मैंने रूल्स चेक किया था यह इसके रूल्स है रूल्स में और लिखा हुआ है ठीक है? रूल्स आपको अभी दिखाता हुआ है चेक कर लिए हो मैंने चिंता नहीं कीजिए सिंगे है है ना जी वेरी गुड अभी ध्यान देना सो भाई है deposit 25 लाख loan 50 लाख turnover 50 करोड paid up capital 1 करोड चारो में से अगर कमनी एक भी condition सटिस्फाय कर लेती है तो उसके वो कहाँ चली जा सकती है winding up के लिए by central government सीथा central government के लिए जा सकती है without approaching NCLT बिना NCLT जाए आचा आपको यह जो rules है winding up rules 2020 इसके सिर्फ highlights दिये हुए ठीक है? क्या दिये हुए सिर्फ highlights in depth नहीं है वो आप पढ़ते हो professional में आजी है next मेंटा आपकी book value एक करोर तक होनी चीए उससे उपर होई तो tribunal जाओ एक करोर तक book value होनी चीए तभी आप जा सकती हो किसके पास में? center government के पास otherwise कहां जाओ tribunal मत आओ सरकार कहती है मेरे पास तभी आना जब एक करोर तक book value book value of assets books of account में assets की value एक करोर होनी चीए उसके ओपर होई तो भी आप टर्बिनल जाओ उससे कम होई तो आजाओ मेरे पास अचा इसमें सारे rules audit को लेके filing को लेके सब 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 जितने भी rules हैं सब central government डिखती है instead of NCLT audit के rules filing के rules account के rules assets कैसे dispose होंगे सब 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 कौन देखेगी central government इसमें meeting कैसे होगी creditor की सब कौन बताइगी central बताए हूँ ए degli rules में बताया हूँ है कौन creditor वोर्ट कर सकते हैं कब नहीं कर सकते कौन creditor की meeting कब कब होगी सब रूल्स में बताया हुगा है जितना भी पैसा company liquidator के पास होगा वो सब हम रख देंगे हम सोच सब हम रख देंगे किसी bank में schedule bank में या फिर government securities में invest कर देंगे बतब कि company का जितना भी पैसा होगा वो कहा invest कर देंगे या तो government security में या तो फिर interest bearing deposit in any schedule bank बैंक में deposit कर देंगे जा interest मिले हाया ना जितना भी company का पैसा होगा या तो क्या करेंगे government security में invest कर देंगे या तो फिर schedule bank में डाल देंगे हाया ना थन लगरी एसी बन करो ना यार करो ना तोड़ा प्लीज ना बस यह वाला बन कर दो बाकि तुमको जो करने गरो अभी ध्यान देना जाए यह तुमको इधर वाला संदी नहीं लगरी तुमको नहीं लगरी तोड़ा सा काम चलाओ ना चलिए नेक्स्ट है इसमें लिक्वough замеч him करेगा काओ naarサम in 현ie का बुक्स में टरृटी आखिम करेगा संदैंद रॉट्यूट्स में उपकिश हैं और उस बक्रिट कई अप्सें आपने क्लेम कैसे प्रूफ करेंगे तक सब सिक्टिरल्स में बटाया हुआ दोस्तों याद रखना धर सक्तु यह ए ना यू मैं यह थोड़ी आएगा अंदर से दिखेंगें तो पर्णिन शुक दो पर से बिन्हेन सुक मेरा मतलब आऍए जाता है आज दिखें किमारी सबी लोग कम आप जा सकते हैं न्सेल टी बिना एंसेल टीजा कहां जा सकते हैं जाता है लाओन पचास लाओन पर्णवर पचास करोड प्रेट एक बहुत अधिशन सब्सक्रा करती सीजी के पास चले जा सकते हो ठीक है है याद रखना σεंट्रावीज देकोय Well here we go इसमें अरी मीटिकन की करेंगे इसमें देनिय। और सकते हां जासी परची से अरानों जासी पारखर मतावज़ल पेंगा चाइड किस तरीके सी नीप कर सकते है संभितावा हुआ रोकर में नाधी का यह थैरेची से वरीट that तो किस तरीके से करेंगे अगर किसी क्रेटर को रिजेक्ट हो गया क्लेम तो वह ट्रिबिनल के पास अपील कर सकते हैं इसका एट दिया हुआ इसमें ठीक है यह क्यों आया था था कि हम बर्डन शिफ्ट करना चाहते हैं किस से किसको एं सी एली ती से सेंटरल गोर्मेंट को विए ठूशिफ्ट वी वी वांट शिफ्ट बर्डन फॉम एं सी एल्टी तो संटरल गों में पहले तो यह कम्पनीया बताओ कॉन कॉन सी जा सकती दिपॉसिट जिसनका उत्स्टेंडिंग अप्टू 25 लाग लोन ऑट्स्टेंग अप कि अगुंगी Mutta नहीं कर सकता इस नो वोट कर सकता कॉछ नहीं कर सकता इसमें बता हुआ है कि पैसा जो है वह कहा पे हम रखेंगे कैसा हरा रखते है या तो सक्ट बैंक में pend来 इसमें इसमें बता हैAnteau वे दीख स्कुरींटार में इसमी इसमें करे और केसि प्रुंगा और कि एंसी एल्ट टेटो सेंट्रल गवर्म यह कोश्च न एक्जाम के लिए पढ़ेंड है यह पूछा हुआ है दो बार यह कोश्चिन पूछा हुआ यह थे डो बार पूछा हुआ है जी हाँ नहीं तो लेकिन यहां जो दिया है वहीं कर सकते हैं बस आचा अभी सुनिए का दियान से सभी लोग पीपल यहां तक यह कोश्चन कैसे आता है एक्जाम में डारेक पूछा गया था एक बार कि यह वाया वैंडिंग अब सेंटर को में बता और एक बार पूछा गया था कंपनी है उ तो कूश्या ना इस और के पूछ गये थैं थिक है मिने यालकी बादें के लिए रहे पक्कश आजेशो circuits रेश्यक्न डेशां-भरट पोरसंट वेरी शोग स्टों बेरीवेरी मेरी फुर्फ अभी हमने डो चीज करते है कि एस अर्ट पी करते हैं चाइक करते हैं फिर यह औ सोनों के बाद में कुछ बेसिक सी चीजे करते हैं फिर वाइंड अप करते हैं ठीक हो जाएगा जल्दी हो जाएगा कितने स्पांच घंटे हो गया जिसमें एक घंटे का बरेक मालो चार घंटे हमने पढ़ाईगी यह समझो ठीक है शिद्रत से ठीक है शिद्रत से जो पढ़ी से होली खेल रहे हैं वो अब हैवी कॉली है नो अच फेटी है चले हां अब बाई ऐसी बहुत वो अजीव दिख रहा था खोड़ा चले आई यह भाई आए ओके आगा हूं ठीक आईए सर बीपीर पी फास्ट्रेक पूरा याद है देखना जरूरी है एक टॉपिक रहा तो फिर कर लूँ आप बताओ मीतु कुमारी जी आप देखिए अपने साफ से अगर आपको आता है तो रहने दीजिए आप बियर्ड किंग हो कुछ भी चली आईए ओके आजी भाई लेट्स बिंगिन एविवन नहीं कर ज़रूरत है ठीक है ना यार बच्चे कह रहे हैं हेयर क प्रेटिंग की ज़रूरत है आपको चेली आजएगे ओके लाइट्स बिंगिन हांजी हांजी बेटा फैविकॉल की होली बंद करो हो और यार जिसकी भी होगी वह हो बंद करो हो इस पर आईए गलत बात है हो कुछी मूवी में देखा ना उस कलर की होली तेलते हो है हाँ हा अब बहुत पहले देखी दिए बहुत पहले देखी दिए चली आईए जी नमस्ते सच्रीका लाजेगे पीपी आयारपी प्री पैक्ट इंसल्वेंसी रिजुलिशन प्रसेस बेटा पीपी आयारप यहां से सीजियर्स हो जाए पीपी आयारपी और फास्ट्रेक दोनों इतना कर ले ना आपका बेड़ाव पार हो जाएगा सबसे पीपी आयरपी पीपी आयरपी जो है सब प्रीपार्ड इंसल्वेंसी रिजुलिशन प्रसेस ये एक वन टाइम सेटलमेंट के साथ में अपॉर्चुनेटी दी जाती है MSME को कि वो रिजॉल्व कर ले अपनी इंस आता हूं लेकिन MSME अगर कोई आप यह समझेगे क्यों MSME है इनकी लिमिट है ठीक है कि कौन MSME में आएगा कौन नी आएगा पाइट बी में पड़ते हैं बस इतना है अब कोई MSME है अगर आपने नहीं पता है आपको MSME कौन है इसलिए कह रहा हूं पाइट B पर बढ़ेंगे हो MSME अगर कोई है तो अगर मानलो उसने पैसा नहीं दे रही अपने क्रेटर को तो वो और उनके क्रेटर साथ में मिलके सैटलमेंट कर सकते हैं उसे कहते हैं, Base Resolution Plan, वो साथ में मिलके बना सकते हैं, क्या बना सकते हैं, Base Resolution Plan, और वो NCLT को बोलेंगे, कि देखो हमारे पास एक Base Resolution Plan है, जिसके तहट हम हमारे Creator को पैसा नहीं दे पा रहे थे, लेकिन एक हमारे पास Base Resolution Plan है, जिसमें एक Third Party है, या वो Creator है, जो इतने पैसे ल कि देनência देना eapp, इसी बना से करें, बना सकते हैं, समंझ नहीं घृड़ करने वाला है. तो हमने बना एक base resolution plan क्या बना है बोलिए? base resolution plan और वो लेकर हम चलेगा NCLT और हमने बुला NCLT को, hey NCLT कि भीया हमारे पास एक settlement क्रेटर के साथ में, यह एक opportunity करती है MSME को कि वो अपनी insolvency resolve कर सकती है with the approval of home adjudicating authority but सबसे पहले इसमें यह आता है दियान से सुनना, ठीक है? सबसे पहले इसमें यह आता है कि कौन इसमें जा सकते है तो minimum default इसमें होना चाहिए 10 लाग जिसको सरकार बढ़ा के 1 करोड कर सकती है अभी की नहीं है याद रखीगा, इसमें minimum default कितना होना चाहिए 10 लाग पीप आयरपी के लिए जाना है तो minimum default कितना होना चाहिए 10 लाग सरकार बढ़ा के कितना कर सकती है? 1 करोड जो अभी करी नहीं है सरकार बढ़ा के इसको 1 करोड कर सकती है अट प्रेजेंट यह कितना है बेटे? 10 लाग minimum 10 लाग का default होना चाहिए it's minimum not maximum minimum 10 लाग का default होना चाहिए तब जाके आप settlement के लिए जा सकती है it's minimum right सरकार बढ़ा के कितना कर सकती है? 1 करोड कौन-कौन नहीं जा सकता कौन-कौन नहीं जा सकता तो जिन्होंने पिछले 3 साल में PPIRP या CIRP किया हुए पिछले 3 साल में क्या किया हुए PPIRP या CIRP या फिर जिसका CIRP अल्वेड ही चल रहा है या फिर जो लिक्विडिशन में है या फिर ऐसी कुछ MSME जो इलिजिबल नहीं है वो as per law कोई MSME को रेस्ट्रिक किया गया वो हमें नहीं है बट अगर उन्हें रेस्ट्रिक किया गया कि वो अपनी insolvency resolve कर सकती है adjudicating authority के approval के साथ इसमें minimum default आपका 10 lakh होना चाहिए सरकार बढ़ा के इसको 1 crore कर सकती है कौन नहीं जा सकता यही चीज़ पूछी गई थी पिछली बार 5 number के लिए कौन नहीं जा सकता यही चीज़ आई थी एक्जाम में कि कौन नहीं जा सकता यह तो जिसने पिछले 3 साल में PPIRP या CRP कंप्लीट किया या फिर जिसका CRP अल्रेडी चल रहा है या फिर जिसका liquidation चल रहा है या फिर जो eligible नहीं है चार लोग apply नहीं कर सकते हैं बुलो कौन है जिसका PPIRP या फिर CRP complete हुआ है पिछले 3 साल में या CRP चल रहा है या फिर liquidation चल रहा है या फिर eligible नहीं है वो लोग apply नहीं कर सकते हैं समझे बात को प्यार मॉबबत से PPIRP एक one time settlement था होंगे MSME, micro small medium enterprise इन लोगों के लिए one time settlement था अपने पैसा नहीं दे पाने तो base resolution plan बनाएंगे उसके यही बताएंगे किस तरीके से कौन कहां से पैसा लाएगा किसको देगा अपने इसाप से सब इंटर्नली डिसाइड कर लेंगे उससे कहते है base resolution plan और उनकी insolvency resolve हो जाएगी तस लग का minimum default होना चाहिए जिसको सरकार बढ़ा के कितना कर सकती है एक करोड अब्विसी बात है nclt का approval लगेगा लेकिन कुछ लोग PPRP के लिए नहीं जा सकते नहीं जा सकते नहीं जा सकते बुलो कौन नहीं जा सकते इसमें पिछले टीन साल में क्या किया है PPRP या CRP या जिसका CRP चल रहा है या जिसका liquidation चल रहा है या जो eligible ही नहीं है या जो eligible ही नहीं है ठीक है अच्छा इसमें होता क्या ध्यान देना इसमें जो resolution professional होता है वो financial creator appoint करते है 66% की voting से financial creator याद रखना है इस बात को कि financial creator approve करते है resolution professional का नाम 66% की voting से ठीक है इसमें corporate debtor के majority of director partner declaration देते है ठीक है declaration देते है तीन चीजहों का टीन चीजहों का declaration देते है कि इंस्लिवेंशी प्रफेशनल independent होगा हमारा p42 का intention किसी को Deport करने का नहीं है और हम एपलिगेशन देने 10 दिनों कें अंडर कित्त दिन कें अंदर 90 दिनों केमसे बेसल्यूस बनाते हैं बोलता हैं कि हम नब्वए हे दिन किक्टिन की तर्क्रास देंगे एप्लिकेशन देंगे किसको 66% क्रेटर की अप्रूवल लगती है याद रखेगा इस बात को ठीक है ठीक है जी तो बात समझी है डिजुलुशन प्रोफेशनल को कौन अपॉइंट करते हैं फिनांशियल क्रेटर किसे परसेंट के साथ 66% किस बात का कि हम अप्लिकेशन अब्वे दिन के अंदर देगे हैं हमारा इंटेक्शन किसी को डिफ्रॉट करने का नहीं है हमारा रिजुशन प्रोफेशनल इंडिपेंडेंट होगा करते हैं फिर जाके अप्लिकेशन फाइल होती है इनका टाइम लाइन गया है एक सो बीस दिन के अंदर पीपी आरपी कंप्लीट हो जाना चाहिए एक सो बीस दिन के अंदर याद रखिए एक सो बीस दिन वन ट्वेंटी डेस यानि कि कितने महीने हो गए चार महीनों के अंदर पीपी आरपी कंप्लीट हो जाना चाहिए रिजुशन प्रोफेशनल ने जो रिजुशन प्लान अप्रूफ किया वो 90 देस के अंदर सब्मिट कर देता है जब से पीपी आरपी टर्मिट हो गया तो लिक्वेडिशन होगा अगर PPR टर्मिट होगया तो लिक विडेशन फोन यहीं पर अगर PPR निजन प्लान ऑपप्लान बीच घ厘 सटीन प्लान था वि совершенно mm अगर 90 ए difference के अंदर कोई प्लान अप्लान अप्रूव नहीं हो तो हुआ नाइं टीडेस के आंदर कोई प्लान अप्रूब नहीं atención वो टर्मिनेट कर देंगे और लिक क्वीडीशन और न घंग है डीडिइच्ट उलीक वी डीजह मैं बसक्राइब पिए पीडिट वाइनल होगा हैило सब्सक्राइब नहीं है, 4 लोग apply नहीं कर सकते हैं, जिसने पिछल 3 साल में PPRP ए CRP चल रहा है, जिसका CRP चल रहा है, जिसका CRP चल रहा है, जिस लिक्विडिशर में आ, जो eligible नहीं है, बोला है या ना, बोलो yes or no, wonderful people, resolution professional, याद रखेगा इस बात को, resolution professional जो है मेरी जाना, सभी लोग इस बात को याद रखना जाना, resolution professional जो है, वो appoint होता है, by financial creditor 66% से, majority of director partner declaration देते हैं, हमारा intention किसी को defraud करने का नहीं है, 90 days के अंदर हम application देने वाले हैं, और हम, हमारा resolution professional है, वो independent है, special resolution पास करेंगे, financial creditor 66% से approve करेंगे, time line है, 120 days, 90 days के अंदर, but resolution plan approve हो जाना चाहिए, अगर 90 days में resolution plan approve नहीं हो तो, application देगा, liquidator, मतलब resolution professional for termination of PPRP, and when PPRP is terminated, it means, there is a, there is a, liquidation, अगर PPRP terminate होगा, तो क्या हो जाएगा, liquidation, देखो क्या लिखा है, क्या लिखा है, देखिए, एक मनिट देखे, सभी लोग ध्यान से सुनना, कि, ध्यान देना, अगर से COC ने कोई plan approve नहीं किया, 90 दिन के अंदर, COC ने कोई plan approve नहीं किया, 90 दिनों के अंदर, या COC ने decide कि हमें PPRP terminate करना है, 66% voting से, तो 30 दिन के अंदर adjudicating authority उसे terminate कर देगी, क्या कर देगी, terminate, और एक बार वो terminate हो गया, तो क्या order आएगा, liquidation का, बोली क्या order आएगा, liquidation का, बात समझी है, PPRP है क्य देसी भाषा में आपको समझाओ, तो देसी भाषा में ये है, कि एक company है, MSME, अब वो MSME लोग का पैसा देनी पा रही है, अब भाईया हो क्या रहा है, कि पैसा मिल नहीं रहा है, या बोल रहा है नहीं, वो बोल रहा है दे, बोल रहा है नहीं, तो दोनों मिलके कुछ settlement type कर स क्या बोलते हैं, अब रूफ कर देना यार, बास समझने आप लोग, लेकिन वो COC को अप्रूफ करना पड़ता है, याद रखना 90 दिनों के अंदर, जब से PPRP शुरूओ कितने दिन में अप्रूफ हो जाना चाहिए, 90 दिस के अंदर, 90 दिस के अंदर अप्रूफ करना पड अप्रूफ हो जाना चाहिए, 90 दिनों के अंदर, अप्रूफ हो जाना चाहिए, 90 दिनों के अंदर नहीं हो जाना चाहिए, क्या का ओडर आएगा, टर्मिनेशन का, हम अप्लाइ कर देगा, रिजोलिशन प्रफेशनल के टर्मिनेट कर दो, याद रखना, अगर सी ओसी ने 90 दिनों के अंदर, कोई भी रिजोलिशन प्लैन को अप्रूफ नहीं किया, 90 दिनों के अंदर, या फिर सी ओसी नहीं तिस दिन में, का ओडर जेएगी, टर्मिनेशन, या इक बार टर्मिनेशन का ओडर है, इसका क्या मतलब है इसका मतलब क्या है, जो खाइन, वंडर्फल इसका मतलब क्या है, बनां जो हो ये रहा है, कि उस आज एक या तो settlement करवालेगी या तो वो liquidate होईगी liquidate हमाने assets को बैचेंगे liability को pay off करेंगे अगर settlement हो गया तो अच्छी बात है उसे करें settlement initial level पर जाता है उसे करें base resolution plan इससे अच्छा plan भी आ सकता है, ऐसी बात नहीं अपको ठीक है आजो, COC ज्यान देना resolution professional की meeting कब कब होगी तो अगर 33% लोग request करें कमिटी के तो meeting बुलाएंगे notice period meeting का 3 days होगा और quorum 33% होगी अगर 33% request करेंगे हम meeting बुलाओ तो meeting बुलाना पड़ेगा quorum 33% हो, quorum मतलब minimum members required to be present in a meeting इतने लोग आना ही चाहिए, तो कितना होगा 33% तीन दिन का notice period होगा मतलब क्या notice जज दिन है, उसके तीन दिन पहले notice जाएगी बुला या ना, अगर आप notice बुलाना चाहते हैं, तो कितने लोग को notice देना है 33% को रम भी कितना है, 33% notice period कितना है, 3 days याद रखना, सभी लोग बिटा, सभी लोग याद रखना, जब से PPRP commence हुआ उसके resolution professional जो है, invite कर लेगा resolution plan 21 दिन के अंदर मतलब जब से PPRP शुरुआ, resolution professional क्या invite कर लेगा resolution plan कौन-कौन बचाना चाहता है बचाओ, कौन-कौन इस MSME को बचाना चाहता है 21 दिन के अंदर इंवाइट कर लेगा बोलो कितनी दिन के अंदर बिटा, 21 days के अंदर सारे plans को evaluate करेगा, evaluate मतलब चेक करेगा, किसी एक ब को select करेगा, किसी एक को क्या करेगा? कुशनिगा वर और एक छलिएल रिय करेंगे आप मिटी कमिटी अपूर supuesto करेगी कमीटी यह करेगी अपरू लेकिन कव अपरू करेगी फेटे ईर्डान वेस रिजोलेशन गया तुंप्रेट ना अत्यान आ तर्मिनेशन को और आजाएगा और काम पूरा समाप्त गुडबाइ टाटा टेक्यर स्वीड ड्रीम्स ओल इस फिनिश्ट पीपी इतना ही है आईए आपको चार-पांच बार में याद कर रहा देता हूं आई चार नहीं तो पांच नहीं तो छे बार में तो होई जाएगा नह सब्सक्राइब करने के लिए इंसाल वेंसी इसने पिछले तीन साल में क्या कम्प्लिट किये पीपी आरपी या सियार पी जो जो सी आरपी में है या तो फिर लिक्विडिशन जिसका चल रहा है या तो जो एलिजिबल नहीं है काई के लिए फॉर सब्मेटिंग रिजूलुशन प्लैट हाई या ना आच्छा रिजूलुशन प्रफेशन कौना पॉइंट करता है फिनांशल क्रेटर बाइप्रूवल ऑफ 66% डिक्लेश प्रफेशन कौन होगा एंडीपेंडेट स्पेशल रिजूलुशन पास करते हैं क्रेटर है तो उनका अप्रूवल लेते हैं ठीक है जी 66% से टाइम लिमिट है 120 डेज 90 डेज के अंदर रिजूलुशन प्लैन अप्रूव हो जाना चाहिए अगर नहीं हुआ तो रिजूलु इक वेडेश हर कि मीटिंग कब बोलाएंगे जब 33% लोग रिक्वेस्ट करें कोरम भी कितता होगा 33% नोर्टिस का पिडिट क्या होगा थ्रेज्रेट यादर रखना इस बाद को रिजूलुशन प्लैंड इडवाइट याद रखना इस बात को को resolution plan अगर invite करना है तो स्की last day कितनी होती है बताव कि जो resolution professional होता है जब से PPR बी शुरूआ 21 दिन का time देता है किसके लिए the resolution plan को invite करने के लिए जाओ 21 दिन के अंदर आपने resolution plan दे देना किते दिन के अंदर 21 के अंदर सब आपने plan दे देना last day सारे plans को डान को गाव गया करते हैं अग alиг कोई प्रॆन को अगर घ्र्बوس करते हैं या फ्रमेटेस करतें या बनेशन इसानि या पॉलो है न या प्रिक्राइबार्ट को नया है यह किसके लिए किसका सैटल्मेंट है मैं समी का सैटल्मेंट है किसके साथ क्राइटस के साथ क्राइटस के साथ क्या रिजॉल करना है इन्सॉल्वेंसी मिनिमम डिफॉल्ल कितना है टेन लाइब बढ़ा कितना कर सकते हैं एक करोड कौन अप्लाइब नहीं कर सकते है प्रफेशन को कौन प्रफेशन करता है फिनांशिल क्रेटर कितने वोट के साथ 66% बुल हाया ना आचा पाटनर डिरेक्टर डिकलेशन देते हैं कि भाईया हमारे अप्लिकेशन 90 डिस के अंदर पाइल कर देंगे हमारे इंटेंशन किसी को डिफराउड करने का नहीं है और रि 66% से फिनांशिल क्रेटर अप्रूव करते हैं टाइम लाइंग के हैं 120 डेस अगर से अप्रूव नहीं किया 90 डेस के अंदर तो अगर से एक बार तर्मिनेशन होगा तो काई का ओडर आएगा लिक्वेडेशन मीटिंग सी इनकी बुलाना है कभी अगर से अप्रूव नहीं किया तो फिर टर्मिनेशन होगा तर्मिनेशन हो गया मतलँ लिक्वीडेशन हाँ या ना एक बार देखिए कोई कोई क्या कितने हैं दिक्कत है तो पूछिए देखिए जल्दी से एक बार फड़ा फट सभी लोग यह नोट्स जिनके पास नहीं है मिल जाएंगे टेंशन ना लो करीवाई किना सोना तुमें रब ने बनाया किना सोना तुमें रब ने बनाया किना सोना जी कर वेक दारवां किना सोना शाम भी कोई सर प्लीज बता दो बोथ मॉडिल देना है एंड फर्स मॉडिल का सिर्फ टैक्स रहा है और अभी सेकेंड साट किया है हो जाएका मैंने रिकॉड़िड ले रखा है हो जाएगा सर में हग यू कि थर्टी थर्टी डिस्की टाइम लेंट यहां भी अप्लीके बलोगी नहीं वे आया की गया आया की गया अटक गया चालू हो गया नहीं हुआ नहीं आ रहा है अरे हो गया यह चेली बड़ी आजाएगे आजाएगे को अट्सवाइगा अजाएगे चाली आजाओ आजो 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 आज़ो आज आजो आज़ो आजया यार आजया कौन वह पूसता दो इसको वकट लगाता अ मोट लगाता है का यह सुनो तुम लोग भी को है तुम लोग भी यूट्यूब पे जाके लाइक करना होता लेक्चर को और खतम होने के बाद कमेंड भी करना होता है अकल क्लास में घुशने नहीं दूंगा कमेंड नहीं दिखा तो पहले बता रहा हूं मैं सर सॉल पास्टियर कोशन बेटा वो अलग से करवाऊंगा ते को बोला नहीं मैंने तू मत करना यह लाइक नहीं कमेंड हाँ क्या गुड हाँ क्या यह चली आ जाईए हनी वापिस आज़े सब लो ओके पास्टियर कोशन कराता हूं लास्ट के थोड़े बत कराता हूं आज़े लास्ट में स्क्यूज में परी पर रिवाइस करने फिर फास्ट्रक की तरफ बढ़ते हैं मैराथान खत्मने के बाद जिसने कमेंड किया वो सॉट अका पास है ठीक है है इसको बोलते निंजा टेकन पास्न ज्लवन स्कोथ कमेंड आजगे संहीं अभी जीन देन खास है दिन्दियर को शुद्च के साथ इनसलोमन को रिजॉल करने का विदि अप्रूर्वल फूम एज।ट इंगेटिग ओअथारिटिव इसमें याद रखना कितोंड मिल्न 100史 ओ। मिनिमुम 10 लाइज इसको सरकार बढ़ाखे कितना कर सकती है एक करोर कौन अप्लाइए नहीं कर सकता जिसने पीछ से पिछले तीन साल में PPRP या CRP किया है या जिसका CRP चल रहा है या जिसका लेकृडिशन चल रहा है या जो एलिजिबल नहीं है ठीक है अच्छा याद रखन सब्सक्राइब करने के नहीं है हमारा इंसल्वेंशी प्रोफेशन कौन है इंडीपेंडेट स्पैशल पास करना पड़ेगा फिनांशल क्रेटर का प्रूव लेना पड़ेगा विट 66 परसेंग टाइम लाइन के इसकी 120 डेस या रखना इसकी टाइम लाइन ट्वेंटी डेस है कि 90 डेस में क्या जाना चाहिए रिजुलिशन प्लैन है अगर नहीं थेन्दर तो फाइल करेंगे फ़रवाट ट्रमीनेशन फीपी आरप के लिए फाइल करेंगे अगर सी योची निनिनन इन चांदर रिजुलिशन प्लैन नहीं दिया अप्रूव नहीं किया या फिर 66 प सब्सक्राइब करेंगे अगर अप्रूफ हो गया तो ठीक नहीं हुआ तो फ़र कहां जाएंगे फ़र टर्मिनेशन नहीं हुआ तो कहां जाएंगे फ़र टर्मिनेशन यसार नू अरिशार चलो नेक्स्टैम पास्ट्रेक नेक्स के बिटा पास्ट्रेक है और उसके बाद में छोटी-छोटी सी चीजें बस एक घंटे में में मैक्स तो मैक्स हो जाएगा हां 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 यूटूब लाइक के दिखाता वे डिस compare इसलेर बंद कर दिया उस में अoo है अ सालिया अ सदुनिये ढ़िया येकसे अदेन आ जीए नेक्स्ट Feast track कौनसा एं फास्ट्रेक अभ ध्यान देना बेड़िलिया क्यूं तो कई आर क安 फटाफट करना होता है कई वर समय होता है कम होता है ताम कैसे में निप्टा होता है फ महेच काम कैसे निपटाना पड़ते हैं कई बार फटा फट जल्दी में होते पराबर की नियुक्ष बृधे तो हाँ यह था ऊस यह स्मॉल कमपनी चोटी है तो कितना ही टाइम लेगी है महाल कंपनी है या फिर मालो कूई श्तार्टप और दन पाट्नरूशिप फर्म यह फिर कोई है ओधीर एकrat निस्टेड तand company है जिसका एक क्रोड एक साइथ चाहर यह यह तीन के सघ्री की कमपनी जा सकती यह वर नहीं है तीन कोड़ी में यह सकती बास फास्ट्रेग फास्ट्रेग मतनद काम काम कौन सी है small फिर कौन सी है start-up other than partnership firm फिर अनलिस्टेट कंपनी जिसके assets एक करोड से कम है एक करोड तक है मतला बोलो हाया ना यह सार नो ठीक है ध्यान देना सारे सभी लोग ठीक है कौन कौन सी कंपनी फास्ट्रेक corporate insolvency relation process में जाती है समझते पहली कौन सी है small company company फिर start-up जो partnership firm नहीं है unlisted company जिसका asset size कितना है कि एक करोड जिनका asset size एक करोड है ऐसी unlisted company जिसका asset size कितना है एक करोड बोलाया ना थीक है small company ओग इस टाटप अधर दन partnership firm अनलिस्टेट company जिसका asset size एक करोड से कम है ऐसी जो है यह सब कहां जाती है बोलिए फास्ट्रेक में जा सकती है, फास्ट्रेक में हमें फटा फट करना है, देखो यार, ज्यादा समय नहीं है, ज्यादा समय है, नहीं है, चट मंगनी, पट भिया, रट बच्चा, कई लोग नहीं है, बच्चे कैसे फटा फट होंगे, प्रोसेस तो जल्दी स्टार्ट हो सकती है कि देखना एक मेंट की उन्हेंगीन थेखना व यह फास्ट्रक की टाइम लिमेट के सबनेर्स सरे एस पहला है कि फास्ट्रक खतम हो जाना चीए कि 90 देस के अंदर जब से चुरू हुना है नबये अगर से 90 डेस में खतम नहीं हो रहा है तो और 45 डेस मिल सकते हैं और 45 डेस मिल सकते हैं अगर 75% of COC कह दे हां कितने हां कह दे 75% of COC हां कह दे 75% of COC अगर हां कह दे, तो 45 डेस का एक से इसे का एक सकता है, खोरी से देर का जितनी देर के लिए सोचय दे उस टाइम का extension मिल सकता है, धेना जी याद रखना, तो 90 डेस के लिए सोचा था, लेकिन 45 डेस को और extension मिल सकता है, का answer is yes, बुला है ना, क्या बलना है, हीना खान वाला है ना तू, तो यह ना हीना खान वाला, ये, हीना खान का चहीता, खरश है ना तेरी, नहीं है, उट उट के द देख रहा है, गदा, वही नमूना लगता है, कि मेरे को भी बता है, अलगी है वो, तूसको देख ले, हो ठोट के, सब एक दूसरे को ठोट के जाग जाग के देख लो है, नस्ट लोगो, नस्ट, हाँ, आचा है, पीप, फास्ट्रेक, सी आ एर्पी का टाइम लाइन के बोल ओल इस से अपुर लेकिे 45 देटि उयर्ट सकता है, एर्टेटे णेर आढ़ी है, देगी 45 देटेटि का टेटिय 이제 का बाइन टेटिए, डिल भी इस बार यह कोश्चन लिख लो आ रहा है कि कौन कौन जा सकता है फास्ट ट्रेक में और टाइम लाइन के दोनों में से कोशन कौन कौन जा सकता है बदाइए स्मॉल स्टार्ट अधर देन पार्टनर्शिप फर्म अनलिस्टेट जिसका एसेट एक करोड के उपर नहीं है फिर से बताइए स्मॉल कंपनी स्टार्ट अधर देन पार्टनर्शिप फर्म अनलिस्टेट कंपनी जिसका एसेट साइज एक करोड के उपर नहीं है यह तीन लोग जा सकते हैं वो लो हाँ या ना इसी नभी दिन के अंदर बुरी प्रोसेस खतम होनी चाहिए वन टाम एक्स्टेंशन मिल सकता है 45 देस का एड़ विल भी आवन टाइम ओनली इसी शलो नेक्स्ट है किस मैनर में जाएंगे अपलाई करने तो एप्लिकेशन लेके जाएंगे या तो है ना एप्लिकेशन लेक आंगे डिफॉल्टवा है को अपोर प्रोफ लेकर जाएंगे और जो education स्वेक्वर को लेकर जाएंगे क्या कं लेकर जाएंगे एपलिकेशन लेकर जाएंगे डेम लाइक श्नरी framework इसे तुमानाना लगा है मेरा को जब से वह उसकी ऊंग्लिकर ज्वाँ कुलना बहा रहा है क्यों रहें नहीं गुस्तों गड़ बड़ लग रहा है मैं जब सब रोटीस कर रहा हूं मैं कुछ ना कुछ उस्तों है भाई जूट उनलाइन वालों भी तो देखें यह दो सब्सक्राइब यह क्या कर रहा है क्या कर रहे हैं चल क्या रहे हैं यह क्या है यह दो क्या वारे देश वासियों से मिलो एक और नमूना वैठा दिखाता हूं तुम्हारे को यह देखो एक और नमूना वैठा यह अलग नमूना है वो और तुम्हारे को हमारे क्लास के कनहियां से मिलाता हूं देखो यह हमारा कनहियां कनहियां उसके आजू-बाजू में सिर्फ और सिर्फ गोपियां ही दिखती है वास्ट्रेक के लिए जाओंगे तेक हैं survived जब आफ फास्ट्रेक के लिए जाओंगे दोस्तों थेक्स है इस अपांस अपिश्छ ते नषंस कर रहें गें से मेराथॉन की खोशी में यह अफ द्यान देना फास्ट्रैक में एक्स क्यूज मी एक स्क्यूर्ज मी अगर आप फास्ट्रैक के लिए जाएंगे तो एप्लीकेशन देखा क्या टैक्किशन देंगे इसका प्रूफ द्यान द यह बात एकडम क्लियर है अब ध्यान दो इंपॉर्टेंट है नजर हटी दुरूगतना घटी एप्लिकेशन लेके जाएंगे जाएंगे डिफॉल्ट है सारे इंफोर्मेशन लेके जाएंगे अब ध्यान दो सभी लोग अभी तक आपने जो पर आप देख लो फिर आगे बढ पर क्लिक नगे एक्स तर्फ के लिए लिए मिलेगा वान टाइम टॉलली वन टाइम एक्स देशने यह जरस एखण फुर में टाइम एक्सक्तेंशन होगा नेक्स्ट है application लेके जाएंगे पूफ-off-deport लेके जाएंगे अब ध्यान जुनना अगे की कारे वाई रूल्स देखो इसके इसके रूल से तर्दिरा यार यार यह हां भी एसी रखता हूं इसको ध्यान देना आईए जी अभी ध्यान से सुनना next वेटा सभी लोग ध्यान देना नेक्स्ट है, पब्लिक अनॉंस्मेंट, ध्यान देना बेटा, सभी लोग ध्यान से सुनना, पब्लिक अनॉंस्मेंट शेल भी मेड विदिन थ्री देज, जैसे इंट्रिं रिजोडिशन ने a KeungenTON के पहुज़ कर देता है, उसके थेन दिन चेंडर अनॉंस्मेंट, और बोलता है, जैसे ऐंडर मेरे को अनॉंस्मेंट, अब ये चेप्टर में ना डेज वेस की बड़े मगजमारी है उसके लिए एक ही तरीका अगर नहीं होगी तो वाट लग जाएगी क्योंकि फिर वो डेज में बड़े इसका कितना था इसकी माँ का पूरा दिमाग की दही हो जाएगी सबके टाइम लाइन साल लगे हैं ठीक है इंट्रेम रिजोलुशन पर इसनल फास्ट्रेक की केस में जब से पॉइंट हो तीन दिन के अंदर पॉब्लिक अनॉंस्मेंट कर देता है लास दिन देता है क्लेम सब्मीशन का ठीक है कि भया दस दिन जब से वह पॉइंट हुआ फिर वो सब की क्लेम को वेरिफाय करता है करें किस दिन कंडर क्रोंट करतें एग सब सब करतेंब गार से सब्सक्रेंट हुआइब भॉइंट कि को बना देता है। हो 21 दिन के अधर सी अपनी पहले मेटिंग करते हैं साथ दिन के अंदर साध दिन के अधर से याद रखना अगर से Da is nisra nisra not related है तो काउन ऑक्तर स्कूद में और ऑ्रा आचाहिए सा अपेस्ट चर्डिडों एक राश्त उन्डन आ ये सबसे पहले जो आने वाला कुशन है क्या है फास्ट्रेक के लिए कौन जा सकता है बोतल देना यार वाकी सारी फेक लगे देख के तुझे को ब्रेक लगे दूर दूर से ठीक निपासा हूं तो सेक लगे पारा इतना हां हां बोल रहे है हम हां है आएगी फास्ट्रेक में कौन कोंसी कम नीजा सकती है बताइए पहले श्वाल कंपनी श्वाल कंपनी स्टाटप अधर देन पार्टनर्शिफ फर्म अनलिस्टेड जिसका एसेट साइज साइस करोड के ऊपर नहीं है लिए निए ना किते जिन में खता होता ये 90 दिनों के अंदर वन टाम एक्स्टेंशन बिल सकता है 45 डेज का यस और नो एक्स्टेंशन तम बिलेगे जब सी उसी उसे अप्रूव करेंगे 75% वेरी गुड दोस्तों अचा अगर आपको जाना है तो एप्लिकेशन देते हैं रिकॉड ऑफ डिफॉर्ड लेके जाते हैं पब्लिक अनॉसमेंट कर सकते हैं पब्लिक अनॉसमेंट करते हैं जब से आयारपी अपॉइंट हो उसके तीन दिन के अंदर और जब से वह पॉइंट हुआ वहाँ से ही टैन्थ डे का टाइम होता है लास्ट डे और रिसीविंग क्लेम ठीक है बतब जब से वह पॉइंट हुआ तीन दिन के अंदर पप्री का अनॉसमेंट करेंगा और जब से वह पॉइंट हुआ वहीं से टैन्थ डे लास्ट डे होती है जब क्लेम सबके आने जाने चाहिए जब सबके लास्ट सले माता है जब से बवा औंट हुआ सी वसी बनाता है सी उसी ब अट और पहली मीटिंग करते जा आटे पीठें पहली मीटिंग अच्छा कमीटिमे कौन कौन हो ताग पर फिनांशिलर नहीं है तो सॉरी कौन होते हैं अट्रा लार्जेस्ट अपरेशनल क्रेटर बाइ वेल्यू एक रिप्रेजेंटिटिटिव एंप्लॉई का और एक वर्कर का हां या ना मीटिंग बुलाना है तो कौन बुलाता है 33 परसेंट कौन बिटी 33 परसेंट कमिटी मेंबर्स मीटिंग के लिए कौन था जाबी द्यान देना आजएगे चलिए ओके द्यान देना ओके बेवी चलिए बेवी आईए बेवी तो यह ताब फास्ट्रेक किस की बात थी एक पिनिट चलिए भाई ओके आजएए अभी ध्यान देना आजएए श्च्छ्छ्छ्छ्ट मौत गडबड चल रहा है अबड़ सर को बुखार आशी सर को बुखार सौमिल सर को बुखार मैं जिंदा हूँ बस हां हां कल लग रहा है सिर्फ मेरे लेक्टर होने हैं एक मिनिट यार हां चलिए है में परसो जा रहा हूं परसो थर्टी को बहुता ना मैंने ट्यूसदे का था आज 28 ए है आज इन इंडिया पाकिस्तान है दूड तारीक कैसे बूल सकते हो आप तारीक कैसे बूल सकते हैं चली भाही आ जाए है आजा भाई आजा फास्ट्रेक के लिए इस्क्यूस में सर जो लड़की जोर जोर से चलाती हो उसका फेस दिखाओ चलिए भाई आजए अभी ध्यान देना फास्ट्रेक में कौन कम सी कम नी जा सकती है स्मॉल कंपनी स्टार्ट अधर देन पार्टनर्शिप फर्म अनलिस्टेट कमनी जिसका एसेट कितना है मैक्सिमम एक करोर कितने दिन में घता हो जाना चाहिए नाइन्टी डेस वन स्टेंशन कितना मिल सकता है सब्सक्राइब करेंगे साथ दिन के अंदर क्या करेंगा वेरिफाइब साथ दिन के अंदर वेरिफाइब करेंगा ठीक है याद रखना उसको वेरिफाइब कर लेगा साथ दिन के अंदर वह जब सब्सक्राइब करेंगे अपनी ठीक है सी ओसी जो है सी जो यह कहता हूं यह जो अपना क्या ना में इसका अगर से आपके सी ओसी में फिनांशल करेंटर नहीं तो अटरा ऑपरेशन करेंटर होंगे एक एंपलोई का रिपरेजनेटिव और एक वरकर का रिपरेजनेटिव ठीक है मेटा इसी है क्या हाया ना अचा मेटिंग बुला रहा तो किते लोग बुला सकते हैं 33 परसेंट बोले कौन वेटा 33 पर जरी अब कुछ बेसिक्स बाकिए बेसिक्स के बाद में पास्टेर चालू फट्र जोने होला है साथ की साड़े साथ साथ इंडिया के नाम पर जायदात लगा दू इंडिया के नाम पर कौन देश द्रही है कि हार सकती है कि अरे मेरे सटोरियों इसका बहाव चादा चल रहा है उसका बहाव कम चल रहा है चलिए कि अपनी बैच मस्त थी शादी कर लिए कब जाओगे शादी कर लिए कब जाओगे के लिए कब जाओगे शादी मतला कौन सा कि हां अच्छा कि अगर से मानलों कमीटी जो बंते है न उसमें अगर फिनांशल क्रेडर नहीं है तो कमिटी में कौन होगा तो अट्रा परेशनल क्रेडर इन वल्ल्यू एक एमपलोई करीप्रेशैनेटिटीव एक वरकर करी प्रेसैनेटिटिव पहले भी तो था अब शान बैट बिलकुल ध्यान देना अभी सब लोग आजेगे अभी ध्यान देना स्वीराज सभी लोग ध्यान से सुनना अब कुछ बातने आप इंपोर्टनेंट इंडेफिनेशन साप घर पे करिएगा डेफिनेशन मैं नहीं करवा रहा हूं आप घर पे कर लेना दोस्तो अब आता है यहां पर इंसलरेंशी बेंकरपसी का डिफरेंस उसके बाद में कुछ थोड़ी खोड़ी सी चीज है इंसल्वेंशी बेंकरपसी में क्या फरग है इनसल्वेंशी ना तॉम है इसका मतलब होता है assets कम है liability जाद है insolvency एक time है या इसको बोल सकते है insolvency एक state है जिसमें मतलब है assets कम है liability जाद है इसका मतलब है debtor is unable to pay his debts इसका मतलब है debtor is unable to meet his obligation इसका मतलब है assets are insufficient इसे insolvency कहते है और bankruptcy क्या होता है जब कोई individual जब कोई individual अपने पैसे पे नहीं कर पाता कोई individual अपने पैसे पे नहीं कर पाता तो वो insolvent होता है और insolvency के बाद में वो क्या होता है bankrupt अगर कोई जैसे आप हो आपके assets का में liability जाद है तो आप insolvent हो लेकिन insolvency आप क्या बनोगे bankrupt बनोगे यह एक status है जो court आपको देती है यह conclusion है यह status है जो court आपको देती है declare किया जाता है by law कि आप आप जो है bankrupt हो चुके है क्या हो चुके है bankrupt देखो company भी insolvent होती है in fact company भी insolvent होती है और इंसान भी insolvent होते है दोनों ही insolvent होते है लेकिन द्यान दो सुनना individual के case में क्या होती है bankruptcy individual के case में क्या होती है bankruptcy और corporate के case में क्या होता है liquidation याद रखना insolvent दोनों होते है आपके assets का में आपकी liability जाता है company assets का में company की liability जाता है दोनों क्या कहलाईगी ? Insolvent Insolvent कहलाईगी इंसान के case में क्या होगा ? Bankruptcy और company केκαस में क्या होगा ? Liquidation Insolvency कास क्या होगा ? Bankruptcy और company कास क्या होगा ? Liquidation Can快yolt Company कास में ?ît तेंकको दोनों型 solvent होसकते है Insolvency Exodus Insolvency तो टेम है जैसका मतलब hatsrie इंससवालिय्टी जादा इंसान की भी हो सकती है, इसके बाद हमें क्या होगा, इंसानों को क्या होगा, बैंकरप्सी, ठीक है में नहीं बात करें, बैंकरप्सी यह स्टेट सैस है को अपको डिन देता है के रिजोंट यह तब होती है जब इंसल्वेंसी जो है वह बहुंत उसमें मामला सॉल तो बेंगरप्सी में जाएगा बेंगरप्सी कंक्लूजन है क्या पैटाएक कंक्लूजन ठीक है यह थार्थना सबी लोग ऑगे आसा यह जो कौड ऑनिस बैंगरप्सी कोड भी इसको लगता है सारी कंपनी इसको इसे कंपनी जो स्पबॉड इंडिविजल्स को इन इंपेक्ट अप्लाएब colored pada वेटा कम्पनी को जो special act से चली है LLP को special law से बनी है company को दूसरी body corporate है कोई किस कोई guarantor है partnership firm है sole proprietors है individual है सब को यह लगता है answer is yes जो IBCS सब को अपला होता है individuals को भी partnership firm को भी सब को याद रखना यह वाली बात यह वाली बात यह याद रखना company और LLP यह जाते है attracting authority है वही बात करें इंडिवीजीवड और पार्टनर्शिप फर्म यह लुप कहा जाते हैं debt recovery ट्रिबिनल कहां जाते हमारे कोर्स में यह है यह नहीं है company LLP कहा जाते है attunating authority वहीं बात करें individual या partnership firm यह लुप कहा जाते हैं debt recovery जाते हैं? मतलब अगर आपको मेरे पर केस करना है कि मोधी सर मेरा पैसा नहीं दे तो आप आप जाओगे डेटरी कवरेट टुबिनल, वहीं अगर में कमपनी होता है तो कहा जाते हैं? एजिदेटिंग अथरटेटिंग अब एक्जाम में एंसिलिटी नहीं लिखना डिखना क्या लिख होगे एजई अफॉर्टी फॉर्ट यह चैप्टर के लिए ठीक्या फॉर्ट और लिख रहा है अच्छा ने बूला था बुले आजाओ नेक्स ने ज्यान देना इस act में एक रिवाइवल प्लान से वह बतने की कोशिश कर सकता है है नहां या ना मैंने आपको यह अल्रीटी बताया कि इसमें एंसी एल्टी भी और डेट रिकवरे ट्रिबिनल भी है यह और नहों पार्टनर्शिप और इंडिविजुल कहा जाते हैं डेट रिकवरे ट्रिबिनल एक्जाम में नहीं आता है यह फिर भी नॉलेज के लिए कर लो अच्छा सबसे इंपॉर्डेंट बेटा यह जो इंसल्वेंसी मेंगरप्सी कोड आयो वह आने से कितने लौ चले गए या कितने लौ को अमेंड करके वह आया कितने लौ को एक करके आया तो पहला सिक इंडस् अच्छा यह लौ और किसी लौ में डिस्पीट होगा तो कौन जीतेगा? इंसल्वेंसी, डिस्पीट हुआ, इनोवेटिव इंडस्ट्रीज लिमिटेड वर्सिस ICSA बेंक में, बोला कि कौन जीतेगा? तो बोला गया IBC विल प्रिवेल ओवर था महराष्टर रिलीफ अंडर्टिकिंग स्पेशल प्रोविजन एक्स हार जाएगा और कौन जीतेगा? IBC, डिस्पीट हो गया, कमिशनर अफ इंकम टेक्स बरसेस मोनेट स्पेट एनरजी लिमिटेड, डिसाइड यह हुआ कि इंसल्वेंसी बेंकरप्सी कोट प्रिवेल करेगा इंकम टेक्स के ओपर, इंकम टेक्स हार जाएगा, कौन जीतेगा? इंसल्वेंसी बेंकरप्सी बुला कि यह कोट सरवो परे, बुला कि यह मतलब जो है, इसका ओवर्राइडिंग एफेक्ट है, इस कोड का ओवर्राइडिंग एफेक्ट है, सुप्रिम कोट ने बुला, इस कोड का ओवर्राइडिंग एफेक्ट है, सुप्रिम कोट ने बुला, इस कोड का ओवर्राइड तो, सुरियो दियान से जाहिए हैं है अभी हम लोग कर लेते हैं दोस्तों कुछ पास्टीर कुश्चन्स पॉइर्ट सका ओट निकल रहे की यह सोर नौ चलिए देखते हैं यह पंड रहाए की नीओ आप लोगो आउटपूट देखा लेते हैं इसका उसके बाद में शुर। बस वे से पढ़ रहे हैं चार बज गया कि नहीं कितने घंटे हो गए छे घंटे है ठीक है चलिए आए आजी कल आईए सुनिए बाइटी ध्यान देंगे पास्टिये कुषिएंस आई सीसाई पास्ट पेपर्स बेटा बताते जाना नहीं दिये ना अंसर मुझ तोड़ दो हां तो महीं पर बता रहा हूं तुम्हारे को आंसर अगर नहीं निकला हैं तुम्हारे से तो तुम्हारी तो खटिया खड़ी हो जाएगी आजो वाटर फॉल इंजमेंटा लिख पाओगे क्या पहले किसको जाता है इंसल्वेंसी रिवेशन प्रोसेस कॉस्ट एंड कशिक करदि है ठीश नंबर पर एम्प्लोईईस के बारा मैने के द्यूस फ्र नंबर पे अन्सिकारट रायकर प्सेंट्रा तो साल के द्योस और एसे करणंग लिंग इश आप प्रूफ करेंगे 66 परसेंट से आर्पी जाएगा नाइंटी इस का एक्स्टेंशन विलेगा पूरी प्रोसेस खतम हो जाने चाहिए इन प्रिएंडर एंडर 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 थे इस वेरी गुड़ वइंडिंग अप्रीच क्या कर सकता है नई क्या हर बार वाइंडिंग अप से डिजॉलिशन होगा नई वाइंडिंग आप कि भी न होसकती है करना ही पड़ेगा एक और था ना एक और था वाइंडिंगा में एसेट भेचते हैं लाइबलेटी पे आफ करते हैं डिस्वाइशन एक ओर रहे चलोगे ओके नहीं था करा दिया सस्ते नसे यह सफ़ाइब सबस्क दाइब अ है यह बताओ तो मान जाओं इसने बताया उसको मान जाूँगा चलिए एक कंपणी यह उसका पेड़ प्याइब यह पचास लाग से पचास लाग है ऐसी ट क्रोर एक करोड है उसके कोई लोन या डिपोजिट नहीं है वह फूचर में बिजनस नहीं करना चाहती है वह पोल्री को नहीं मैथट बताओ इस वाइंडिंग में वाइंडिंग बाइंट्रल गॉवर्मेंट में डिपोजिट कितना अप्तो 25 लाइक इसका है नहीं लोन अप्तो अब हैं को वह फिफ्टी करोर उसके अंदर है फेटफ ट इस चार उस सैटिस्फाय कर दिया है तो एक करना चाहिए को उसकता है यह लिखना था एक भी सैटिस्फाय कर लिए तह चलेगा बुक वेल्इव आपकी करोड के अंदर होने चीए बस ठीक है आजाओ next है फिर यह पूछ है कौन sequence बताओ कौन सा कौन से number इन तीनों में से बताओ worker के 12 मेने के dues cost of liquidation employee के 15 मेने के dues पहला आ जाएगा cost of liquidation फिर आएंगे worker के 12 मेने के dues फिर employee के 12 मेने के dues फिर बात में बाकी किया क्यों कि क्या होता है एंप सुनो रे सुनो ध्यान से तुमनों इतना चिला रहा है कांदर्द दिरे बता है ध्यान देना कान अधिया है अभी ध्यान देना सुनो ने यहीं तो टपली है हो गया शुरू करूँ जगड ले बाल नो चुसके अभी ध्यान देना जाईए सुनिए वरकर एक होता गया है पहले आपने पहले आपने पहले आपने है चैनि सिक यद ability लिवेश कर दिये वह अजाते हैं यह न यह भी यह न फ की नहीं हो प्रद नमबर देजाती है एक टो को आपको यह तीन किसेस्में फूछ थो आपको पहले बताना पड़े यह आएगा फिर एंपलोई के 12 मेने फिर एंपलोई के 3 मेने फुल वाटरफॉल वाता है उसके बाद में तीनों को एक्स्प्लेइन के तो भी चलेगा वुझादा बेटर है चलिए next है यह बागी का सब स्ट्राइक ओफ का है बागी का स्ट्राइक अफ का है यह इस बार का पेपर देखते हैं तो मज़ा है इस बार का पेपर देखते हैं लाला यह इस बार का पेपर आजो इस बार का पेपर देख लो हाँ इस बार का वेपर देगी पहले तो यह पूछा है कोई कंपणी है MSME उसने डिफॉल्ट किया 12 लग का अब वो पूछने की अप्लिकेशन के लिए जा सकते हैं कि नहीं कि एलिजिबिलेटी पूछने पीपी एरपी की कितना डिफॉल्ट रहें मिनिमाम इसका जा सकता है पांच नमबा कसम इतना इसी था पांच नमबर के लिए इसमें बताना था पीपी एरप वन टाइम सेटलमेंट है किसका कि किसका सब्सक्राइब कर सकते हैं तो डिफॉल्ट कितना है तब बेटिक कर सकते हैं अंसर है यस वैंडफुल पीपल अप्लाई कर सकते हैं वरेटि का कॉशन था है यह पर एक डिरेक्टर प्लाई करना चाहता है वहाँ पे तो कुछ जूरीटी का पॉइंट तो वह डिजूरीटी कापॉइंट पॉंस्ट यह दिक्लिडेरिशं के लि one of the director of x limited verifying full inquiries of affairs of the company however declaration of solvency was not given on affidavit in case of voluntary liquidation analyze the situation and comment whether x can initiate voluntary liquidation in compliance with the condition given in insolvency bankruptcy whatever documents required to be accompanied with the declaration kya kaya hai x limited ko voluntary liquidation dena hai declaration was made on affidavit by one of director verifying full inquiry of affairs however declaration of solvency was not given saari declaration diya in voluntary liquidation ke liye declaration of solvency nahi diya to a declaration of solvency kisne bola abhi jana sunna analyze whether given situation comment whether x limited can initiate voluntary liquidation ab sunho kuch nai hai aap se poucha voluntary liquidation karne ke liye kya kya document dene bahta hai pahla point nahi nai bata ya sab se pali kya dene hai past financial statement है ना, तो financial statement ने क्या आता है? financial statement ने क्या आता है? financial statement ने क्या आता है? ना? और profit and loss account statement ठीक है में ना? सब बस इतना लिखेंगे आशु बेटा और उसका starting का, कि PPRP है क्या? ठीक है? ओके, सुनिये यहां तक किया आपने? ड़न आगे बढ़ाऊ? पक्का? Are you sure? चलो आज़ो अब ध्यान देना सबी लोग, excuse me ध्यान देना बेटा सारे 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 ध्यान दो बेटा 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 ध्यान दो बेटा चली आओ बेटो, आगे बढ़े बेटो आओ बेटो, चलो next है यह देखो, अलफा लिमिटेट टाटा पे शुरू करना है, तारा पे शुरू करना चाहती है, इंसलवेंसी प्रोसेडिंग, उनका डेट रिकावर करना है, 4.32 करोर अब वो दीपक गर्क को पॉइंट करना चाहते हैं, एक इस टेटिटरी ऑडिटर लेकिन वो जो टेटिटरी ऑडिटर अब सरी दीपक गर को पॉइंट करना चाहते हैं इस अ लिक्विडेटर इंसलवेंसी प्रोसेटर बट वो अडिटर है इस और इस टेटर वेकिन अडिपेंडर अज़ लिक्तिटर स्वेश्वेश्व ना चाहिए न ना न हय चाहिए विलकुल नहीं चलेगा भूलो ये सर नो अरे आया ना, आश्यूर जलो गुड ओके अच्छा एक है एक चीज है एक जो बड़ी इंपोर्णेट सी है वह यह मेरी जाना की है पबलीक अनुसमेंट से डहें टेक दो चीज हैं तो एक आंसर युका अंचर इसको लिकेशन के वह इसे रही जरी लेट कुश्चन है हो एक लिखाना था ता रहे गया था लिकलो रेकल ये चोटा सा फबली अनुश्मेंट का जल्दी से लिकल लूँ इचा पॉब्लिक अनॉंस्मेंट कितने दिन में करतने यह पता हो व्य पतार daar ग atención ड़िधर अलग है So पत्रेख ये देखो एक मिन्ट बेटा कि बेटा 3ड इस कितना बिता थ्रीट इसृ पीकिल । बेटा 3 days ठीक है मेन CIRP के लिए कितना बच्चा 3 days की पबलिक अनासमें कितने दिन में करेगा 3 days और जब से वह पॉइंट हुआ 14 दिन के अंदर क्या जाना चाहिए सबका claim ठीक है 3 days रिभा किसके लिए CIRP वाले case में है it's 3 days right people आचा सुनो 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 स्क्योज मी बेटा है अब ध्यान देना सभी लोग बयटा सभी लोग ध्यान बच्चा आईए बच्चा एक मिन बच्चा सुनो बच्चा एक मिन बच्चा हाँ voluntary liquidation में कितना है 5 days voluntary liquidation में 5 days सुनो CRB में कितना है three days, voluntary limitation में 5 days, voluntary liquidation में 5 days में करना पड़ता है announcement ठीक है कि भाहिया claims दे दो, voluntary liquidation में 5 days है and again, again fast track में कितना है, fast track में again it is three days, fast track में भाहिया, public announcement करना पड़ता है TRAC Tv always अब लेकिन पब्लिक अनॉंस्मेंट से रिलेटेट एक दो चीजे थी वो लिख लीजी फास्टीक दम, एक मिन रुख जो लिखा रहा हूं बिटा, हाँ बिटा, एक मिनिट बच्चा, येस बच्चा, लिखिए, हैडिंग दीजी का पब्लिक अनॉंस्मेंट अफ इंसल्वेंसी रिलेशन प्रोसेस, इसमें लिख लो दो तीन चीजें, पब्लिक अनॉंस्मेंट अफ कॉर्परेट इंसल्वेंसी रिलेशन प्रोसेस, लिखेगा, कि, लिखेगा, पब्लिक अनॉंस्मेंट, पब्लिक अनॉंस्मेंट, पब्लिक अनॉंस्मेंट, अफ कॉर्परेट, पब्लिक अनॉंस्मेंट, अफ कॉर्परेट इंसल्वेंसी रिलेशन प्रोसेस, पब्लिक अनॉंस्मेंट अफ कॉर्परेट इंसल्वेंसी रिलेशन प्रोसे कृट्स चाल थ्यबस कर ताष्ड तर नहीं पर फिर विर न उस कालव पर ने बयु ह्वेंट न Bubba nr.1, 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 nr.2, nr.1, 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 nr. लिख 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 लि फिर लास्टदेट फॉर सब्मीशन अफ लिम्स लास्ट्डेट फॉर सब्मीशन अफ लेंग्स मार नेक्स जड़ेट लास्टटेटी अग्समिल्स अप रिछ Inde इस वहन भहोल्र पक्राइट जब लास्टेट अलद फॉर परिशिर क्यों चुब लास्ट का मताता है है कान-कान लास्ट डेट फॉर सब्मीशन अफ क्लेम हां तो उसके लिए गला दर्द देना चीए बोल रहा हूं तो गदे मैंड में यहां आ गया ऐसा नेक्स लिखिए नेक्स लिखिए डीटेल्स ऑफ इंटरिम रिजोलुशन प्रोफेशनल लास्ट डेट फॉर सब्मीशन अफ क्लेम के बाद चमन चंदू डीटेल्स ऑफ इंटरिम रिजोलुशन प्रोफेशनल लिखा उसके बाद पैनल्टीज फॉर फॉल्स क्लेम कि हैंडिंग नहीं अब तुट का धाद में क्याता है अब पॉइंट है गधे पैनल्टी पॉइल्स क्लेम चैंट तक वित पीन और ऊक्रेद फिर्ट यूज खिर्यू पोरुजंटि प्सम तो क्याद नेम गत्वी है डी प्नल्टी लगेगी अगर प्वॉल्स क्लेम किया तो क्या विधरन जो क्या ह corrid का कर देख और के लिगा फैनल्टी पार फॉल्स क्लेम लिखा पका सुवर चलो बस ठीक है अच्छा में बताई हो यह सब पब्लिक अनौस्पेंट में होना चाहिए ठीक है टाइम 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 लाइन के पबलिक अनौस्मेंट की तो मैंने बताया आपको चाहिए आपस्ट्रे पक्का क्या चुलों नेक्स कोश्चन देखेंगे बस हो गया ना सर, प्लीज ना सर, चली आ जाएगे आ सिवह ए एक एक एम्पलोई ऐ सको थिन वेस थे याक्ट हो सकता है और सब्सक्राइं प्लेट्स का नने एस रहाए और है ऑप्रेश्ण रिटर की फिनाउजnam एंपलोई कौन हो गाए ऑप्रेशनल करेटर की फिनांशल करेटर एंपलोई विल बिया ऑपरेशनल करेटर बट मेनिमम डिपॉल्ट कितना चीए एक करोड यह जब कुछ न पूछा था एक लाक मिनिममम डिफॉल्ट था इसले सकांसर यस था वो जा सकता है अगर अभी यह से एकट्र जैवर समय किस त्बट में प्रक्राया चीए वह जा सकता है है सब्सक्राद कích लोग को जाना पड़े ग दा landlord सेच्टेति यह जा पड़ेगा कितने लोग को जाना पड़ेगा टैन परसेंट और हंड्रेंड विच्वर इस लेस्ट फिर से पुछा उसका स्टेटस क्या होगा फिनांशल क्रेटर की अपरेशनल फानांशल फिर पुछा टाइम लाइन कर चुके 180 डेस एक्स्टेंशन परसेंट से अप्रूवल किया सी ने तो 90 सकता है पुरी प्रोसेश थी थर्टी देश में कंप्लेट हो जाने चाहिए वालेंटर लिक्विडिशन पूछा मैं बताऊंगा नी पता है आप लोग को वालेंटर लिक्विडिशन हाया ना मोरा टोरियम पूछा हुआ है लिख सकते है नाई तो क्यों नहीं कर सकते क्यों कि वह इंडिप्रेंड नहीं है पर यह कुछन पूछा है प्रोसीजर मेंचेंड अंडर 53 ऑफ इंसल्वेंसी बैंकरप्सी कोंट इस्टिबिशन अफ एसेट्स क्या लिखेंगे इसमें क्या लिखेंगे इसमें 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 एक यमी शार हें लासट दो पेपार आस बास लास्त दो पेपाए इतना कर लिया इतना कर लिया अब तो क्या है अब तो क्या है डot कल आने कब आना कल आना कल आना मस तर्हuna कैक नमर 1220 चली आए और क्या वेलिशन ओफ कॉर्परेट डेट मेनेजमेंट टेको और करता है डेटीट अभालता है प्रफेशनल कंसलेटन को पॉइंट करता है जोसको गाइड करते हैं क्लेम्स की लिस्ट बनाता है को किते दिन में बनाता है 21 और इंफर्मेशन मेंबरेंडम भी बनाता है सब लिख देते तो अच्छा था इसमें हाई या न इंसल्वेंसी डिलूशन प्रोसेस कोस्ट क्या होती है उसमें सबसे पहला क्या आता है इंट्रिम फाइनांस कॉस्ट पॉर रिजिंग सच फाइनांस इस रिजूलिशन प्रोफेशनल के ने जो खर्चा किया बिजनस चलाने में उसकी फीस गौवर्मेंट ने जो पैसा खर्चा की इंसल्वेंसी प्रोसेस के लिए और एनी अदर कोस्ट एस प्रिसक्राइब बाय बोर्ड ठीक है चो लास्ट पेपर बचा है बस लास्ट पेप का ना जानू करें कि अधिशन कब से कब तक सस्पेंट हो गया था 25 अधिव मार्च 2020 से 25 मार्च 2021 तक जितने डिपॉल्ट हो है को सबको यह कर दिया था अशुम्हाइब उसको क्या किया गया एकस्टन हाया नहा क्यों था यह जो ओप सब मत इन हे देखनिक के लिए था यह सण गयोला अन्सर को यह तो वन सब्टेस्सक्यक्त अला मैं आपको ना इसकी पिक देता हूं मैंने आंसर लिख वाया था फोटो इसी साप लोग देख लो यह कर ले ना screenshot ले लिए स्क्रीन शोट ले लो जल्दी से जल्दी से ले लो स्क्रीन शॉट जल्दी से ले लो स्क्रीन शॉट जल्दी से ले लो स्क्रीन शॉट ले लिया चलिए अच्छा एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट एक एक बैंक है वह चुरू करना चाहता है पचास लग का डिफॉल्ट कर सकता है पचास लग मैंने कितना होना चाहिए एक करण लेकिन फिर भी प्रोसेज़ प्रोसीजर प्रोसीजर बगाना पड़ेगा तो फिनांशल करेटर तीन चीज़ लेके जाता है क्या क्या एप्लिकेशन एंट्रिम रिजुलिशन प्रोफेशनल का नाम रिकॉर्ड ऑफ और थे प्रोफेशनल के घंस फॉन में तो एकसेप करती एपलिकीशन न कंपले तो सब्क दीन का समय जेति जो भी करता हैसं एंट्रियाट करती है या ओ झाल थे बादिंग ऐ थे प्रु वैंदिग क्लिंट्र ग्रावर्मेंट मैं मैंने बोला थाने कि द्स रार्य रुल्स ह हुआ है कि चलो डान हो गया फाइनली फीपल भी आइड़ आइड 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 दिखा दे प्यारा साजा विशेज भाई डांस कर रहे हैं प्यारा साजा विशेश अरे आजा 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 मैं नोट भेज देता हूं आपको एक घंटें के अंदर गूगल ट्राइब में आजाएंगे नोट स्कैनर मतले नहीं लिए तो भी चलेगा आजाओ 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 अरे वह निए तुब भाई आजाए डांस इतर भाई जल्दी है वह नहीं करता है यार ज्यादा भाई खाते हैं उनसे कुछने का नही करें प्यारा सा गाना लगा रहा हूं मोबाईल देखा देखो भाई का इधर रहे के थोड़ा है कौन सा गाना भूल को खली बोली तो फिर हैं अगे अरे डांस देख लो मजा आ जाएगा तुम्हारे को ऐसा डांस कभी देखे नहीं होंगे तुमने हां हां नहीं हां क्यों भोलते हो है उसकी मर्जी नियें तो आप अगे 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 आप श्मक्राइब लेंगे पोली इस लेंगे ठीक है अ अ मंगलांसी नहीं स्वाएंगती इसके लें एंपी कार की पर्चेंद ये शुन्दागा येंगी बात था को को का कटे कोरमंंटू चुसारू पोट्ट्टी पोट्टी कॉने गिर्ण की चुसतरू लो उदर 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 तेवंकर बुद्धि ओंधाव मावा ओंधाव मावा तो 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 दिख्वी नी रहा है उदर एक निट होक रुज्जा रुज्जा आभी आजा आभी ठीक है जल्दी से तु क्या कर रहे हैं अरुमाल लेके खड़ा होगे दांस अगर हां मां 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 और रवाव रहां आभा गजाव नाचाव गजाव गडल लॉंडे एक गाना भी पुआप चाहरे गात है वाई मालूँ आपको रूब सरे करें ये पीटिक मीर क्याietet क्याय sowieso क्या गाता है उसमें जो निकलता हें इसका प्याने मेज्था सब्सक्राइबErन ये इतना प्यास निकलता ही है कुछ czy कि पहले कॉन सा यह बता नहीं ऐसे नहीं कुछ तो बता जिंदगी नहीं नहीं मजा नहीं नहीं उसमें सेंटी कर देगा चालिये लेगा ले आओके कुछ तो बता जिंदगी भाई का ना गाना चाहता है सुनिए भाईया एक दिन महाबत पोड़ कर एक दिन गली के मोड़ पर तेरी हतेली पर लिखूं मेरा नाम तेरे नाम पर फिर तू तकलुफ छोड़ कर फिर तू तु जुदा करके नजर लखना मेरे कांधे पेसर जिन्दगी मजा नी एन आरा जी आइंशा एठायर था एठी पर लेज़ शनाना जी, मैं ऑला मेरे लेगे लीडिव वाला काना काृट और प्रोल्यावे elit, काम JEFF! आट वंड देशनी हरी लाल्याव नही चाल ही लुिल में, खाय कका हुआ वन्हें, हुआंई वो quasi अवेल म, intensivelye ही लावेल म, सिरकत ऑन है अग एंड अचे, है काम University psychanyak है , हईल नहीं मैं Śथा का.. प्रिलो पंदियो सूम का मैं तीलमी, कम ओन फिल हुआ जो तुभी मेरा मेरा, तेरा जो एकरार हुआ, तो क्यो ना मैं भी कह दू, कह दू, हुआ मुझो भी तुए हुआ जो झाल रुआ तुरा, भूने लगा हूँ, कोने लगा हूँ जब से मिला हूँ तेरा हूने लगा हूँ कोने लगा हूँ जब से मिला हूँ अज़्यमा ने प्रेक पकी पाजी रखेलिये शुबा से एक बोतलस अरू भी पीली है स्रीट लगा के ममी डेड़ी को सुआ के या मेरे साथ लेड़ों सुरे सा लगा के या उपर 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 उपरुपर उपर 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 डिया है कृए रूम से है मैने आज इसको निकाला दिल तो था आशिक जो फूतक नथा साला कर दिखाए उसकी फोटो भी चलाए फिर फ्लेश पर बहा के थोड़ी जिन्देंगिसी आई इस बात इस बात पे उठाओ उपर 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 हिंदी है तुझे बढ़ा के रख़ा पाओ मैंने राणी पल को पे तुने मारी ठोकर समझी आ जाओंगा आपना आशिक दोजा एरह गहरा नतु कह रहा फिक्रास शेरी चूजा जा कर ले तूशे शचाधी फिर शुरू तेरी बरबात बोएगी तुक अच्छे और गंद भरतन देखेगी साज वही और दूर दरशन बंके रहे जाएगी तू हावस भीबी और चोबिस गंड़ तेरा यार होगा on TV TV देखके दू बहुत पच्चत आएगी फिर यो यो हनी, यो यो हनी सिंग ही तू गाई और बच्चो को सुनाएगी और यही बतलाएगी अगर गल्थी से उसे ना होता यह पाप तो यह होते हैं बच्चो तूमारे बाप हाँ गुड भेटे बेटो चले गाणा सुनादो लास्ट फिर्ट रॉन कड़ मैं चला त्यारा स्वार्णा सुनादो यांको हं जी यस जी चलो सुनाता हूं त्यारा सुनाता हूं मेरा फेवरेट टेकर ना है ये पाना ना कोना ही है तेरा ना हो ना जाने क्यों हो ना ही है तुमसे ही दिन होता है सुर मैं शाम आती है तुमसे ही तुमसे ही हर गड़ी सांस आती है जिन्दगी कहलाती है तुमसे ही तुमसे ही आखों में आखें तेरी बाहों में बाहें तेरी मेरा न मुझ में कुछ रहा हुआ क्या बातों में बातें तेरी रातें सोगातें तेरी क्यों तेरा सब ये हो गया हुआ क्या मैं कहीं भी जाता हुँ तुमसे ही मिल जाता हुँ तुमसे ही तुमसे ही शूर में कामोशी है थोड़ी सी बेहोशी है तुमसे ही तुमसे ही चलो बाई वीबल ठेक्यर एवरीवन आए यह जोएट गईस सब को कमेंट ज़रूर करना है ओफ-लाइन अस वेल इस ओलनाइन हाव यू फैल्ट ओगर अउंस करते हो अगर फैरात्ओ सब्सक्राइबं आफ यो सोबुर सब्सक्राइब यहाहाई